आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है, मेरा नाम जोबे का लियाकत है, चार बच कर पचास मिनट हो रहे हैं, गूंच का वक्त हो चला है और आज अरवन केजरी वाल को हाई कोड की तरफ से, दिल्ली हाई कोड की तरफ से, जो कुछ कहा गया है, वही खबर गूंच रही है लेकिन उस पर हम डिबेट शुरू करें, उससे पहले आज की टॉप न्यूज आप तक पहुंचा दिना चाहती हूँ यानि अब तक की सबसे बड़ी खबरें, दिन भर में क्या रही है, एक नसर उसका अरुनाचल प्रदेश से रक्षा मंत्री रादनाथ सिंग का चीन को करा संदेश कहा भारत पडोसियों से अच्छे रिष्टे रखना चाहता है लेकिन सम्मान को चोट पहुचाने वालों को जवाब देना भी जानते हैं माध्य प्रदेश के बाला घाट से प्रदान मंची नरेंड रुमोदी का कॉंग्रिस पर करारा हमला कहा कॉंग्रिस की सोच ने देश को पिछड़े पन की तरफ धकेला है पिएम मोधी रे इंडिया गठ बंदन पर साधा निशाना कहा विपक्ष ने शक्ति का को खत्म करने की सोगन दखाई है ग्रे मंत्राले ने मुख्यों चुनाब आयूप राजीव कुमार को जट श्रेनी की सुरक्षा दी है आई बी की रिपोर्ट के आधार पर सुरक्षा मिली माराश में महाविकास अगारी में सीट बटवारी का एलान हो गया है शिरसेना उद्धव गुट को 21, कॉंग्रिस को 17, NCP शरत्ववार गुट को 10 सीटों पर चुनाब लड़ने का आई खबर माराश में कॉंग्रिस को एक और जटका, कॉंग्रिस नेता और प्रवक्ता, राजू वाग्मारे, शिरसेना, शिंदेगुट में शामल हो गया है लोगसबा चुनाब के मते नजर पश्चिम बंगाल में सुरक्षा बढ़ाने का फैसला चुनाब आयोग ने बंगाल में अर्दिस सैनिक बल की सौफ कंपनिया तैनात करने का निटश दिया असम के लखीम पोड से हमिच शा ने कॉंग्रिस पर बोला हमला का कॉंग्रिस ने असम के साथ अन्याई किया, बीजेपी सरकार ने घुसपैट पर रोक लगाई यूपी के पीली भीत में बीजेपी प्रत्याशी जितन प्रसाथ के लिए सीएम योगी ने किया चुनाब प्रचार का पीए मोधी के नेतरत्व में देश का तेजी से विकास हो रहा है केंदिर अक्षा मंत्री रादनाद सिंग ने कॉंगर्स की होष्णा पत्र को बताया देश को पीछे ले जाने वाला का मोधी सरकार का लक्षी 2047 तक बारत को विक्सित देश बनाने का है तो आपको ये बता देना चाहते हैं कि आज की सबसे बड़ी ख़बर अगर आई है तो वो आम आदमी पार्टी को लेकर आई है अब से करीब 30 मिनिट पहले दिली के हाई कोट से दिली के सीएम अर्विन केजरिवाल को बड़ा जटका लगा है दिली हाई कोट ने केजरिवाल की याचिका पर सुनवाई करते हुए ये कहा कि कोट कानून के मताबिक काम करती है और राजनीती से कोट प्रभावित नहीं हो सकती है नहीं कोट पर कोई दबाव काम करता है कोड का काम है कानून को लागू करना और केटरीवाल की गिरफतारी में सभी नियमों का पालग हुआ है इसलिए ये याचिका रद की जाती है हाई कोड की जस्टिस स्वार्न कांता शर्मा ने अपने फैसले में जिन शब्दों का इस्तमाल किया है उससे साफ लगता है कि आम आ याचिका लगाई थी और इस याचिका में अर्विन केटरीवाल की गिरफतारी को अवैद बताये गया था हाई कोड में जैसे ही केटरीवाल की याचिका को खारिश किया उसके बाद ये साफ हो गया कि आप कम से कम 15 अपरेल तक केटरीवाल को तिहार में ही रहना पड़ेग हारा कि सूत्रों के मताबिक केजरिवाल इस हाई कोट के फैस्टे को कल ही सुप्रीम कोट पे चुनाती दे सकते हैं लेकिन हाई कोट के जटके के बाद बीजेपी ने केजरिवाल पर निशाना साधा है सुनिए माननी उच्छे नियायले ने श्री केजरिवाल के संदर्ब में जो निर्णे दिया है उससे तथ्यों के कठोर धरातल पर आमादमी पार्टी का अहंकार चकना चूर हो गया है स्वगोशित कटर इमानदार का किरदार धारदार तथ्यों के साथ पूरी तरह तार तार हो गया है इस हमाननी बात नहीं है देखे जिस प्रकार से उन्होंने जमानत के लिए नहीं ये बात हम ऐसे नहीं कह रहे है उन्होंने तो सीधे सीधे अपनी अभिरक्षा को ही यानि अपनी हिरासत को ही चुनावती दी थी अहंकार ये था कि मुझे छूट नहीं चाहिए मुझे दूसरे को गलस साबित करना इसलिए मैंने कहा कि वो अहंकार चूर चूर हो गया है क्योंकि मानी न्यायले ने जो अभी मीडिया में प्राप्त सूचना उसके अनुसार यह बिंदुसपष्ट का आए कोट क्लारिफाइज देट देट पेटीशन इस फूर डिसाइडिंग दा अरेस्ट इस इलिगल क्योंकि उन्होंने तो सीधे यह कहा था कि आरेस्टी ही इलिगल है यानि वो जमानत मांगी नहीं रहे थे और इतनी बड़े अहंकार के साथ वो आगे बढ़ने का प्रयास कर रहे थे और इन सारे सवालों का जवाब देने के लिए कि बताईए कोट ने जो कहा वो सच है माहौल जो बनाया जा रहा वो सच है हमारे साथ खास महमान शामल हो गए है सबसे पहले आपको स्क्रीन पर मैं मुलाकात करवा देना चाहती हूँ अनौराग भदोरिया जो कि हमारे साथ समाजवादी पाटी के रराश उप्रवक्ता जुड़ चुकustered हैं हमारे साथ इस वक्त रवी जी आपको दिखाई दे रहा है जो कि राजनितिक विशलेशक है और in fact जब आम आत्मी बनी थी, आम आत्मी पार्टी का गठन हुआ था, वो गठन करने वाले founding members में से एक नाम आप रवी जी का ले सकते हैं, हमारे सत्वरिश पत्रकार हर्श्वधन ट्रिपार्टी जी भी जूट चुके हैं, आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है, रवी अपिका जी, नमस्कार, पहली बात तो ये कि जो आज हाई कोर्ट का जो भी ये निरिने है, ओर्डर है, ये आपके लिए headline management के लिए बहुत अच्छा है, क्योंकि जो बाते इसमें कही गई हैं, वो जो भाजपा का एजेंडा है, कम से कम उसको पूरी तरह से confirm करती है, जैसा मैं आपको इस judgment के बारे में भी बता दू, कि इस judgment की मुझे तो कम से कम पूरी अपेक्षा थी, कि इस तरह की बाते इसमें कही जाएगी, और अर्विल केजरिवाल ने कोई बेल तो मांगी नहीं थी, उन्होंने जो कहा था कि मेरा ये remand illegal है, और उसके पक्ष में उन्होंने त्यत्तमी रखे थे, अब हम court का संबान करते हैं, पर मान ये जस साहिबा ने जो जो बाते उसमें लिखी हैं, आपको कैसे पता था कि ये सारी बाते लिखी जाएगी, और आपको कैसे कह सकते, किस बिना पर कह सकते, headline management के लिए तो ये ठीक है, court ने headline बनाने के लिए ये आप एक बात मुझे बता है, तुलि ये मान ये जस साहिबा ने कहा कि जो अप्रूर का कानून है, वो 100 साल पुराना है, बिल्कुल ठीक, वगर 100 साल पहले इलेक्टरल बांड नहीं थे, 100 साल पहले इलेक्टरल बांड दे करके अप्रूर नहीं बनता था, आज बनता है, मोधी जी चरह कर रही हैं डहीं कि कोद ने जो कहा है उससे आप क्यों बच रहे हैं कि आप इदर उधर नहीं कर सकते वह ना भावनावस से चलता राजनीती से चलता इसी बात का जिक्राज किया है केके शर्वा जी आप अभी जुड़े नहीं थी उससे पहले रवी जी ने कहा कि ये जो असल ब्रश्टा चारी है वो तो आप लोगों के लिए कैमपेंड कर रहे हैं कोट की टिपणी तो इनको पता थी क्या आने वाली है कि ये तो जूठो की पार्टी है रुबिका जी और आज तो बिल्कुल इस्पस्थ हो गया कि ये घोटाले बाज जूठो की पार्टी है और इनका तो इतिहास ही रहा है केजरी वाल का क्या इतिहास रहा है केजरी वाल का इतिहास ही रहा है कि मैं कभी party नहीं बनाऊंगा, party बना लिया, बच्चों की कसम खा के कहता हूं, किसी कभी santé से हाथ नहीं मिला रहा हूं guy उनके साथ समझगता कर लिया, बंगला नहीं लूँगा, security नहीं लूँगा, मैं आपर देखए भीडे सीश्महल बना लिया यह हमेशा से निरंतर जनता को जूट बोलना और वही कामाज भी कर रहे हैं यही अभी कहते थे कि न्याले का आरोप लग जाए तो इस्थिपा देना चाहिए यहां न्याले जो है प्राइमा फेसी यह कह रही है कि आपकी गिरिपतारी सही है आप एक तरह के आरोपी दोसी सावित हो रहे हैं इसके बाजुद आप देखी कोई नेतिकता नहीं और उस पे भी इनके प्रावत्ता बैट के और नेता बैट के जो है जूट बोलते हैं अर इतनी बड़ी बड़ी बाते क क्या बहुंद आज इस पस्ट किया सबसे बड़ी बात ने कहा कि इनों ने जो ने जो अपनी गिरपतारी को गलत बता रहे थे यह गिरतारी बिल्कुल गलत नहीं है क्लियर रहेंगा साब सब्दों में कहा कि गुवार्ट के चुनाओं में मनी ट्रेल दिख रहा है अभी कुछ देर पहले सौरभ भार्दुवार्ट में प्रेस कॉंफरेंस की कहा एक पूटी कौडी जो है वो अब तक हासल नहीं कर पाई है ना इडी ना सीबी आई हमार साथ य जो कि वो पैसा जो है खर्च कर दिया गया है चुनाओं में और उस गवाण ने इँहां पर जाकर कोट पे बयान दिया रहे जाकर कोट पे जान दिया कर दढ़ के वह जबाद दो रहे हैं क्या पोल कलपित बाते कर रहे हैं यह कौन अप यह अप्या अफवाह उडा रहे है माने इंट लोगी एंट शें गया आटी जी एस से गया आइंपी एस से गया काय से गया कहा गया अरे वह हवाला से गया है तो अब हो वाला वाला वह भी बैंट यहाँ आप घर में बैट करके कितने भी बना लीजे है कि रवीदी प्लीज जोड उपर सिना जो इसे हो सकती है। एडी के तक्थियों के मुताबिक केज्रीवाल इस घोटाले की साज़िश में शामिल है। क्या काम करेगा यह तो ट्राइल जब सबूत सामने आएंगे तो पता चलेगा कि क्या होता है अरे तो आपको क्यों बताएंगे वो तो खोट को बताएंगे ना के कथियों की मुताविक के जिबाल इस घुटाले की साज़िश में यह लाइन की लिखने के आपको कहना है अरे जो इडी ने कहा वह पोट ने शब्दुशा उसमें लिख दिया अरे क्या से लिख दिया अरे कि यह वह कोई कोई वह पालिख देगा घजब करते हैं तक तो आप को बड़े खुश हो रहे थे कर तक तो बड़े खुश हो रहे थे कि आप देखिए जहां वह सिंग सापको जो है अजाद कर दिया गया है हमारी जीत हुई और आज कोट जब आपको सुना रहा है और यह साफ तोर पर कह रहा है कि एडी के तथ्यों के मुताबिक के जिबाल गोटाले की साज़श में शामिल है आप कहा रहे हैं को अनुराग बदोरिया जी बताइए आप यहीं मानते हैं यह रवी जी रुख जाईए अब जोटा नहीं है मैं जोटा जोटा नहीं होता ऑप्जर्वेशन को क्यों साइडलाइन कर रहा है क्या वजा है आप जोटा अनुराग बदोरिया जी की बाड़ी है अनुराग जी देखे देखे सवाल तो तब उठता है जब एक अगर पत्रकार की रिपोर्ट के अनुसार एक समाचार पेपर की रिपोर्ट के अनुसार देखा जाए तो 25 नेता ऐसे हैं जिनको भारती जनता पार्टी आपोजिशन 50 Grid लिडर है जिनको भारती जनता पारेजन अपने सात लिया और केसों पर विराम लग ज़ेखे पत्र जिस नेता थे थे ना तक काम किया आरोप दो लगाते थे उसकी बाद इस घुटाले का अरुप लगाते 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 आपने उनको आदर्स मंत्रियां एंपि बना दिया राजस्वास यह कॉन सा फरूमूला भी जनता जानना चाहती है इसके बाद आपने उसको अपना पोजीशन मना दिया ये भी जानना चाहती है जनता ये भी जानना चाहती है जिस शिवशेना को आप आप कहते हैं महराश्ट में बिदास हो में खड़े होगे डिप्टी सीम इनके क्या-क्या नहीं कहते थे अब बचारी नेत्याओं को इन्होंने अपने पाटी में शामिल कर दिया और उसके बाद उनके उपर जबे केसिस को रोग दिया अगया ना सब्सक्राइब आप अपने सिंदे गुरुपन आपने अपने पूछ रही हूं कौन सा फॉर्मूला है केके शर्मा जी जवाब दीजे ना देखे रुबिका जी यह जो है आज भधुरिया जी इस बात का जबाद तो दे नहीं पा रहे हैं कि जो न्याले ने आज निर्ने दिया है जो न्याले का निर्ने ने उस्पे इनकी क्या रहे है पूछ रहे हैं कि जो नेता आपके साथ आ गए यह जाना चाहता हुए इस पर जवाब पूछ रही हूं अब रुप जाईगी ना यह जवाब दे रही ही जवाब दे रहे हैं हाइक पर क्यों आपकी बोलती बंदर ने पाई कोण नि की बोलती बंढ रही है क्यों नहीं बोल पा रहे हैं किस पर आई है अर्वित के जिवाल पर आई है अरे सुन तो लीजे आप अरे आप चिला रहे हैं सुनना नहीं चाहिए रहे हैं देश समय बाद कर रहे हैं इसे उनको जस्टिस मिल जाएगा दिल्ली हाई कोट की ठिपड़ी पर पर हम कुछ नहीं बोलेंगे केकिशन माजी मैं देखें रुपिका जी यह कहना चाहता हूं उसका भी जवाब देता हूं यही आज से चार मेना पहले यह ठारा पार्टिया मिलके सुप्रिम कोट गई थी और यह सारे मामले लेके गए थे और एडी और सीवियाई को गलट ठहराने की कोशिस किया था अनुराची रुपिये पूरे दिन भर सुनवाई किया सारे मामलों का चाहरे लोग लेके रहे थे शुप्रिम कोट पूरी तरह से खारिज करते हुए कहा कि इसमें एडी और सीवियाई को हम किसी कीमत में नहीं रोकेंगे उनकी कारवाई को और कोई गलती एडी और सीविया सब्सक्राइब नहीं मिलेगा कि आप इदी ब्रस्टाचार भी करें आपकी जाचना हूं तो यह तो मैं सुप्रीम कोट कर रहा हूं लेकिन आज यह क्यों नहीं बोल पाएंगे इसका करण है क्योंकि यह सारे ब्रस्टाचारी राम लीला मायदान पे कड़े थे अभी एक सब्सक्राइब करने के लिए ब्रस्टाचारी के सब्सक्राइब करते हैं कि आपके साथ आते ही वह बिल्कुल पीस वाली मुद्रा में चले जाते हैं को जवाब नहीं है उनके पास में जवाब नहीं है मैं जवाब मांग रहा हूं इसलिए मैं केरह हूं कि इसलिए उसी कुछ नहीं देगना है सब कुछ नियाले से होगा तो यह प्रमुक सत्ता में किस लिए हैं तो यह कह देना सब नियाले सोगा फिर क्यों होगा इसमाइब करेंगी हम कुछ नहीं करेंगे अनुराग बदोरिया ऐसा है कहने को तो आप कुछ भी कह सकते हैं पूरा देश आज देख रहा है कि कोड की तरफ से क्या कहा गया है मैं बार बार उसे रुपीट नहीं करूंगी आप लोग पतली गली से निकलने की कोशिश कर रहे हैं लेकिन वो आज नहीं हो पाएगा आप मुझे बताईए हाई कोड से जो बड़ा जटका लगा है उस बड़े जटके पर आप बोलने से क्यों पत्रा रहे हैं क्या काप रहे हैं आप हर्श्वांदां त्रिपाटी भी हमारे साथ बने हुआ है ये नौटंकी करने से कुछ नहीं होगा सर नौटंकी करने से आपको कुछ आपको जनता देख रहे हैं आप उस मोहाने पर खड़े हैं जहां पर विश्वास जीतना है मत कीजिए मज़ाद ये मज़ाद आपको बहुत नहींवा पड़ेगा आपकी द्रेश की जनता को मज़ाद बनाके रखा हुआ है हाई कोट की टिपड़ी आज आपको मज़ाद लग रहे हैं हर्श्वार जंत्र पाटी जी ये बेस तरीका है कि आप आरोप लगा और भाग जाओ हाई कोट ने ज जो नियायले ने कहा उसी से मुझे शुरू करना चाहिए नियायले ने कहा कि राजनीत से नियाय नहीं होता है अदालतें नहीं चलती हैं कानून राजनीत से प्रभावित नहीं होता है अगर ये नियायले को कहना पड़ा है तो इसका सीधा सा मतलब है कि पिछले कुछ दिन कर रही है और उसके बावजूर पॉलिटिकली मोटिवेटेड एजेंडा उनके खिलाव चलाए जा रहा है वह पुरी तरह से धोस्त हुगा नंबरे नंबर दो यह जिस तरह से नियाएले ने कहा है नियाएले की वर्डिंग से जो आपने भी पढ़ के सुनाई शब्दशा वो उन प्रमाडों के आधार पर अर्विन केजरिवाल सीधे सीधे इसमें सलिप्त पाय जा रहे हैं। ये इतना बड़ा बयान है और इसको आम आदमी पार्टी के प्रवक्ता रवी श्रिवास्तों कह रहे हैं कि हेड्लाइन मेनेजमेंट है। आदालत के आदेश को हेड्लाइन मेरेजमेंट बता रहे हैं और क्या न्यायाले किसी हेड्लाइन मेरेजमेंट के लिए अपने फैसले सुनाता है मुझे लगता है कि चुकि आम तौर पर ऐसे निर्णे उपर कोई कुछ बोलते नहीं है लेकिन अर्वीन जी तो लगाता है हेड़ा है इतने अ उतना आप लोगे हैं मेरेजस कि और को आपके अहां कि सुना दे तो आपको आपने सबी बना दी आपको लगता है कि आपके हिसाब से चले तो बढ़िया रभी जी और आपके हिसाब से ना चले हाइड की नहीं नहीं वो एजंडा आपका दिखाई दे रहा है रभी जी आपको वह जो कह रही है कि एडी के तथ ये बताते हैं कि अर्विन केड्रिवाल की सनलिप्तिता है ये क्या है ये मोईडा की चैनल में काम करने वाली जट साहबा की शब्द है ये बताईए बड़े आराम से आपने ये तो कह लिया कि ये तो है एडी के तथ बताते हैं कि एर्विन केड्रिवाल की इस में सनलिप्तिता है इसके क्या माने होते हैं ये ये बेवनियाद बात और सथिस्थी नहीं है आफ सथिके टथ गलत है यहाँ नौइडा के चैनल गलत है तिपनी घुलत है गिरफतारी घुलत है और अज़ना बहल सब गलत है हम बचारे मासूं हम ही सच्चे हैं हम ही सही है कि इडी इंकंट आपका ये विक्टिम पार्ट से तक कब तक है आपने देश के जन्ता को बेवकूफ समझ रखाएं क्या इस देश में चुनाव को लेके ना सिर्फ देश ने चुनाव पर आप चुनावायों के बाहर है आपको बख्वास बता देना है आपको मीडिया के उपर भी किसी तरीके से अक्षिप लगानाई से अपर आपको रोकना नहीं है सब बर्बाद है सब खराब है अर्विन केज्रीवाल जिन्दाबाद है जो खराब कहा जाएगा हाँ हाँ बस इकलोते वहीं को बच्चे है जिनको जिन्दाबाद करना चाहिए अमेरिका कह रहा है आज अगया अस्ट्रेलिया उनके गुंगान गाते रहे है यहाँ पर जय हिंग हो रहा है तो देखे यह इनकी मानसिक्ता को रूपिका जी समझना पूरेगा इनको भारत की नेले पर वरोसा नहीं है लेकिन अमेरिका का एक ब्यान पर भरोसा है इनको भारत के बड़े उच्छे नेले से और सुप्रीम कोड के निर्णाई पर भरोसा नहीं है इनको एक विदेश का एक पेपर एक मैगजीन का रिपोर्टा ने दी कुछ लिग देगा तो उस पर इनको भरोसा है तो यह तो इनकी मानसिक्ता है इनसे आप समझ सकते हैं भारत की देशों में लोग उपास कर रहे हैं के जरीवाल की आपके खोल ने देखिये श्रीवाल के यह वो चोर है यह वो चोर घुटाने बाज है जो भारत दीमत की तरह खोगला कर रहे हैं और मोदी जी की यह चिनोती है कि आपको जेर के सबसे बड़ी पंचायत जंता के सामने भी खड़े हैं और कुछी में अनुराग बदोरिया के सवाल का जवाब आप नहीं दे पाए हैं ना अनुराग बदोरिया जो आपसे सवाल पूछ रहे हैं यह सवाल तो मैं रभी जी से पूछ लूगा अनुराग बदोरिया जो सवाल पूछ रहे हैं शर्मा जी उसका जवाब क्यों नहीं दे रहे हैं अनुराग बदोरिया कुछ पूछ रहे हैं आपसे क्या जवाब पर दोनों के एक सेंटेंस को नहीं सुन पा रही हूं तो जनता खत भूली पर दोनों के बताईए कि आपका भाक अधा तो नामशीद पेपर में आया है आप बताईए जिनको आप कहते हैं चक्की पीसिंग करके पर आपको सब्कुरतर सब्सक्राइब आपको सब्सक्राइब यह पर वापस वही काम कर रहे हैं करना पड़ेगा और उसका जवाब लेने के लिए मैं आपका भी पूरा साथ देती रहूंगे समझे आप आप समाल पूछते रहें मैं साथ देती रहें हैं आपका गुछ नुमाहने साथ नहीं करें हैं ऑठागे नहीं कर दो कि अद मीचाने नहीं है नियाले पर विश्वास है। हरी में में विख्वास है आप देश के सम्मिधान नियायले पर मुझे पूरा विश्वास है कई न gözख वर सर्वोच नियाले से भी समा से है सुन लिगा-बिबिगु आप जब यह-ICA इस रबोचल दियातन अब जो आज़ेस दूसरा आएगा तो फिर आप क्या करेंगे अब विए अबूले आप और क्यों नेर बोलिए आ अज पूला की तरफ से जो पहा जाएगा वो माना जाएगा सब्सक्राइब तो आप से कह रहा हूं रूबिका जी रूबिका जी हम तो मान रहे हैं लेकिन बीजेपी क्यों नहीं मान रहे हैं पचीस नेताओं को अब वापक शर्मा जी जवाब दीजिए इसका की पत्चिस नेता गिना रहे हैं लोग पता ही नी क्या जवाब अब बताए बदर्या बतादे अजीट पवार को जो है समाप्त किया यह बताए जो है तो है तो है उससे चलेगा जब इनके आजीट पवार थे अब भरस्त है नहीं थे वो भी इस परस्ट करें आजे यह बताए इस बात को कि अनके इस बात की खुषी है कि अम्राग बदोरिया नहीं यह माना कि केजरी वाल भस्ताचारी है नहीं लेक्रा रहा है वरिष पत्रकार भी हमारे साथ मौझूद है त्रपाथी जी आज की तारीक में सवाल ये होगा कि कोट ने जो बात कही है वो तो एडी के तथ्यों पर कही है रवी जी कह रहे हैं कि हमें तो एडी पर ही बरोसा नहीं है फिर वो मंगुंटा जी का जिक्र कर रहे हैं वो तमाम दूसरे अप्रूवर्स का जिक्र कर रहे हैं और ये बता रहे हैं कि इनको टॉर्चर किया गया फिर इन्हों ने अपने बयान जो है वो बदल दिये या उस बयान में अर्विन केज्रिवाल को इंक्लूब कर दिया और इसलिए अज अर्विन केज्रिवाल सराकों के पीछे ह पहली तिपड़ी मेरे धुरी रह गई चुकि रवी जी बीच में खूद पड़े अब रवी श्रिवास्तो अब शेक मनु सिंग भी और देश के बड़े वकीलों से ज्यादा जानकार हो गए इनको वकील बनाना चाहिए अर्विन केजरिवाल जी को सब को हटाकर इनको वकील प्रविच में खूल देना चाहिए तो कि यही कुछ अब शायद बचा पाएं आप शुद बचाएं बीच में ने खूलते हैं रवी श्रुआ तो इतनी अब अब अधरता ठीक नहीं है आप इस तरह बात मैं भी बीच में बीच में देश की बांदिया विक्तमंत्री और कैम सब्सक्राइब करने की कोशिश करें सुकून से सुनिये ना आप में बड़े-बड़े आरोप लगा है सुकून से सुना गया अब इसको सुन लीजे आप रुबिका जी इसका सीधा सा मतलब हुआ और चुकि मैं जानता हूँ अनुराग भदोरिया भी बहुत तयारी से आते हैं रविश व्यास्तों भी अपने तहीं कितरा भी भरष्टा चार का रोप लगा हो अरविन जी को बचाते हैं आज दोनों बचा नहीं पा रहे हैं इसक पार्टी के सारे प्रोपगेंडा की प्राणवायू निकल गई और आज जो नियायले ने बताया है इसके बाद तो आम आदमी पार्टी के कारकरता जो बेचारे केंडल लाइट और थाली ताली कर रहे हैं तो उनमें अब वो साहस भी नहीं बचेगा जो लोग ये कह रहे थ पार्टी के लिए बहुत गंभीर संकत दिखरा है और शायद यहीं बजा है कि आम आदमी पार्टी का पूरा अभियान अब जेल में जो केजरिवाल है उसको वोट से जवाब दो करें यह पूरी पार्टी जेल में जाने को है यह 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 आशंका जताई जा रहे है हर्श्व पत्रकार हैं पत्रकार की जिम्मेदारी होती है ठीक है वो हाई कोड की बात बता रहे है अच्छी बात है लेकिन आप बार बार पूछ रहा हो बीजेपी के बारे में दो शहुत बोल दो कि वही पचीस नेता के साब कैसे हो गए उसमें उनको सांप सूंग गया है उसमें मिलेगा नियाई तो मिलना है ये मान के चलिए नियाई मिलेगा मुझे पूरा विश्वास है इस देश के अंदर में नियाई पालका और शामिधान पच्छा आपने उन पर आरोफ लगाया है उनको पत्रकार की बात क्यों निकरते हैं तिर्फ दो लाइने जिनके ऊपर भरष्टाचार के मामले थे वो भारती जनता पार्टी में आ गया है मेरी नजर में वो आज भी भरष्टाचारी है नमबर एक नमबर दो ये प्रफल पतेल के मामले में मामला दर्जी ही सरवोच चिने आले के हस्तक शेपसे हुआ था सरवोच चिने आले को CBIN रिपोर्ट सौंपी है मैं नेशनल टेल्वीजन चैनल पर कह रहा हूँ सर्वोट चिन्याले को रिपोर्ट खाइज करनी चाहिए और नए सिरे से ज्यादा मजबूती से जाच करानी चाहिए जो भी ब्रश्टा चाहिए उनकी जगाए जो भी ब्रश्टा चाहिए चाहिए वो शर्मा जी के पार्टी के हो या आम आदमी पार्टी के हो जो ब्रश्टाचारी हैं उनको किसी भी कीमत पर सलाखों के पीछे होना चाहिए इसमें कोई दो राए नहीं होनी चाहिए इसमें कोई फिन मत होना ही नहीं चाहिए फिलाल दीजे अजाज़त कल होगी आपसे मुलाकात लेकिन आट बजे देश नहीं जुकने देंगे मैं आपके सामने हो जाओंगी हाजर आप देखते रहिए न्यूज एटी निल्टी हाइकोट ने कहा कि इडी ने उन्हें परियाप्त मोके दिये इडी ने कई बार संबन दिया लेकिन वो गए नहीं और अर्विंद केज्रिवाल को भी पता था कि चुनाओ की तारीके नद्रीक आ रही हैं उन्हें पहले ही चले जाना चाहिए था अगर वो एम्सीदी लगने इडी को जब ज़रुत लगी इडी ने उन्हें ग्रफतार किया और कोट ने साफ कहा कि अर्विंद केज्रिवाल की भूमिका को लेकर जो गवाओं के बयान है इडी के सबूत है आम आदमी पार्टी के एक एंडियेट का बयान है यह परियाप्त है यह सबसे बड़ी ख़ब इन कोट में चुनाती दे सकते हैं लेकिन हाई कोट के जटके के बाद बीजेपी ने के जिवाल पर निशाना साधा है सुनिए मानिय उच्चे नियायले ने श्री केजरिवाल के संदर्ब में जो निर्णे दिया है उससे तथ्यों के कठोर धरातल पर आम आदमी पार्टी का अहंकार चकना चूर हो गया है स्वगोशित कटर इमानदार का किरदार धारदार तथ्यों के साथ पूरी तरह तार तार हो गया है इस हमाने बात नहीं है देखे जिस प्रकार से उन्होंने जमानत के लिए नहीं ये बात हम ऐसे नहीं कह रहे है उन्होंने तो सीधे सीधे अपनी अभिरक्षा को ही यानि अपनी हिरासत को ही चुनावती दी थी अहंकार ये था कि मुझे छूट नहीं चाहिए मुझे दूसरे को गलस साबित करना इसलिए मैंने कहा कि वो अहंकार चूर चूर हो गया है क्योंकि मानी न्यायले ने जो अभी मीडिया में प्राप्त सूचना उसके अनुसार यह बिंदुसपष्ट का आए कोट क्लारिफाइज देट पेटीशन इस फूर डिसाइडिंग दा अरेस्ट इस इलिगल क्योंकि उन्होंने तो सीधे यह कहा था कि आरेस्ट ही इलिगल है यानि वो जमानत मांगी नहीं रहे थे और इतनी बड़े अहंकार के साथ वो आगे बढ़ने का प्रयास कर रहे थे और इन सारे सवालों का जवाब देने के लिए कि बताईए कोट ने जो कहा वो सच है माहौल जो बनाया जारा वो सच है हमारे साथ खास मेहमान शामल हो गए है सबसे पहले आपको स्क्रीन पर मैं मुलाकात करवा देना चाहती हूँ अनुराग भदोरिया जो के हमारे साथ समाजवादी पार्टी के राश्य उप्रवक्ता जुड़ चुके हैं केके शर्वा साब अपसे कुछी देर में भारतीय जनता पार्टी के राश्य उप्रवक्ता जुड़ने वाले हैं हमारे साथ इस वक्त रवी जी आपको दिखाई दे रहा हैं जो के राजनितिक विशलेशक हैं और इनफाक्ट जब आमात्मी बनी थी, आमात्मी पार्टी का गठन हुआ था, वो गठन करने वाले फाउंडिंग मेंबर्स में से एक नाम आप रवी जी का ले सकते हैं, हमारे सा आती है कि दाल में कुछ काला है, इनफेक्ट डाल पूरी काली है, ने रुबिका जी नमस्कार, पहली बात तो ये कि जो आज हाई कोट का जो भी ये दिनने है, ओर्डर है, ये आपके लिए हेडलाइन मैनेजमेंट के लिए बहुत अच्छा है, क्योंकि जो बाते इसमें कह ही गई है, वो जो भाजपा का एजेंडा है, कमसे कम उसको पूरी तरह से कनफर्म करती है, जैसा मैं आपको इस जजमेंट के बारे में भी बता दूँ, कि इस जजमेंट की मुझे तो कम से कम पूरी अपेक्षा थी, कि इस तरह की बाते इसमें कही जाएगी, और अर्विल क पता था कि यह सारी बाते लिखी जाएगी, और आपको आप कैसे कह सकते, किस बिना पर कह सकते, हेडलाइन मैनजमेंट के लिए थीक है, कोड ने हैं यह तिपड़ी की है, मैं कोड पर कोई टिपड़ी नहीं कर रहा हूं, रुबिका जी, बिदा यह कहना है, कि यह बातें कह अब बाइस हैं। किया वह एंटडेट है, केक शर्वा जी भी का प्रचाल कर रहे हैं, लेकिन कोड ने जो कहा है, उससे आप क्यों बच रहे हैं, कोड जो डिपणी करता है, उससे तो आप इघर उदर नहीं कर सकते, वो ना भावनाऊं से चलता है, ना राजनीती से चलता है, इसी बात का धि कि आप अभी जुड़े नहीं थी उससे पहले रवी जी ने कहा कि यह जो असल ब्रश्टा चारी है वो तो आप लोगों के लिए कैम्पेंड कर रहे हैं कोड की टिपणी तो इनको पता थी क्या आने वाली है तो जूटों की पार्टी है और आज तो बिल्कुल इस्पस्त हो गया कि यह घोटाले बाज जूटों की पार्टी है और इनका तो इतिहास ही रहा है केजरी वाल का क्या इतिहास रहा है केजरी वाल का इतिहास ही रहा है कि मैं कभी पार्टी नहीं बनाओंगा पार्टी बना ल या बंगला नहीं लूँगा सिकूर्टी नहीं लूँगा मैं और देखिए बड़े-बड़े सीसमहल बना लिए यह हमेशा से निरंतर जनता को जूट बोलना और वही कामाज भी कर रहे हैं यही अभी कहते थे कि न्याले का अगरे किसी पर आरोप लग जाए तो इस्थिपा देना चाहिए यहां न्याले जो है प्राइमा फेसी एक कह रही है कि आपकी गिरपतारी सही है आप एक तरह के आरोपी दोसी साबित हो रहे हैं इसके बावजुद आप देखिक कोई नेतिकता नहीं और उस पर भी इनके जो है प्रवता बैट के उनेता बैट के जो है कुल गलत नहीं है क्लियर रहिंगा साब सब्दों में कहा कि गुवाज के चुनाओं में मनी ट्रेल दीख रहा है लेकिन वह अब इस पस्तता से का अभी कुछ देर पहले सौरभ भारद्वाज में प्रेस कॉन्फरेंस की कहा एक खुटी कौडी जो है वह आप तक हासल नहीं कर पाई है ना इडी ना सीबी आई हमारे साथ यहां अनुराग बदोरिया भी है केके शल्बाजी इस पर तो इडी नहीं सपस्टता की हुई है इडी ने कहा है क्योंकि वह पैसा जो है खर्च कर दिया गया है चुनाओं में और उस गवाह ने उहां पर जाकर कोट में बयान बदोरिया आई क्र ट्री सपस्टत साथ यह कौन सी आप आफ यहां पर अप्वाह उड़ा रहे हैं क्योन वाह है边ने कौन कौण पैसा पर चूंप हां पर सब्सक्राइब करें तो आप घर में बैट करके कितने भी बना लीजिये प्लीज जो अपर हसी नहीं कैसे हो सकती है इडी के तक्थियों के मताबिक केज्रिवाल इस घोटाले की साज़श में शामिल है इडी के मताबिक वो व्यक्तिगर और आप सजयोजा दोनों के तोर पर शामिल है तो इडी क्या काम करेगा ने तो इडी क्या काम करेगा बचल कहेगा मैडम यह तो ट्रायल जब सबूत सामने आएंगे तो पता चलेगा कि इडी जूर बोल रहा था पत्थियों के मताबिक का मतलब क्या होता है अरे तो इडी के तथियों के मताबिक अरविक के जिवाल इस घोटाले की साज़िश में शामिल है यह लाइन की लिखने क्या जरूतिया आप सा कहना है कोट ने जो इडी ने कहा वो चुछ ने शब्दशा उसमें लिख दिया अरे क्या से लिख दिया अरे कोट का कोई सूझबूज है के नहीं है कोई भी उसको कुछ भी बोले कर लिख देगा घजब करते हैं आप कल तक तो बड़े खुश हो रहे थे कि आप देखिए वो सिंग साब को जो है आजाद कर दिया गया है हमारी जीत हुई है और आज कोट जब आपको सुना रहा है और यह साफ तोर पर कह रहा है कि ED के तत्यों के मुताबिक केड्रिवाल इस घोटाले की साज़श में शामिल है आप कह रहे हैं कोट ने लिख दिया अनुराग बदोरिया जी बताइए आप भी यही मांते हैं नभी जी रुख जाए अब यह तो नहीं है मैदा मुझे तो पर अब्सुवेशन को क्यों साइड लाइन कर रहे हैं क्या वजा है अंधे क्यों बन रहे हैं आप अप्जर्वेशन चोटा मुटा है क्या चोटा मु देख़ी सवाल उठा है एक पत्रकार की अनुसार एक पेपर की रिपोर्ट के अनुसार देखा जाए तो पचीस नेता ऐसे हैं जिनको भारती जनतापाटी अपोजीशन लीडर है जिनको भारती जनतापाटी ने अपने साथ लिया और तेज केसों पर भीराम लग गग लिया तेज पचीस नेता थे ना जिनका नाम भी दिया गया था बागा था चाहे अजीत पवार जी रहे हो चाहे नरा राने जी रहे हो पूरा लिस्ट है तो मैं जानना चाहता हूं भश्टचार के खिलाप इतनी तेज आबाज भारती जनता पार्टी के तो न पचीस नेताओं में देश नेताओं के केसेस में बीराम क्यों लग गया, ये भी तो जाननी की ज़रूवत है, आखिर ऐसा कौन सा फर्मुला भारती जनता पार्टी के पास है, जो भारती जनता पार्टी पहले चक्की पिसिंग, चक्की पिसिंग की बात करती है, बात में पिर मंत्री बनाइंग प अधिकारी पर आप आरोप लागा रधे तो उसके बाद ने अपना विए जूड़ा एवपकर बिना दिया स्वूजंयै небपी जानना चाहते हुआ आप सवाल को खुटेजे केते बाला में पेड़ाष्ट नइउस्वात विट्वत सब्सक्राइब नहीं बताई आपने सिंदे गुरु पना है वहीं सिंदे गुरु पर मैठे यह तो सब्सक्राइब कोई नहीं बताई आपने पर्मूला है क्क शर्मा जी जवाब दीजे ना देखे रूबिका जी यह जो है आज भदूरिया जी इस बात का जवाब तो दे नहीं पा रहे हैं कि जो न्याले में आज निर्ने दिया है जो न्याले का निर्ने में उच रहा है कुछ मैं कह रहा हूं जी नेताओं लगा जो नेता आपके साथ वह टाए ना इसी पर जवाब पूछ रही हूं अब रूप जाईजए ना यह जवाब देरी हिजे डरे आज ने आज दुने आले ने जाए हैं तो आज ने पूछें आपसे हाइए को पर क्यों आपकी बोल्ती और नहीं आपको आपकी बोलती बंद हो रही है क्यों नहीं देखें की तिफपनी आई है पालगास चलता है लिखें लिखें या की तिफपनी किस पर आई है अर्विक के जिवाल पर आई है दिल्ली आइकोर्ट की ठिपड़ी परपर हम कुछ नहीं बोलेंगे के किशन माजी यही आज से चार मेना पहले यह ठारा पार्टियां मिलके सुप्रीम कोड गई थी और यह सारे मामले लेके गए थे और ED और CBI को गलट ठेराने की कोशिज किया था पूरे दिन भर सुनवाई किया सारे मामलों का चार्ड यह लोग लेके गए थे सुप्रीम कोड पूरी तहां से खारिज करते हुए कहा कि इसमें ED और CBI को हम किसी कीमत पे नहीं रोकेंगे उनकी कारवाई को और कोई गलती और CBI की नहीं है और आपको विशेसाधिकार नहीं मिलेगा कि आप इदी ब्रस्टाचार भी करें आपकी जाच नहीं तो यह तो मैं सुप्रीम कोड़ कोड कर रहा हूं लेकिन आज यह क्यों नहीं बोल पाएंगे इसका करण है क्योंकि यह सारे ब्रस्टाचारी राम लीला प्रस्टाचारी जो आपके साथ मिल जाते हैं उनके पास में जवाब नहीं है जवाब माग रहा हूं इदर बाग रहे ना सुप्रीम कोड से बड़ा तो नहीं है न कोई सुप्रीम कोड से तो पोई बड़ा नहीं है ना सुप्रीम कोड में सारे मामने लेकर गए इस चमड ओर क्या जवाब दिया है सुप्रीम पर टो इसलिए मैं कहरा हो कुछ नहीं देम Nein सब कुछ नियाले से होगा तो यह प्रभुक सत्ता में किस लिए है सब नियाले से होगा फिर क्यों होगा इस लिए करेगी हम कुछ नहीं करेगी है क्याने को आप जवाब नहीं दे पारे हो पूरा देश आज देख रहा है कि कोड की तरफ से क्या कहा गया है मैं बार बार उसे रिपीट नहीं करूंगी आप लोग पतली गली से निकलने की कोशिश कर रहे हैं लेकिन वो आज नहीं हो पाएगा आप मुझे बताइए हाई कोर्ट से जो बड़ा जटका लगा है उस बड़े जटके पर आप बोलने से क्यों पत्र आ रहे हैं आप क्यों का आप रहे हैं आप आप उस मोहाने पर खड़े हैं जहां पर विश्वास जीता हैं मत कीजिए मजाथ ये मजाथ आपको बहुत नहींगा पड़ेगा आपने देश की जनता को मजाथ बना के रखा हुआ हैं हाई कोट की टिपड़ी आज आपको मजाथ लग रहे हैं यह बेस तरीका है कि आप आरोप लगा और भाग जाओ हाई कोट ने जो टिपड़ी के सर यह महस टिपड़ी सोचके और कहकर मुझे आगे बढ़ जाना चाहिए यह किसी को भी प्रुबिका जी मुझे लगता है कि जो न्यायले ने कहा उसी से मुझे शुरू करना चाहिए न्यायले ने कहा राजनीती से न्याय नहीं लगा नहीं होता है अधाल्ते नहीं चलती हैं कानून और प्रभावित नशे अगर यह से संदेश देने की कोशिश की कि दरसल जो भी एजिंसियां कर रही है और उजो नियायले में ले जा रही है उसके बावजूर पॉलिटिकली मोटिवेटेड एजिंडा उनके खिलाब चलाए जा रहा है वो पुरी तरह से धुस्त हुगा नंबर है नंबर दो ये जिस तरह से नियायले ने कहा है नियायले की वर्डिंग से जो आपने भी पढ़के सुनाई शब्दशा वो कह रहे हैं कि भई जो कुछ हमारे पास प्रमाड है और जाहिर है ED का ही प्रमाड होगा कोई हर्श्वर्धन त्रिपाठी या रवी श्रिवास्तो या अनुराग भदोरिया तो लेके जाएंगे नहीं ED लेकर जाती है ज्यांच एजनसी का काम ही यह है उन प्रमाडों के आधार पर अर्विंड केजरिवाल सीधे सीधे इसमें सनलिप्त पाए जा रहे है ये इतना बड़ा बयान है और इसको आम आदमी पार्टी के प्रवक्ता रवी श्रिवास्तों कह रहे हैं कि हेड्लाइन म management बता रहे हैं और क्या नयायाले किसी headline management के लिए अपने फैसले सुनाता है मुझे लगता है कि चुकि आम तौर पर ऐसे निर्णे उपर कोई कुछ बोलते नहीं है लेकिन अर्वीन जी तो लगाता है तो सब बढ़िया और अगर आपकी घाय तो सब बढ़िया और आपके खिलाव कुछ सुना दे तो आपको आपने सब की कोट्री बना दी हैं आपको लगता है कि आपके हिसाब से चले तो बढ़िया रवीजी और है्वाई कोट की जैनल में काम करने वाली कंचार ही औ serving वो जो कह रही है कि एडी के तत्थ ये बताते है और्विंद K.D. रिवाल की संलिक्तता है ये बताएए बड़े आराम से आप उससे बड़ी अदालते बहुत अच्छी बात है लेकिन हाई-कोड की तरफ से कि तरफ से जो कहा गया है इडी के तक थे बताते हैं के एरविन केज़ी वाल की इसमें सनलिपता है इसके किया माने होते है जूट है यह बेबुनियाद बात है और लाइड आप तक तर गलत हैं इडी के तक तर गलत है सब गलत है हम पिचारे मासूम हम ही सच्चे हैं हम ही सही है आपका ये विक्टिम कार्ट्स है अब तक कब तक हो रहा है आपने देश के जन्पा को बेवकूफ समझ लखाया है इस देश में चुनाव को लेके ये ना सिर्व देश में चुनाव पर आपको रोकना नहीं है सब बरबाद है सब खराब है अरवन केड्रीवाल जिन्दाबाद है जो खराब है उसे खराब कहा जाएगा अब बस इकलोते वही को बचे हैं जो जेल वही बचे हैं जिनको जिन्दाबाद करना चाहिए अबरिका कह रहा है आज ये इंगलेंड कह रहा है आज ये अस्ट्रेलिया उनके गुनगान गाते रहे है यहाँ पर जय ही नहीं हो रहा है के के शर्मा जी देखे ये इनकी मानसिक्ता को रुपिका जी समझना पुरेगा इनको भारत की नयले पर भरोसा नहीं है लेकिन अमेरिका का एक ब्यान पर भरोसा है इनको भारत के बड़े उच्चे नयले से और सुप्रीम कोर्ट के निर्णाई पर भरोसा नहीं है इनको एक विदेश का एक पेपर एक मैगजीन का रिपोर्टर ने दी कुछ लिग देगा तो उस पर इनको भरोसा है तो यह तो इनकी मांसिक्ता है इनके आप समझ सकते हैं भारत की देशों में लोग रख कर रहे हैं और मोदी जी की चिनोपी है कि आप कुछ पर इनको आपने की आपने की आपने की आपने की देश की अदालत के भी सामने आए हैं हम जो है देश की सबसे बड़ी पंचायत जंता के सामने भी खड़े हैं अभी भी अनुराग भदोरिया के सवाल का जवाब आप नहीं दे पाए हैं ना वो अनुराग भदोरिया जो आपसे सवाल पूछ रहे हैं ये सवाल तो मैं रभी जी से पूछ लूँगे जब आप दे सकते हैं तो डाग पधो रिया ? अजिदा न कि कहते है खाल अपी चक्की पि सिंग-चक्की पिसिंग-चकी पिसिंग-चकी पिसिंग-पिसिंग-ठावी सीखर आप दोनों के एक सेंटेंस को मैं अब तक नहीं सुन पा रही हो तो जनता खत्र भूली जाहिए यह अप राधी है आप शर्मा जी रुख जाहिए अनुराग बदोरिया की बार देखिए मैं बार बार इंसे पूछ रहा हूं कि यह बताईए कि आपका बाकादा बाकाद आप नाम सहीद पेपर में आया है आप बताई जिनको आप कहते हैं चक्की पीशिंग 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 करके आपने मंत्री बनाएं तो मंत्री बनाएं खा गयते हैं आप हजारत कोड़ों के घोटा लगी बात कर रहे थे उसी सदने के अंदर खड़े वही डिप्टी सी है आ आपने वहां तर ने पार्टी पर आपने मंत्री बनाएं आप सुने आप वही काम कर रहे हैं पर आपके पाक साप कैसे हो जा रहे हैं और रिपीट तेलिपास रुग जाएगी ना मैं कहा रही हूं उस सवाल का जवाब मैं ले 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 पीट करना पड़ेगा आँ बार-बार और उसका जवाब लेने के लिए मैं आपका भी पूरा साथ देती रहूंगे समझ के आप सवाल पूछते रहें मैं आपका साथ नहीं बोला आज बोला की नहीं बोला जंता को आपने का नियाले पर विश्वास है नियाले की तरफ से क्या का आजिया एडी के तर्स्क्रिव के मताबिक के जीवाल इस घोटाले की साज़िश में तॉर बीज़ाया और आफ स्योज़न दोनों तोर पर शामिल पूर्च नियाले में भी आप जब यह यह सर्वोच नियाले जाएगा अगर आदेश दूसरा आएगा तो फिर आप क्या करेंगे अभी बोलिए आप हाँ क्यों नेर बोलिए अरे मैं कोट के साथ है कोट का आज कोट सर्वोच चुपावर कोट की तरफ से जो कहा जा रहा हूं वो मारा जाएगा मैं तो आप से कह रहा हूं रूबिका जी रूबिका जी हम तो मान रहे हैं लेकिन बीजेपी क्यों नहीं मार रहे हैं पचीस नेताओं को शामिल किया जिन पर फश्चार कारोप लगाती तिया वो पाक्साफ होगे जब जब जवाब दे तो आप सुझे ना वेरी गूड यह सवाल पूछना चाहिए आपको अब आप वापन के के शर्मा जी जवाब दीजिए इसका कि पताई यह क्या जवाब देना पत्चिस नेता गिना रहे हैं लोगो पता ही नीए कि क्या जवाब दें चाहिए क्या जो है तो है वो जब इनके आजीत पवार थे थे अर नहीं थे वो भी उत्पस्ट करें आजे यह बताए इस बात को मैं इसमें कर रहा है तो आप मुझे एक बात की खुशी है कि अम्राग मदोरिया ने यह माना कि केजरी वाग भृस्टाचारी है आप 25 नेता आप अब भृस्टाचार पर पहुचा हूँ से पहले वरिश पत्रकार भी हमारे साथ मौझूद है त्रपाथी जी आज की तारीक में सवाल यह होगा कि कोट ने जो बात कही है वो तो एडी के तथ्यों पर कही है पर यह बता रहे हैं कि इनको टॉर्चर किया गया फिर इनों ने अपने बयान जो है वो बदल दिये यह उस बयान में अर्विन केजिवाल को इंकलूड कर दिया और इसलिए अर्विन केजिवाल सराकों के पीछे है पहली तिपड़ी मरे धुरी रह गई चुकि रवी जी बीच में पूत पड़े अब रवी श्रिवास्तों अब शेक मनु सिंग भी और देश के बड़े वकीलों से ज्यादा जानकार हो गए है इनको वकील बनाना चाहिए अर्विन केजरिवाल जी को सब को हटा कर इनको वकील ना चाहिक यही कुछ अब शयद बचा पाएं वारी आप शब्रदी के अधार कैमरा के दो किरें टाजिए अम्यौन की मों ब्रश्तों को अपने पार्टी ने के तयार है वो आप लोग करने की कोशिश कर रहे हैं सुकून से सुनिये ना आपने भी बड़े आरोप लगा है सुकून से सुना गया अब इसको सुन लीजे आप रुबिका जी इसका सीधा सा मतलब हुआ और चुकि मैं जानता हूँ अनुवाग भदोरिया भी बहुत तैयारी से आते हैं रविश व्यास्तों भी अपने तहीं कितरा भी भरष्टा चार का रोप लगा हो अरविण जी को बचाते हैं आज दोनों बचा नहीं पा रहे हैं इसका सीधा सा मतलब हुआ जो अरविण केजरीवाल जो उनकी पार्टी को संजय सिंग की जमानत से एक्स ऑक्सीजन मिली थी संजीवनी मिली थी मृत प्राय होती पार्टी को वो सारा का सारा खतम हो गया इस पार्टी के सारे प्रोपगेंडा की प्राणवायू निकल गई और आज जो नियायले ने बताया है इसके बाद तो आम आदमी पार्टी के कारकरता जो बचारे केंडल लाइट और थाली ताली कर रहे है तो उनमें अब वो साहस भी नहीं बचेगा जो लोग ये कह रहे थे अब उनको साथ दिखेगा कि इसके बाद दुर्गेश पाठक और रागव चड़ा तक ये जान जा सकती है जिस तरह से इनके पीए विभवकुमार को बुलाये गया है और जिस तरह से एक के बाद एक कडिया जुड़ती हुई दिख रही है उसमें आने वाले दिनों के लिए आम आद्मी पार्टी के लिए बहुत गंभीर संकत्य दिखरा है और शायद यही मज़ा है कि आम आद्मी पार्टी का पूरा अभियान जेल में उसको वोट से जाब दुख करें पोरी पार्टी जेल में जाने को है। यह अशंग का ज़ता ही जा रहा है हर्षबरदं तृपार्टी की तरफ से sih Anujre Вас तरे कि यह और कई साप उनको सांप गया है उसमें वो चुप चाप है उसकुछ नहीं बोला hain अरे प्रभू, पत्रकारता को क्यों सर्मिंदिगी महसूस करवाते हो भाई, पत्रकारता का धर्म निभाओ, भाई आप दोना तरफ बात करो, कि ओ भी गलते पचीस लोग को लिया गया, दूसरी बात, हमें नियाई पालका विश्वास है, बात सब उच नियाले जाएगी, सब मामले थे, वो भारती जनता पार्टी में आगये, मेरी नजर में वो आज भी भ्रष्टाचारी है, नमबर एक, नमबर दो ये, प्रफुल पटेल के मामले में, मामला दरजी ही सर्वोच चिनेयाले के हस्तक्षेप से हुआ था, सर्वोच चिनेयाले को CBI ने रिपोर्ट सौ इद्मी पार्टी के हों, जो ब्रष्टाचारी हैं, उनको किसी भी कीमत पर सलाखों के पीछे होना चाहिए, इसमें कोई दोराएं नहीं होनी चाहिए, इसमें कोई इफिन मत होना ही नहीं चाहिए, फिलाल दीजिए अजाज़त, कल होगी आपसे मुलाकात, लेकिन आट केजरीवाल की आचिका को खारिश किया, उसके बाद ये साफ हो गया, कि आप कम से कम 15 अपरेल तक केजरीवाल को तिहार में ही रहना पड़ेगा, हराकि सूत्रों के मताबिक केजरीवाल इस हाई कोट के फैस्टे को कल ही सुपरीन कोट पे चुनाती दे सकते हैं, लेकिन अनिये उच्चे नियायले ने श्री केजरीवाल के संदर्ब में जो निर्णे दिया है, उससे तथ्यों के कठोर धरातल पर आम आदमी पार्टी का अहंकार चकना चूर हो गया है स्वगोशित, कटर इमानदार, कक्रदार, धारदार तथ्यों के साथ पूरी तरह तार तार हो गया है इस हमानने बात नहीं है देखे, जिस प्रकार से उन्होंने जमानत के लिए नहीं, ये बात हम ऐसे नहीं कह रहे है उन्होंने तो सीधे सीधे अपनी अभिरक्षा को ही, यानि अपनी हिरासत को ही चुनावती दी थी अहंकार ये था कि मुझे छूट नहीं चाहिए, मुझे दूसरे को गलस साबित करना इसलिए मैंने कहा कि वो अहंकार चूर चूर हो गया है क्योंकि मानी न्यायले ने जो अभी मीडिया में प्राप्त सूचना उसके अनुसार यह बिंदुसपष्ट का आए, कोर्ट क्लारिफाइज देट देट पेटीशन is for deciding the arrest is illegal क्योंकि उन्होंने तो सीधे ये कहा था कि arrest ही illegal है यानि वो जमानत मांगी नहीं रहे थे और इतनी बड़े अहंकार के साथ वो आगे बढ़ने का प्रेयास कर रहे थे और इन सारे सवालों का जवाब देने के लिए कि बताईए कोट ने जो कहा वो सच है माहौल जो बनाया जा रहा वो सच है हमारे साथ खास महमान शामल हो गए है सबसे पहले आपको स्क्रीन पर मैं मुलाकात करवा देना चाहती हूँ अनुराक भदोरिया जो के हमारे साथ समाजवादी पार्टी के राश्य उप्रवक्ता जुड़ चुके है केके शर्मा साथ अपसे कुछी देर में भारतिया जनता पार्टी के राश्य उप्रवक्ता जुड़ने वाले हैं हमारे साथ इस वक्त रभी जी आपको दिखाई दे रहा हैं जो के राजनितिक विशलेशक है और इनफाक जब आम आत्मी बनी थी आम आत्मी पार्टी का गठन हुआ था वो गठन करने वाले फाउंडिंग मेंबर्स में से एक नाम आप रभी जी का ले सकते हैं हमारे साथ वर कुछ काला है इनफेक्ट डाल पूरी काली है ने रुबिका जी नमस्कार पहली बात तो यह कि जो आज हाई कोर्ट का जो भी यह निरिने है और है यह आपके लिए हैडलाइन मैनेजमेंट के लिए बहुत अच्छा है क्योंकि जो बाते इसमें कहीं गई है वह जो भाजपा का एजेंडा है कम से कम उसको पूरी तरह से कंफॉर्म करती है जैसा मैं आपको इस जजमेंट के बारे में भी बता दू कि इस जजमेंट की मुझे तो कम से कम पूरी अपेक्शा थी कि इस तरह की बाते इसमें कहीं जाएगी और अर्विल केजरिवाल ने कोई बेल तो आपको कैसे पता था कि यह सारी बाते लिखी जाएंगी और आपको कैसे कह सकते किस बिना पर कह सकते है एडलाइन मैनेजमेंट के लिए ठीक है वह अलग है अब एक बात मुझे बताएंगी जासाइबा ने कहा कि जो अप्रूर का कानून है वो सौ साल पुराना है बिलकुल ठीक वगर सौ साल पहले इलेक्टरल बांड दे करके अप्रूर नहीं बनता था आज बनता है अब जासाब तो उन्होंने ये बात तो नहीं मानी है उन्हों वो आज भाजपा के मगुंटा रेटी उम्मीदवा रहे हैं लेकिन कोड ने जो कहा है उससे तो आप इदर उदर नहीं कर सकते वो ना भावनाव से चलता है राजनीती से चलता है इसी बात का जिक्राज किया है केके शर्वा जी आप अभी जुड़े नहीं थी उससे पहले है रभी जी ने कहा कि यह जो असल ब्रश्टा चारी है वो तो आप लोगों के लिए क्यांपेइन कर रहे हैं कोड की टिपणी तो इनको पता थी क्या आने वाली है कि यह तो जूठों की पार्टी है रुबिकाजी और आज तो बिल्कुल इस्पस्थ हो गया कि यह घोटाले बाज जूठों की पार्टी है और इनका तो इतिहास ही रहा है केजरी वाल का क्या इतिहास रहा है केजरी वाल का इतिहास ही रहा है कि मैं कभी पार्टी नहीं बना और देखिए बड़े-बड़े सीसमहल बना लिए यह हमेशा से निरंतर जनता को जूट बोलना और वही कामाज भी कर रहे हैं यही अभी कहते थे कि न्याले का और किसी पर आरोप लग जाए तो इस्थिपा देना चाहिए यहां न्याले जो है प्राइमा फेसी एक कह रही है क आप एक तरह के आरोपी दोसी सावित हो रहे हैं इसके बावजुद आप देखिए कोई नेतिकता नहीं और उस पर भी इनके जो है प्रवत्ता बैट के उनेता बैट के जो है जूट बोलते हैं और इत्ती बड़ी-बड़ी बात हैं न्याले ने क्या नहीं आज इस पस्ट क सबसे बड़ी बात न्याले ने कहा कि इन्हों ने जो अपनी गिरत्तारी को गलत बता रहे थे एक गिरत्तारी बिल्कुल गलत नहीं है क्लियर रहेंगा साब सब्दों में कहा कि गुवाज के चुनाओं में मनी ट्रेल दिख रहा है ने लेकिन वह अब कुछ देर पहले सौर अब बदोरिया भी है केके शल्माजी एक टेक में ठेक में इस पर तो इडी नहीं स्पस्टता की हुई है इडी ने कहा है क्योंकि वह पैसा जो है खर्च कर दिया गया है चुनाओं में और उस गवाह ने उहां पर जाकर कोट में बयान दिया है रभी जी कुछ कहना चारे न प्रिशन पर जाकर कोट में इस पर गया आप ट्री जी एस से गया आए एंपियस से गया काय से गया कहा गया अरे वह एक्शन एक्टिशन हो गया है तो अब वह तक आप जाकान दर यह आप घर में बैट करके कितने भी बना लीजिए आरों कि प्लीज जोट उपर जसीना की कैसे हो सकती है एडी के तथ्यों के मुताबिक केज्रीवाल इस गोटाले की साज़श में शामिल है एडी के मुताबिक वह व्यक्टिए और आप से गया आप जोनों के तौर पर शामिल है करेंगे तो पता चलेगा कि एडी के मुताबिक का मतलब क्या होता है अरे तो आपको क्यों बताएंगे वह तो खोट को बताएंगे ना कोट ने का करेंगे ने कहां वह कोट ने शब्दशा उसमें लिग दिया अरे किसे लिग दिया कोट का कोई सुजबूज है के नहीं है कोट ने कोई भी उसको कुछ भी बोलेंगे वह लिख देगा गजब करते हैं कल तक तो बड़े खुश हो रहे थे कि आप देखिए जहां वह सिंग साब को जो है आज कर दिया गया है हमारी जीत हुए और आज कोट जब आपको सुना रहा है और यह साफ तोर पर कह रहा है कि एडी के तत्यों के मुताबिक के ज़िवाल इस घोटाले की साज़श में शामिल है आप कह रहे हैं अनुराग बदोरिया जी बताईए आप भी यही मानते हैं यह जो फुटा मुटा अबदोरिया जी की बारी है अनुराग जी देखे देखे सवाल तो तब उठता है जब एक अगर पत्रकार की रिपोर्ट के अनुसार एक समाचार पेपर की रिपोर्ट के अनुसार देखा जाए तो 25 नेता ऐसे हैं जिनको भारती जनता पार्टी केसों पे बिराम लग गया तेज पचीस नेता थे ना जिनका नाम भी दिया गया था बाका था चाहिए जीद पवार जी रहे हो चाहिए नरा राने जी रहे हो पूरा लिस्ट है तो मैं जानना चाहता हूं भष्टचार के खिलाप इतनी तेज आवाज भारती जनता पार्ट जनता पार्टी जिनको आप कहते थे नहीं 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 जो सैनिक है हमारे उनकी विद्वाओं के मकान को हरपने का काम के यह आरोप तो लगाते थे उसके बाद आदर्स घुटालक आरोप लगाते लगाते आपने उनको आदर्स मंत्रियां MP बना दिया राजस्वा से यह कौ आपको बदूरी आपको सवाल लें विद्वाओं को इन्होंने अपने पार्टी में शामिल कर लिया और उसके बाद उनके ऊपर चले केसिस को रोग दिया आदे संटेस में समझ में आ गया कैकि शर्माज जी चवाब दिज्वाब देगे आपके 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 को सिंदे खूर नहीं को तोड कि आपने सिंदे कुरू बना है मिम्रिस्टर बहें पीठे आपने हैं को शान को पूछ आपना और कूछ कौन सा पोच रहे हुऊं जब दीजे ना चांग है कि जोगता रहे हैं जो डेना आउंड तु सांगे में और सैपने पॉड cm पुरिवाद भाट लिए प्रेश्ट नेटाउं कर दिया जोइन करवा दिया उसके बाद उनके उपर केस रोप दिये यही सवाल है इसी पर जवाब पूछ रही हूं अब रुप जाएगी ना यह जवाब देरी ही तरह पूछ रही हुं आज नहीं आ जवाब पूछ रहे हैं क्यों नहीं बताया थे पहले लिंद नको आत्व कि कि बत रहिए क्यों नहीं बोलं पार जटा है लिखे यह प्रते पागराशू है लिखेल दो लीजिए घृठीप पनी दिल्ली हाई कोट की ठिपड़ी पर-पर हम कुछ नहीं बोलेंगे के किशनमा जी यही आज से चार मेना पहले यह थारा पार्टियां मिलके सुप्रीम कोट गई थी और यह सारे मामले लेके गए थे और एडी और सीवियाई को गलट ठेराने की कोशिश किया था पूरे दिन भर सुनवाई किया सारे मामलों का चार्ट है लोग लेके रहे शुप्रीम कोट पूरी तरह से खारिज करते हुए कहा कि इसमें एडी और सीवियाई को हम किसी कीमत में नहीं रोकेंगे उनकी कारवाई को और कोई गलती एडी और सीवियाई की नहीं है और आपको विशेशादिकार नहीं मिलेगा कि आप एदी ब्रस्टाचार भी करें आपकी जाच नहीं तो यह तो मैं सुप्रीम कोट कर रहा हूं लेकिन आज यह क्यों नहीं बोल पाएंगे इसका करण है क्योंकि यह सारे ब्रस्टाचारी राम नीला मायदान पे कड़े थे अभी एक स सवाल पूछ रहे हैं कि वह ब्रस्टाचारी जो आपके साथ मिल जाते हैं उनके पास में जवाब नहीं है मैं जवाब मांग रहा हूं इदर बाग रहे हैं सब्सक्राइब कर द्रस्टाचारी पर बेर अब्रस्टाचारी जो आप अरोप लगाए जवाब फिर नेताओं पर कारवाई करो सब कुछ नियाले से होगा तो यह प्रभुक सत्ता में किस लिए हैं तो यह कह देना सब नियाले सोगा फिर क्यों होगा करेंगी हम कुछ नहीं करेंगी हैं तो आप कुछ भी कह सकते हैं पूरा देश आज देख रहा है कि कोड की तरफ से क्या कहा गया है मैं बार बार उसे रुपीट नहीं करूंगी आप लोग पतली गली से निकलने की कोशिश कर रहे हैं लेकिन वो आज नहीं हो पाएगा आप मुझे बताईए हाई कोड से जो बड़ा जटका लगा है उस बड़े जटके पर आप बोलने से क्यों पत्रा रहे हैं क्या काप रहे ह आपको चलता देए आप उस मोहाने पर खड़े हैं जहां पर विश्वास जीतना हैं मत कीजी यह मजाग आपको बहुत नहींवा पड़ेगा आपने द्रिश की जरता खो मजाग बनाके रखा हुआ है हाई कोट की टिपणी आज आपको मजाक लग रही है यह बेस तरीका है कि आप आरोप लगा और भाग जाओ हाई कोट ने जो टिपणी के सर यह महस टिपणी सोचके और कहकर मुझे आगे बढ़ जाना चाहिए यह किसी को भी रुबिका जी मुझे लगता है कि जो नियायले ने कहा उसी से मुझे शुरू करना चाहिए नियायले ने कहा कि राजनीती से नियाय नहीं होता है अदालतें नहीं चलती है कानून राजनीती से प्रभावित नहीं होता है अगर ये नियायले को कहना पड़ा है तो इसका सीधा सा मतलब है कि पिछले कुछ दिनों से विपक्षी पार्टियों ने जिस तरह से रामलीला मैदान में एक प्रष्टाचार के आरोपी के पक्ष में खड़े होकर और वहां से संदेश देने की कोशिश की कि दरसल जो भी नियायले ने कहा है नियायले की वर्डिंग से जो आपने भी पढ़के सुनाई शब्दशा वो कह रहे हैं कि भई जो कुछ हमारे पास प्रमाड है और जाहिर है अर्विन केजरिवाल सीधे सीधे इसमें सनलिप्त पाए जा रहे हैं ये इतना बड़ा बयान है और इसको आम आदमी पार्टी के प्रवक्तार अभी श्रिवास्तों कह रहे हैं कि हेडलाइन मेनेजमेंट है अदालत के आदेश को हेडलाइन मेनेजमेंट बता रहे हैं और क या न्यायाले किसी headline management के लिए अपने फैसले सुनाता है, मुझे लगता है, कि चुकि आम तोर पर ऐसे निर्णे उपर कोई कुछ बोलते नहीं है, लेकिन अरवीन जी तो लगाता है, माफिया माधते रहें कुछ कोड का नहीं है, यह नोईडा के चैनलों के लिए headline management है, क्या क यह नोईडा के चैनलों के लिए headline management है, अगर आप लोग इतना आप लोग एहनकारी है, कि अगर आपकी गाए तो सब बढ़िया, और अगर आपके खिलाफ कोई सुना दे, तो आपको आपने सब की कोट्री बना दी है, आपको लगता है, कि आपके हिसाब से चले तो बढ़ि यह रभी जी और आपके हिसाब से लाचले तो इसदो लाइज्नले का लगता में, तो कि अगर आपको लगता है, यह क्या है, तो बहुत है, तो आपको आपको लोगता आपको अपने से चेनल में इस new है, सब्सक्राइब है यह बताइए आप मुझे इस पर बताइए ना उससे बड़ी अदालते बहुत अच्छी बात है लेकिन हाई कोड की तरफ से जो कहा गया है इडी के तक्ष बताते हैं के अर्विन केज़ी वाल की इसमें सनल्प्तता है इसके क्या माने होते है जूट है ये बेबुनियाद बात है यह सब गलत है हम बिचारे बासू हम ही सच्चे हैं हम ही सही है आपका ये विक्टिम कार्च है कब तक है आपने देश के जन्ता को बेवकूफ समझ रखा रहा है क्या इस देश में चुनाव को लेके ये ना सिर्फ देश में इस चुनाव पर आपको पड़े हो जाना है है ना इडी को आपको भारब के पारे में CBI को आपको बखवास बता देना है आपको वीडिया के उपर भी किसी तरिके से आप्षिप लगाने से अपने आपको रोकना नहीं है सब बरबाद है सब खराब है अरवन के जीवाल ZINDABA BAD है जो खराब है वो से खराब कहा जाएगा अज वह जो जिनको जिन्दाबाद करना चाहिए अज अगर कर रहा है अज अगर के इनकी मानसिक्ता को रूपिका जी समझना पूरेगा इनको भारत की नयले पर भरोसा नहीं है लेकिन अमेरिका का एक ब्यान पर भरोसा है इनको भारत के बड़े उच्चे नयले से और सुप्रीम कोर्ट के निर्णाई पर भरोसा नहीं है इनको एक विदेश का एक पेपर एक मैगजीन का रिपोर्टर ने दी कुछ लिग देगा तो उस पे इनको मनुसा है तो यह तो इनकी मानसिकता है इनुझ है है के जरिवाल कि या भारत से इनका कितना देना यह वो चोर है यह वो चोर घुटाने बाद में जो भारत को दीमत की तरह खुखला कर रहे हैं और मौदी जी की चिनोती है कि आपको चोरे खुखला आपने किया है सबसे बड़ी पंचायद जंता के सामने भी खड़े हैं और कुछी मेंनों में फैसला के सवाल का जवाब आप नहीं दे पाए है अनुराग भधोरिया जो आपसे सवाल पूछ रहे हैं यसाहाल तो आप अपने हम घूझे सवाल फूछ नों गैसर्शमा जी उसका ज्वाब कंछ पूछ क्या क्या जवाब चाइए आपको पूछ पिर मंत्री बनिंग वाला था गयते बात में मंत्री बनिंग तो पहले मंत्री बनिग तो तो नहीं चाहिए तो आप दोनों के एक सेंटेंस को मैं आप तर नहीं सुन पाई हूं तो जनता अफ़त भूली जाए यह अपराधी है आप शर्मा जी रूप जाएगी शर्मा जी रूप जाएगा अनुराग भधोरिया की बार देखिए मैं बार बार इनसे पूछ रहा हूं कि ये बताईए कि आपका बाकादा बाकाद अब तो नाम सहित पेपर में आया है आप बताईए जिनको आप कहते चक्की पीशिंग चक्की पीशिंग पीशिंग पीशिं में आपके बार बार की तो नाम कर रहे हैं यह आपके ति नहीं कि आपको आपको रुकती नहीं रुख जाएगे न आप रुक जाएगे आप रुक जाएगे रिपीट करते रहीए ठीके और उसका जवाब लेने के लिए मैं आपका भी पूरा साथ देती रहूंगी समझ के आप सवाल पूछते रहिए मैं आपका साथ बता आज सत्य के साथ हैं आज आप सत्ति के साथ हैं, मुझे मालूम है, सत्ति के साथ कभी-कभी आप होते हैं, लेकिन आज है ऐसा है, पर्तित हो रहा है, सत्ति हाइक नहीं बोला आज, बोला की नहीं बोला, अरे तो सर्वो, अरे हम नियाले पे विश्वास है ना, भी जबिक दे थोड़ी है, कि 25 अगर नियाले पे विश्वास है, अगर नियाले पे विश्वास है, तो नियाले पे विश्वास है, नियाले पे विश्वास है, जनता को आपने का नियाले पे विश्वास है, नियाले की तरफ से क्याता आजिया, ED के तत्कियों के मताबिक के जीवाल इस घोटाले की साजि पर विश्वास है देश के समिधान और नियाले पर मुझे पूरा विश्वास है और आप सेली दोनों तोर पर शामिल ते के मताबक कुर्जिवाल इस घोटए-ले की साजिश में शामिल है कोट पर विश्वास है कई बार सर्वोच नियाले से भी सुन लिजे कई बार सर्वोच नियाले भी आप यह सर्वोच नियाले जाएगा अगर आधेश दूसरा आएगा तो फिर आप क्या करेंगे कोट के साथ नियाले से भी तो हमें सर्वोच नियाले से भी तो हमें सर्वोच नियाले में तो अपील होगी अब वापत के के शर्मा जी जवाब दीजिए इसका पत्चिस नेता गिना रहे हैं लोग पता ही नी क्या जवाब देना अजीद पवार की जो है समाप्त किया यह बताए यह जो है तो है उससे चलेगा जब इनके आजीद पवार थे अब रस्त है नहीं थे वो भी इस पस्ट करें आजे यह बताए इस बात को अजे आज मुझे एक खुशी है कि अमराग बदोरिया नहीं यह माना कि केजरी वाग भस्ता चारी है कर रहा है कि आज की तारीक में सवाल यह होगा कि कोट ने जो बात कही है वो तो ले इडी के तफ्थ्यो पर कि और या उस बायान ऐर्विन केजिवाल के पीछे है पहली तिपड़ी मरे धुरी रह गई चुकि रवी जी बीच में कूद पड़े अब रवी श्रिवास्तो अब शेक मनु सिंग भी और देश के बड़े वकीलों से ज्यादा जानकार हो गए हैं इनको वकील बनाना चाहिए अर्विन केजरिवाल जी को सब को हटा कर इनको वकील प्रविच में लिए को पार्टि में अब बत्रता ठीक नहीं है इक बात किया और बहुद्धे और वड़े पार्टी में च्रामर कर रहे हैं झाल के सब वकीलों के रहे हैं करोड के मामले में कर दिया आप लोग डिरेल करने की कोशिश कर रहें सुकून से सुना गया अब इसको सुन लीजे आप रुबिका जी इसका सीधा सा मतलब हुआ और चुकि मैं जानता हूँ अनुवाग भदोरिया भी बहुत तयारी से आते हैं रविश व्यास्तों भी अपने तहीं कितना भी भरष्टा चार का रोप लगा हो अरविन जी को बचाते हैं आज दोनों बचा नहीं पा रहे हैं इसका सीधा सा मतलब हुआ जो अरविन केजरीवाल जो उनकी पार्टी को संजय सिंग की जमानत से एक्स ऑक्सीजन मिली थी संजीवनी मिली थी मृत प्राय होती पार्टी को वो सारा का सारा खतम हो गया इस पार्टी के सारे प्रोपगेंडा की प्राण वायू निकल गई और आज जो नियायले ने बताया है इसके बाद तो आम आदमी पार्टी के कारिकरता जो विचारे केंडल लाइट और थाली ताली कर रहे है तो उनमें अब वो साहस भी नहीं बचेगा जो लोग ये कह रहे थे उनको साफ दिखेगा कि इसके बाद दुर्गेश पार्ठक और रागो संकत दिखरा है और शायद यहीं बजा है कि आम आदमी पार्टी का पूरा अभियान अब जेल में जो केजरिवाल है उसको वोट से जो आप दो करें पूरी पार्टी जेल में जाने को है यह यह आशंका जताई जा रहे है हर्श्वर्दंत्र पार्टी की तरफ से अनुराग जी बी सेकिंड देखे देखे हर्श्वर्दं जी पत्रकार है पत्रकार की जिम्मेदारी होती है ठीक है वो हाई कोड की बात बता रहे है अच्छी बात है लेकिन आप बार बार पूछ रहा हूँ बीजेपी के बारे में दो शवत बोल दोगी वही 25 नेता के साब कैसे हो जी बात स्रक नियाले में नियाय मिलेगा नियाय तो मिलना है यह मांके चरिए लिए मिलेगा निजे पुरा विश्वास है इस देश के अंदर में नियाय पालका और समिधान बचा सिर्फ दो लाइने जिनके उपर भरष्टाचार के मामले थे वो भारती जनता पार्टी में आ गये मेरी नजर में वो आज भी भरष्टाचारी है नमबर एक नमबर दो ये प्रफुल पटेल के मामले में मामला दरजी ही सर्वोट चिन्याले के हस्तक्षेप से हुआ था सर्वोट चिन्याले को CBI ने रिपोर्ट overboard है मैं नेशनल टेली विजन चैनल पर कहरा हूं सर्वोट चिन्याले को रिपोर्ट खारीज करनी चाहिए और नए सिर पर सलाखों के पीछे होना चाहिए इसमें कोई दोराए नहीं होनी जाए इसमें कोई इफ़ेंमट होना ही नहीं जाए फिलाल दीजे अजाज़त कल होगी आपसे मुलाकात लेकिन 8 वजे देश नहीं जुकने देंगे मैं आपके सामने हो जाओंगी हाजर आप देखते रहे है नियूज 18 नियूज करते हुए हाई कोट में याचिका लगाई थी और इस याचिका में अर्विन केजिवाल की गिरफतारी को अवैद बताये गया था हाई कोट में जैसे ही केजिवाल की आचिका को खारिश किया उसके बाद ये साफ हो गया कि अब कम से कम 15 अपरेल तक केजिवाल को तिहार में ही रहना पड़ेगा हारा कि सूत्मों के मताबिक केजिवाल इस हाई कोट के फैस्टे को कल ही सुपरीन कोट में चुनौती दे सकते हैं लेकिन हाई कोट के जटके के बाद बीजे पीने केजिवाल पर निशाना साधा है सुनिए माननी उच्चे नियायले ने श्रीकेजरिवाल के संदर्ब में जो निर्णे दिया है उससे तथ्यों के कथोर धरातल पर आमाद्मी पार्टी का अहंकार चकना चूर हो गया है स्वगोशित कट्टर इमानदार का किरदार धारदार तथ्यों के साथ पूरी तरह तार तार हो गया है इस समानने बात नहीं है देखे जिस प्रकार से उन्होंने जमानत के लिए नहीं ये बात हम ऐसे नहीं कह रहे है उन्होंने तो सीधे सीधे अपनी अभिरक्षा को ही यानि अपनी हिरासत को ही चुनावती दी थी अहंकार ये था कि मुझे छूट नहीं चाहिए मुझे दूसरे को गलस साबित करना इसलिए मैंने कहा कि वो अहंकार चूर चूर हो गया है क्योंकि मानी न्यायले ने जो अभी मीडिया में प्राप्त सूचना उसके अनुसार यह बिंदुसपष्ट का है कोट क्लारिफाइज देट पेटीशन इस फूर डिसाइडिंग दा अरेस्ट इस इल्लीगल क्योंकि उन्होंने तो सीधे यह कहा था कि आरेस्टी ही इल्लीगल है यानि वो जमानत मांगी नहीं रहे थे और इतनी बड़े अहंकार के साथ वो आगे बढ़ने का प्रयास कर रहे थे और इन सारे सवालों का जवाब देने के लिए कि बताईए कोट ने जो कहा वो सच है माहौल जो बनाया जा रहा वो सच है हमारे साथ खास महमान शामल हो गए है सबसे पहले आपको स्क्रीन पर मैं मुलाकात करवा देना चाहती हूँ अनुराग भदोरिया जो के हमारे साथ समाजवादी पार्टी के राश्य उप्रवक्ता जुड़ चुके है केके शर्वा साब अपसे कुछी देर में भारतियर जनता पार्टी के राश्य उप्रवक्ता जुड़ने वाले हैं हमारे साथ इस वक्त रवी जी आपको दिखाई दे रहा हैं जो के राजनितिक विशलेशक हैं और इनफाक्ट जब आमात्मी बनी थी आमात्मी पार्टी का गठन हुआ था वो गठन करने वाले फाउंडिंग मेंबर्स में से एक नाम आप रवी जी का ले सकते हैं हमारे साथ हर्श्वद्न ट्रिपाटी जी भी जूड़ चुके आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है रवी जी शुर्वात आपसे कर रही हूं कोट क्या कह रहा है जो बाते कही जा रही है वो मजाक नहीं है आप जितना माहौल बना लीजिए कोट की टिपड़ी ये बताती है कि दा एड्लाइन मैनेजमेंट के लिए बहुत अच्छा है क्योंकि जो बाते इसमें कही गई है वो जो भाजपा का एजेंडा है कमसे कम उसको पूरी तरह से कंफर्म करती है जैसा मैं आपको इस जज्जमेंट के बारे में भी बता दू कि इस जज्जमेंट की मुझे तो कम से कम पूरी अपेक्षा थी कि इस तरह की बाते इसमें कही जाएगी और अर्विल केजरिवाल ने कोई बेल तो मांगी नहीं थी उन्होंने जो कहा था कि मेरा ये रिमांड इनलीगल है और उसके वक्ष में उन्होंने त्यत्तमी रखे थे अब हम कोर्ट का सम्मान करते हैं पर मा मैं कोर्ट पर कोई टिपड़ी नहीं कर रहा हूं रूबिका जी बेरा ये कहना है कि ये जो बाते कही गई है वो हेड्लाइन मैनेजमेंट के लिए ठीक हैं अब एक बात मुझे बदा हुए जस्ताइबा ने कहा कि जो अप्रूवर का कानून है वो सो साल पुराना है भाज साफ और आज बनता है अब घृत्वाटा को आज ये बात नहीं मानी है उन्होंने का ये आप कर सकते वो ना भावनाव से चलता है राजनीती से चलता है इसी बात का जिक्राज किया है के के शर्वा जी आप अभी जुड़े नहीं थी उससे पहले रभी जी ने कहा कि यह जो असल ब्रश्टा चारी है वो तो आप लोगों के लिए कैमपेंड कर रहे हैं कोड की टिपणी ईनको पता दी कि आने वाली है और कि दिखें यह तो जूठो की पार्ठी है और अज तो विल्कूल स्पस्त हो गया कि यह भुटाले बाज जूठों की पार्टी है और इनको इतिहास ही रहा है केजरी वाल का क्या इतिहास ही केज़री वाल का इतियाज ही रहा है, कि मैं कभी पाटी नहीं बनाओगा, बच्चों की कसम खा की कहता है, किसी कभी कावेस्तों से हाथ नहीं मिलांगा, उनके साथ समझग सांजोता कर लिया, बंगला नहीं लोंगा, Quin tea नहीं लोंगा, मैं और देखे बड़े-बड़े स इसमाहल बना लिए यह हमेशा से निरंतर जनता को जूट बोलना और वही कामाज भी कर रहे हैं यही अभी कहते थे कि न्याले का अगरे किसी पर आरोप लग जाए तो इस्थिपा देना चाहिए यहां न्याले जो है प्राइमा फेसी यह कह रही है कि आपकी गिरिपतारी सही ह आप एक तरह के आरोपी दोसी सावित हो रहे हैं इसके बावजुद आप देखे कोई नेतिकता नहीं और उस पर भी इनके जो है प्रवत्ता बैट के उनेता बैट के जो है जूट बोलते हैं और इतनी बड़ी-बड़ी बाते के न्याले ने क्या नहीं आज इस पस्ट किया सबसे बड़ी बात न्याले ने कहा कि इनों ने जो अपनी गिरफतारी को गलत बता रहे थे यह गिरफतारी बिल्कुल गलत नहीं है क्लियर रहेंगा साब सब्सब्सक्राइब कहा कि गुवाज के चुनाओं में मनी ट्रेल दिख रहा है लेकिन वह अब अब देर पहले सौर कि इस पर तो इडी नहीं सपस्टता की हुई है इडी ने कहा है क्योंकि वह पैसा जो है खर्च कर दिया गया है चुनाओं में और उस गवाह ने उहां पर जाकर कोट में बयान दिया है जाकर कर रहे हैं यह कौन सी आप यहां पर अफवा उडा रहे हैं पैसा पर जाकर हो गया यह इंटरनेट से गया एंटिस से गया आटी जी एस से गया आएम पिएस से गया काय से गया कहा गया अरे वह इलेक्शन एक्पेंटिश के हावाला से क्या है तो अब वह अच्छा कान हो रहा है उसके अंदर यह आप घर में बैट करके कितने भी बना लीजिए किसी और ने नहीं कहा है सुनिये पहले रवी जी मेरी बात सुनिये रवी जी मेरी बात सुनिये कोट ने क्या का मैं शब्दुशा पढ़के सुना रही हूं D के तठ्यों के मुताबगे मांटो क्या का मतलब क्या होता है अनुरा को बताएंगे तो खोट को बताएंगे ना कोट ने जो एडी ने कहा वो कोट ने शब्दशा उसमें लिग दिया अरे किसे लिग दिया कोट का कोई सूजबूज है के नहीं है कल तक तो बड़े खुश हो रहे थे कि आप देखिए जहां वो सिंग साब कर दिया गया है हमारी जीत हुए और आज कोट जब आपको सुना रहा है और यह साफ तोर पर कह रहा है कि एडी के तत्यों के मुताबिक केड्रिवाल इस घोटाले की साज़श में शामिल है आप कह र आप इस ऑब्जवेशन को क्यों साइड लाइन कर रहे हैं क्या वजा है अंदे क्यों बन रहे हैं चोटा मुटा है क्या चोटा मुटा अनुराग बदोरिया जी की बारी है अनुराग जी देखे देखे सवाल तो तब उठता है जब अगर पत्रकार की रिपोर्ट के अनुसार एक समाचार पेपर की रिपोर्ट के अनुसार देखा जाए तो 25 नेता ऐसे हैं जिनको भारती जनता पार्टी अपोजिशन लीडर है जिनको भारती जनता पार्टी ने अपने साथ लि पूरा लिस्ट है तो मैं जानना चाहता हूं भष्टाचार के खिलाप इतनी तेज आबाज भारती जनता पार्टी के तो न पचीस नेताओं में तेज नेताओं के केसिस में विराम क्यों लग गया ये भी तो जाननी की जरूरत है आखिर ऐसा कौन सा फर्मूला भारती जनता पार्टी के पास है ये भी तो ज्यनता पार्टी जनको आप कहते थे नहीं नहीं नklich जो सेहनिक है हमारे उनकी विद्वाओं की मतान को लगा तो लगाते ये 1 गोटालाई आप आरोप लगाते हैं आपने उनको आधर्स मंत्रियां एंपी बना दिया राजस्वा से यह कौन सा फर्मुला यह फर्मुला भी जनता जानना चाहती है जिस पर सुमें दू अधिकारी पर आप आरोप लगा रहे तो उसके बाद आपने उसको अपना लीडर अपोजीशन ब आपकेरम रस्ताचारी नेत्याओं को इन्होंने अपने पार्टी में शामिल कर दिया और उसके बाद उनके उपर चल रहे केसिस को रोग दिया समझ में आ गया ना सर आदे संटेज में ही समझ में आ गया के कि शर्मा जी चवाब दीजिए आए आपके आप बचा रही हैं सम अगराराश के अगराश के अगराश के अगराश के अदो कुछ बोल यह पाएंगे अपने आपने शिंदे गुरु पना है वही तो मैं पूछ रही हूं कौन सा फार्मूला है के के शर्मा जी जवाब दीजे ना अगराश के देखे रुबिका जी यह जो है आज भदोरिया जी इस बात का जबाब तो दे नहीं पा रहे हैं कि जो न्याले ने आज ने दिया है जो न्याले का निर्णे ने उस्पे इन किया रहा है मैं कहा रहा हूं कि नीजियों के साथ आगए यह पूरी बाठी आप हो दिया यह जाना कर दिया ने किसी पर शवाब पूछ रही हूं आप जाहीं नमिक रूख जाईगी ना visto ah मपनें किस पर क्यों आपकी बोलती बनां आपके बीधिया का मया है आपको पर आई है अर्विंग के जिवाल पर आई है अरे सुन तो लिजे आप अरे आप चिला रही हैं सुनना नहीं चाहिए लोग मानते हैं यह का आपका निक्षा भी करते हैं पर विश्वास है उच्छ नियाल आई से इनको जस्टिस मिल जाएगा दिल्ली हाई कोट की ठिपड़ी पर पर हम कुछ नहीं बोलेंगे के किशन माजी मैं देखें रुपिका जी यह कहना चाहता हूं उसका भी जबाब देता हूं यही आज से चार मेना पहले यह ठारा पार्टियां मिलके सुप्रीम कोट गई थी और यह सारे मामने लेके गए थे और एडी और सीबियाई को गलट ठेराने की कोशिस किया था अनुराज जी रुपिये पूरे दिन भर सुनवाई किया सारे मामनों का चाहट लोग लेके रहे थे शुप्रीम कोट पूरी तहां से खारिज करते हुए कहा कि इसमें एडी और सीबियाई को हम किसी कीमत में नहीं रोकेंगे उनकी कारवाई को और कोई गलती एडी और सीब कार नहीं मिलेगा कि आप इदी ब्रस्टाचार भी करें आपकी जाच नहीं तो यह तो मैं सुप्रीम कोट कोट कर रहा हूं लेकिन आज यह क्यों नहीं बोल पाईंगे इसका करण है क्योंकि यह सारे ब्रस्टाचारी राम लीला मायदान पे कड़े थे अभी एक सब्ता पह करके हैं कि कि आते हैं ब्रस्टाचारी आपके साथ मिल्ति घर पास नियुग जवान हमांग क्या जवाब दिया है सुप्रीम कोर्ट ने कर तो इसलिए मैं कुछ नहीं है कर है और यह मुंदार की फार्टी सब्सक्राइब करें तो सब कुछ नियाले से होगा तो यह प्रभुक सत्ता में किस लिए हैं तो यह कह देना सब नियाले सोगा फिर क्योंगा सब करेंगी हम कुछ नहीं करेंगी हैं तो आप कुछ भी कह सकते हैं पूरा देश आज देख रहा है कि कोड की तरफ से क्या कहा गया है मैं बार बार उसे रुपीट नहीं करूंगी आप लोग पतली गली से निकलने की कोशिश कर रहे हैं लेकिन वो आज नहीं हो पाएगा आप मुझे बताईए हाई कोर्ट से जो बड़ा जटका लगा है उस बड़े जटके पर आप बोलने से क्यों पत्रा रहे हैं आप क्यों पाप रहे हैं आप आप उस मोहाने पर खड़े हैं जहां पर विश्वास जीता हैं मत कीजिए मजाग आपको बहुत नहींगा पड़ेगा आपके देश की जनता को मजाग बना के रखा हुआ हैं यह बेस तरीका है कि आप आरोप लगा भाग जाओ हाई कोट ने जो टिपपणी के सर यह यह महस टिपणी सोचके और कहकर मुझे आगे बढ़ जाना चाहिए यह किसी को भी प्रुबिका जी मुझे लगता है कि जो नियायले ने कहा उसी से मुझे शुरू करना चाहिए नियायले ने कहा कि राजनीती से नियाय नहीं होता है अदालतें नहीं चलती हैं कानून राजनीती से प्रभावित नहीं होता है अगर यह नियायले को कहना पड़ा है तो इसका सीधा सा मतलब है कि पिछले कुछ दिनों से विपक्षी पार्टियों ने जिस तरह से रामलीला मैदान में एक रश्टाचार के आरोपी के पक्ष में खड़े होकर और वहां से संदेश देने की कोशिश की कि दरसल जो भी एजंसियां कर रही है और उजो नियायले में ले जा रही है उसके बावजूर पॉलिटिकली मोटिवेटेड एजंडा उनके खिलाफ चलाए जा रहा है वो पुरी तरह से धौस्त हुगा नंबर है नंबर दो ये जिस तरह से नि अनुराग भदोरिया तो लेकर जाएंगे नहीं एडी लेकर जाती है जाँच एजंसी का काम ही ही है उन प्रमाडों के आधार पर आर्विंड केजरिवाल सीधे सीधे इसमें सनलिप्त पाए जा रहे है ये इतना बड़ा बयान है और इसको आम आदमी पार्टी के प्रवक् अनुराइन मैंनेजमेंट के लिए अपने फैसले सुनाता है मुझे लगता है कि आम तोर पर ऐसे निर्ड़ें उपर कोई कुछ बोलते नहीं है लेकिन अर्वीन जी तो लगाता है माफिया मांते रहे कुछ बोल का नहीं है ये नॉइडा के चैनलों के लिए अगर जोग र रहे हैं कि आगर आप की घाये तो सब बढ़िया और आपके खिलाफ कोई सुना दे तो आपको आपने सब की कोट्री बना दी है आपको लगता है कि आपके हिसाब से ल ऊचले रा आपको आज़न्डा दिखाई दे रहा है क्या मतलब नॉइडा के चैनल है इसके माने क्या है सर हाइड कोड की जट साहिबा जो है वो नॉइडा की किसी चैनल में काम करने वाली कंचारी दिख रही है आपको वो जो कह रही है कि ED के तथ ये बताते हैं कि अर्विंद आप मुझे इस पर बताईए आप मुझे इस पर बताईए ना उससे बड़ी अदालते बहुत अच्छी बात है लेकिन हाई कोड की तरफ से जो कहा गया है ED के तथ बताते हैं कि अर्विंद केड्रिवाल की इसमें सनलिप्तता है इसके क्या माने होते हैं जूट है ये बेबुनियाद बात है तक तथ सही नहीं है ED के तत्य गलत है, ED के तत्य गलत है, NOIDA के चैनल गलत है, TIPPANी गलत है, Gिरफतारी गलत है, जैना सर, बेल नहीं मिली गलत है, सब गलत है, हम बचारे पासूम हम ही सच्चे हैं तक कहा है, आपका ये विक्टिम कार्च्ट है, अब तक तक कब तक हैं आपने देश को चन्ता को बेवकूफ समझ गलत है, क्या इस देश में चुनाव के लेके ना सिर्फ देश चाहब चुनाव के बाहर आपकि भारत को ठाशा अरह है है ना, ED को आपको खुक्रा बता देना है, CDR को आपको बख्वास बता देना है, आपको मीडिया के उपर भी किसी तरीके से, आक्षिप लगाने से, अपने आपको रोकना नहीं है, सब बर्बाद है, सब खराब है, अर्विन केड्रीवाल जिन्दाबाद है, है ना, केके शब अस्ट्रेलिया, उनके गुनगान गाते रही है, यहाँ पर जय हिंद हो रहा है, केके शर्मा जी, देखे, यह इनकी मानसिक्ता को रुपिका जी समझना पुरेगा, इनको भारत के नयले पर भरोसा नहीं है, लेकिन अमेरिका का एक ब्यान पर भरोसा है, इनको भारत के बड का एक पेपर, एक मैगजीन का रिपोर्टा ने दी कुछ लिख देगा, तो उस पर इनको भरोसा है, तो यह तो इनकी मानसिक्ता है, इनके आप समझ सकते हैं, भारत की देशों में लोग की उपो अच्छा कर रहे है, यह वो चोर है, यह वो चोर है घुटाने बाज में, जो भारत को दीमत की तरह खोगला कर रहे है, और मोदी जी की चिनोती है, कि आप को चोर है आपने की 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 आपने जंता के सामने भी खड़े और कुछी में नों प्राइब दे पाए है यह जो है जिंडा पर करने चाहिए यह सवाल पूछ रहे हैं यह सवाल तो मैं रभी जी से पूछ लूगा अनुराग बदोरिया जो सवाल पूछ रहे हैं शर्मा जी उसका जवाब क्यों नहीं दे रहे है अनुराग बदोरिया कुछ पूछ रहे हैं आपसे जवाब चाहिए आपको पूछिए रूबिका जी मैं उनसे पूछ आप चाहिए आप मुज़ा बताइए अच्छा बताएए जवाब दे सकते हैं और बदोरिया आपके आपकी नहीं पर दोनों के एक सेंटेंस को मैं तब नहीं सुन पा रही हूं तो जनता खत्व भूली जाएए आप अपराधी है आप शर्मा जी रुख जाए अनुनाग बदोर्या की जवाब देदू तो मंत्री बनाएं खा गयते आप हजारा क्रोड़ों के घोटा लगी बात कर रहे थे उसी सदने के अंदर खड़े हो के वही डिप्टी सी है अपर वापस वही काम कर रहे हैं वापस वही काम कर रहे हैं पाक साब कैसे हो जा रहे हैं बस आप अरे रिपीट टेलिकास रुख जाएगे ना मैं कहा रही हूँ उस सवाल का जवाब मैं लेने की हूँ जोगे रिपीट करना पड़ेगा हाँ बार-बार कीजिए लेकिन रुख भी तो जाएगे ना रिपीट करने के बार आपकी तिप तो रुखती नहीं रुख जाएगे ना वही सवाल मैं पूछूँगी अब रुख जाएगे रिपीट करते रहेगा ठीक है और उसका जवाब लेने के लिए मैं आपका भी पूरा साथ देती रहूंगे समझ के आप बिपनас समाल पूछ पूछते रहे हैं मैं आपका साथ मैं अज हबस्टिके साथ हैं के बिजा करते नहीं सब्छाएँ हैं सत्चिय आपर स्ठी करोल आहे हैं सत्प We that are तो भुष्वास बाला है। कि अत político कि मुटा ऐस घोटेए टाले की साजिश में शामिल है अ मैं पूरी बात हो जाए कोट पर विश्वास है पुरी बात हो जाए कई बार सर्वोच नियाले से समां सर्वोच सुन लिजे कई बार सर्वोच नियाले मेरे भी आप जब यही थे जाएगा अगर आधेस दूसरे आ Lesson तो फिर आप क्या करेंगे पिर में सबस्क्राइब आपको ने वह जा रहा है तो आप से तरफ से जो कहा जा रहा है अरवन केदर को लेकर इदार उधर क्यों जा रहे हैं मैं तो आप से कह रहा हूँ रूबिका जी रूबिका जी हम तो मान रहे हैं लेकिन बीजेपी क्यों नहीं मान रहे हैं पचीस नेताओं को शामिल किया जिन पर फश्टाचार कारोप लगाती थी है वो पाक साथ होगे अब उसका जब जवाब दे तो आप सुगे ना वेरी पता ही नी क्या जबाते हैं अब आप बदाए अजीत पवार की जो है समाप्त किया यह बताए जो है तो है उससे चलेगा अब जब इनके आजीत पवार थे अब भरस थे और नहीं थे वो भी इस पस्ट करें आजे यह बताए इस बात को मैं इसने कह रहे हूँ कि जो है जुदा पर सेफ़िस्टन क्रियक करना है तो आप पर शेफ़िसं क्रेक करें, आज मुझे इस बात की खुसी है कि हम अमराग बदोरिया ने यह माना कि केजरी वाग भस थाचारी है न ने कह रहा है सब्सक्राइब पर पहुंचा उसे पहले वरिश पत्रकार भी हमारे साथ मौझूद है त्रपाथी जी आज की तारीक में सवाल ये होगा कि कोट ने जो बात कही है वो तो पर पर रहे हैं और यह बता रहे हैं कि इनको टॉर्चर किया गया फिर इन्होंने अपने बयान जो है वह बदल दिये या उस बयान में अरविंध केजिवाल को इंक्लूड कर दिया और इसलिए अरविंध केजिवाल सराको के पीछे है तुपिका जी देखिए पहली टिपड़ी मरे धुरी जगई चुकि रवी जी बीच में पूत पड़े अब रवी श्रिवास्तो अब शेक मनु सिंग भी और देश के बड़े वकीलों से ज्यादा जानकार हो गए हैं इनको वकील बनाना चाहिए अर्विन केजरिवाल जी को पाइद बचा पाएं पार्टी को परेशान होते हैं रविश्वा तो इतनी अब अधरता ठीक नहीं है एक बात मैं भी बोलूँ बीच में देश्की बात यह विक्तमंत्री ओं कैमरा कहती है कि हम सारे ब्रश्टों को अप्ती पार्टी ने चाहिए ने करने के तयार हैं यह करने की कोशिश कर रहे हैं सुकून से सुनिये ना आपने बड़े बड़े आरोप लगा है सुकून से सुना गया आप इसको सुन लीजे आप हर्श्वर्दर रुविक्ता जी इसका सीधा सा मतलब हुआ और चुकि मैं जानता हूँ अनुराग भदोरिया भी बहुत तैयारी से आते हैं रविश्व्यास्तों भी अपने तहीं कितरा भी भरष्टा चार का आरोप लग इस पार्टी के सारे प्रोपगेंडा की प्राणवायू निकल गई और आज जो नियायले ने बताया है इसके बाद तो आम आदमी पार्टी के कारकरता जो बेचारे केंडल लाइट और थाली ताली कर रहे तो उनमें अब वो साहस भी नहीं बचेगा जो लोग ये कह रहे थ इनों के लिए आम आदमी पार्टी के लिए बहुत गंभीर संकत दिखरा है और शायद यही वजा है कि आम आदमी पार्टी का पूरा अभियान अब जेल में जो केजरीवाल है उसको वोट से जाब दुकरें पूरी पार्टी जेल में जाने को है यह यह आशंका जताई जा रही हर्षबरदन तरपार्टी की तरफ से अनुराग जी 20 सेकंड देखे देखे हर्षबरदन जी पत्रकार है पत्रकार की जिम्मेदारी होती है ठीक है वह हाई कोड की बात बता रहे अच्छी बात है लेकिन आप बार बार पूछ रहा हूं बीजेपी के बारे में दो शव कर दो लाइने जिनके उपर भरश्टाचार के मामले थे वह भारती जनता पार्टी में आ गये मेरी नजर में आज भी भरश्टाचारी है नमबर एक नमबर दो ये प्रफुल पतेल के मामले में मामला दरजी ही सर्वोच चिनियाले के हस्तक्षेप से हुआ था चाहे वो शर्मा जी के पार्टी के हो भदोरिया जी के पार्टी के हो या आम आदमी पार्टी के हो जो ब्रश्टाचारी हैं उनको किसी भी खीमत पर सलाखों के पीछे होना चाहिए इसमें कोई दोराय नहीं होनी चाहिए इसमें कोई इफिन मठ होना ही नहीं चाहिए फिलाल अर्वन केजरीवाल की घिरफटारी को अवैर बताये गया था हाय कोट मेть जैसे ही केजरीवाल की आचिका को खारिश किया। उसके बाद ये साफ हो गया कि आप कम से कम 15 अपरेल तक केजरीवाल को तेहार में ही रहना पड़ेगा। कि सूत्रों के मताबिक केजरिवाल इस हाई कोट के फैस्टे को कल ही सुप्रीन कोट पर चुनाती दे सकते हैं लेकिन हाई कोट के जटके के बाद बीजे पीने केजरिवाल पर निशाना साधा है सुनिए मानिये उच्चे नियायले ने श्री केजरिवाल के संदर्ब में जो निर्णे दिया है उससे तथ्यों के कठोर धरातल पर आमादमी पार्टी का अहंकार चकना चूर हो गया है स्वगोशित कटर इमानदार का किरदार धारदार तथ्यों के साथ पूरी तरह तार तार हो गया है इस हमानने बात नहीं है देखे जिस प्रकार से उन्होंने जमानत के लिए नहीं ये बात हम ऐसे नहीं कह रहे है उन्होंने तो सीधे सीधे अपनी अभिरक्षा को ही यानि अपनी हिरासत को ही चुनावती दी थी अहंकार ये था कि मुझे छूट नहीं चाहिए मुझे दूसरे को गलस साबित करना इसलिए मैंने कहा कि वो अहंकार चूर चूर हो गया है क्योंकि मानी न्यायले ने जो अभी मीडिया में प्राप्त सूचना उसके अनुसार यह बिंदुसपष्ट का आए कोर्ट क्लारिफाइज देट देट पेटीशन इस फूर डिसाइडिंग अरेस्ट इस इल्लीगल क्योंकि उन्होंने तो सीधे यह कहाता कि अरेस्ट ही इल्लीगल है यानि वो जमानत मांगी नहीं रहे थे और इतनी बड़े अहंकार के साथ वो आगे बढ़ने का प्रयास कर रहे थे और इन सारे सवालों का जवाब देने के लिए कि बताईए कोर्ट ने जो कहा वो सच है, माहौल जो बनाया जा रहा वो सच है हमारे साथ खास महमान शामल हो गए है सबसे पहले आपको स्क्रीन पर मैं मुलाखात करवा देना चाहती है अनुराग भदोरिया जो के हमारे साथ समाजवादी पार्टी के राश्य उप्रवक्ता जुड़ चुके है में से एक नाम आप रभी जी का ले सकते हैं हमारे साथ वरिश पत्रकार हर्श्वधन ट्रिपाटी जी भी जूड़ चुके है आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है रभी जी शुरुवाद आप से कर रही हूँ कोट क्या कह रहा है जो बाते कही जा रही है वो मजाक नहीं है आप जितना माहौल बना लीजिए कोट की टिपड़ी ये बताती है कि दाल में कुछ काला है इनफेक्ट डाल पूरी काली है ने ने रुबिका जी नमस्कार पहली बात तो ये कि जो आज हाई कोट का जो भी ये निरिने है और है ये आपके लिए हेडलाइन मैनेजमेंट के लिए बहुत अच्छा है क्योंकि जो बाते इसमें कही गई है वो जो भाजपा का एजेंडा है कमसे कम उसको पूरी तरह से कनफर्म करती है जैसा मैं आपको इस जज्जमेंट के बारे में भी बता दू कि इस जज्जमेंट की मुझे तो कम से कम पूरी अपेक्षा थी कि इस तरह की बाते इसमें कही जाएगी और अर्विल केजरिवाल ने कोई बेल तो मांगी नहीं थी उन्होंने तो कहा था कि मेरा ये रिमांड इनलीगल है और उसके वक्ष में उन्होंने तयत्तमी रखे थे अब हम कोट का संबान करते हैं पर मान ये जजसाहिवा ने जो जो बाते उसके लिखी जाएगी और आपको कैसे कह सकते किस बिना पर कह सकते हेडलाइन मैनेजमेंट के लिए तो ये ठीक है कोट ने हेडलाइन बनाने के लिए ये टिपड़ी की है मैं कोट पर कोई टिपड़ी नहीं कर रहा हूं रूबिका जी ये जो बाते कही गई है वो हेडलाइन मैनेजमेंट के लिए ठीक है अब एक बात मुझे बदा अच्छाब के राजितिक काड़ों सके रहे है प्रचार कर रहे हैं लेकिन कोट ने जो कहा है उससे आप क्यों बच रहे हैं कोट जो डिपणी करता है उससे तो आप इधर-उदर नहीं कर सकते हो ना भावनाव से चलता है ना राजनीती से चलता है इसी बात का जिकराज किया है केके शर्वा जी आप अभी जुड़े नहीं थी उससे पहले रवी जी ने कहा कि ये जो असल ब्रश्टा चारी है वो तो आप लोगों के लिए कैमपेंड कर रहे हैं कोट की टिपणी तो इनको पता थी क्या आने वाली है कि ये तो जूठों की पार्टी है रुबिकाजी और आज तो बिल्कुल इस्पस्थ हो गया कि ये घोटाले बाज जूठों की पार्टी है और इनका तो इतिहास ही रहा है केजरी वाल का क्या इतिहास रहा है केजरी वाल का इतिहास ही रहा है कि मैं कभी पार्टी नहीं बनाऊंगा पार्टी बना लिया बच्चों की कसम खाके कहता हूं किसी कभी कागरेसें उसे हाथ नहीं मिलांगा उनके साथ समझवता कर लिया बंगला नहीं लूँगा सिकूर्टी नहीं लूँगा मैं आप देखिये बड़े-बड़े सीसमहल बना लिये यह हमेशा से निरंतर जनता को जूट बोलना और वही कामाज भी कर रहे हैं यही अभी कहते थे कि न्याले का और ले किसी पर आरोप लग जाए तो इस्थिपा देना चाहिए यहां न्याले जो है प्राइमा फेसी है कह रही है कि आपकी गिरिपतारी सही है आप एक तरह के आरोपी दोसी सावित हो रहे हैं इसके बावजुद आप देखी कोई नेतिकता नहीं और उस पे भी इनके प्रावता बैट के और नेता बैट के जो है जूट बोलते हैं और इतनी बड़ी-बड़ी बात हैं न्याले ने क्या नहीं आज इस पस्ट किया सबसे बड़ी बात न्याले ने कहा कि इनों ने जो अपनी गिरत्तारी को गलत बता रहे थे ये गिरत्तारी बिल्कुल गलत नहीं है क्लियर रहेंगा साब सब्दों में कहा कि गुवाज के चुनाओं में मनी ट्रेल दिख रहा है लेकिन वो अब इस पस्टता से कहा अभी कुछ देर पहले सौरभ भार्द्वाज में प्रेस कॉन्फरेंस की कहा एक गुटी कौडी जो है वो अब तक हासल नहीं कर पाई है ना इडी ना सी बी आई हमार साथ यहां अनुराग बदोरिया भी है केके शल्माजी डेक में डेक में डेक में रभी जी कुछ कहना चारें लिए से पहले रभी जी 30 से के वो जवाब दीजें पूराग बदोरिया 30 से के आप क्या क्पोल कल्पित बाते कर रहे हैं ये कौन सी आप यहां पर अफ़वा उडा रहे हैं अरे बज्या कौन दे गया पैसा प्रेक में आए गया अरे आप घर में बैट करके कितने भी बना लीजिए रभी जी प्लीज चोट उपर खसीना की कैसे हो सकती है एडी के तक्षियों के मताबिक केज्रीवाल इस गोटाले की साजश में शामिल है ये किसी और ने नहीं कहा है उलब और आप गया कत्षियों के मताबिक के द्रडीवाल इस गोटाले की साजश में शामिल है ये ये तो ट्राइल जब सबूत सामने आएंगे तो पचा चलेगा कि के मतलब क्या होता है अरे तो आपको क्यों बताएंगे वह तो खोट को बताएंगे ना इस घोटाले की साज़िश में सामिल है यह लाइन की लिखने की जरूति आपको कर दिया कर देखिए जहां को जो है आज को आपको सुना रहा है और यह साफ तो पर कहना है के तत्यों के मुताबिक केड्रिवाल इस घोटाले की साज़िश में शामिल है आप कह रहें कोट ने लिख दिया अनुराग बदोरिया जी बताइए आप भी यहीं मानते हैं यह नवी जी रुख जाईए आप इस अब्जवेशन को क्यों साइड लाइन कर रहे हैं क्या वजा ह अनुराग बदोरिया जी की बारी है अनुराग जी देखे देखे सवाल तो तब उठता है जब एक अगर पत्रकार की रिपोर्ट के अनुसार एक समाचार पेपर की रिपोर्ट के अनुसार देखा जाए तो 25 नेता ऐसे हैं जिनको भारती जनता पार्टी अपोजिशन हैं जिनको भारती जनता पार्टी ने अपने साथ लिया और तेज पे केसों पे बिराम लग गया तेज पचीस नेता थे ना जिनका नाम भी दिया गया था बाका था चाहें जीर पवार जी रहे हो चाहें नरा राने जी रहे हो पूरा लिस्ट है तो मैं जानना चाहता हूं पर्ट जो आपने । तो लगाते थे उसके बाद घुटाले आरूप लगाते लगाते हैं आपने उनको आदर्स मंत्री आए बना दिया राजस्वा से यह कौन सा फर्मूला यह फर्मुला बी जनता जानना चाती है और जनता यह फर्मूब्या नहीं कहते थे शिक्षणा को एक बाप गया थिश्य का नहीं का परता आप पो आ अप अब बढ़े तो बीज़े आरे आप मैं सब्ना पर आप नहीं में केया कर दिया और उसके बाद उनके ऊपर चल रहे केसिस को रोग दिया समझ में आ गया आपके आप बचा रही हैं समझ में ना समझ बर रही हैं आपने सिंदे गुरु बना है वही तो मैं पूछ रही हूं कौन सा फॉर्मूला है केके शर्मा जी जवाब दीजे ना कि देखे रुबिका जी यह जो है आज भदुरिया जी इस बात का जबाद तो दे नहीं पा रहे हैं कि जो न्याले ने आज ने दिया है जो न्याले का निर्णे ने उसके इनकी आरहा है जो ने आपके साथ आ गए यह बंदुरिया जाना चाहता हुए जो ने ताहर के सारे व्रस्ट नेताओं को जॉइं कर दिया जॉइं करवा दिया और उसके बाद उनके उपर केस रोग दिये यही सवाल है ना इसी पर जवाब पूछ रही हूं अब रुख जाईगी ना यह समय सवाल पूछल आपने आपसे हाई कोट पर क्यों आपकी बोलती बन रह decline मैं आपची में एक हाई कोट की टिपदई पर क्यों नहीं बोल पारहे हैं पहले हई कोई बंद हो रह Sisters लिए liek direct पर आई है अर्वित के जिवाल पर आई है अरे सुन तो लीजे आप अरे आप चिला रही हैं सुनना नहीं चाहिए नहीं रहे हैं नहीं देश समय बारबार कर रहे हैं यह कुछ नहीं बहुत है यही आज से चार मेहना पहले यह थारा पार्टियां मिलके सुप्रीमी बहुत है कोड गई थी और यह सारे मामले लेके गए थे और एडी और सीवी आई को गलट ठेराने की कोशिश किया था अनुराज जिरुक पूरे दिन भर सुनवाई किया सारे मामलों का चार्टे लोग लेके गए शुप्रीम कोड़ पूरी तहां से खारिज करते हुए कहा कि इसमें कोड़ी और सीवी आई को हम किसी कीमत में नहीं रोकेंगे उनकी कारवाई को और कोई गलती और सीवी आई की नहीं है और आपको विशे साधिकार नहीं मिलेगा कि आप एदी बरस्टाचार भी करें आपकी जाच नहीं तो यह तो मैं सुप्रीम कोड़ कर रहा हूं लेकिन आज यह क्यों नहीं बोल पाएंगे इसका करण है क्योंकि यह सारे ब्रस्टाचारी राम लीला मैदान पे कड़े थे अभी एक सब्ता पहले और इसी केजिरी ब्रस्ट केजिवाल का बचाव करने के लिए ब्रस्टाचारियों के सदक्शन में कड़े थे सब्सक्राइब करते हैं आपके साथ आते ही वह बिल्कुल पीस वाली मुद्रा में चले जाते हैं वो जवाब नहीं है उनके पास में जवाब नहीं है मैं जवाब मांग रहा हूं इदर बाग रहे सब्सक्राइब करें जवाब नहीं है ना सब्सक्राइब कर दो कोई काम नहीं है तो सब कुछ नियालेस होगा तो यह प्रभूख सत्ता में किसले हैं तो यह कह देना सब्सक्राइब करेंगी हम कुछ नहीं करेंगी आप लोग पतली गली से निकलने की कोशिश कर रहे हैं लेकिन वो आज नहीं हो पाएगा वो नहीं हो पाएगा यह नौटंकी करने से कुछ नहीं होगा सर नौटंकी करने से आपको कुछ आपको जनता देख रही है आप उस मोहाने पर खड़े हैं जहां पर विश्वास जीतना है मत कीजी यह मजाग आपको बहुत नहीं हो पड़ेगा आपने द्रिश की जनता को मजाग बनाके रखा हुआ है हाई कोट की टिपड़ी आज आपको मजाग लग रही है यह यह बेस तरीका है कि आप आरोप लगा और भाग जाओ हाई कोट ने जो टिपड़ी के सर यह यह महस टिपड़ी सोच के और कहकर मुझे आगे बढ़ जाना चाहिए यह किसी को भी रुबिका जी मुझे लगता है कि जो नियायले ने कहा उसी से मुझे शुरू करना चाहिए नियायले ने कहा कि राजनीती से नियाय नहीं होता है अदालतें नहीं चलती हैं कानून राजनीती से प्रभावित नहीं होता है अगर ये नियायले को कहना पड़ा है तो इसका सीधा सा मतलब है कि पिछले कुछ दिनों से विपक्षी पार्टियों ने जिस तरह से रामलीला मैदान में एक प्रष्टाचार के आरोपी के पक्ष में खड़े होकर और वहां से संदेश देने की कोशिश की कि दरसल जो भी नियायले ने कहा है नियायले की वर्डिंग से जो आपने भी पढ़के सुनाई शब्दशा वो कह रहे हैं कि भई जो कुछ हमारे पास प्रमाड है और जाहिर है अर्विन केजरिवाल सीधे सीधे इसमें सनलिप्त पाए जा रहे हैं ये इतना बड़ा बयान है और इसको आम आदमी पार्टी के प्रवक्तार अभी श्रिवास्तों कह रहे हैं कि हेडलाइन मेनेजमेंट है अदालत के आदेश को हेडलाइन मेनेजमेंट बता रहे हैं और क जा न्यायाले किसी headline management के लिए अपने फैसले सुनाता है, मुझे लगता है, कि चुकि आम तोर पर ऐसे निर्णे उपर कोई कुछ बोलते नहीं है, लेकिन अरवीन जी तो लगाता है, माफिया माँते रहें कुछ कोड का नहीं है, ये नौएडा के channel के लिए headline management है, क्या करें द line के लिए है, अगर आपके खिलाफ कोई सुना दे, तो आपको आपने सब की कोट्री बना दी है, आपको लगता है कि आपके हिसाब से चले तो बढ़िया रवी जी और आपके हिसाब से ना चले हाई कोड की, नहीं नहीं वो एजंडा आपका दिखाई दे रहा है, रवी जी आपको एजंडा दिखाई दे रहा है, क्या मतलब नॉइडा के चैनल है, इसके माने क्या है सर, हाई कोड की जग साहिवा जो है, वो नॉइडा की किसी चैनल में काम करने वाली कंचारी दिख रही है आपको, वो जो कह रही है, कि ED के तथ ये बताते है, कि अर्विन आप मुझे इस पर बताईए आप मुझे इस पर बताईए ना, उससे बड़ी अदालत है, बहुत अच्छी बात है, लेकिन हाई कोड की तरफ से जो कहा गया है, ED के तथ बताते हैं कि अर्विन केजरिवाल की इसमें सनलिप्तता है, इसके क्या माने होते है? अच्छा ठीक है, ED के तथ गलत है, लॉइडा के चैनल गलत है, टिपपनी गलत है, गिरफतारी गलत है, इसमें सब गलत है, हम बचारे मासूम हम ही सच्छे हैं, हम ही सही है, आपका ये विक्टिम कार्ट्स है, अब तक कब तक है? आपने देश के जन्ता को बेवकूफ समझ रखाया है, क्या? आपने देश के जन्ता को बेवकूफ समझ रहे हैं, यहां पर जय हिन हो रहा है, यहां पर निश्पक्स चुनाब नहीं हो रहा है। लेकिन अमेरिका का एक ब्यान पर भरोसा है, इनको भारत के बड़े उच्चे नैले से और सुप्रीम कोर्ट के निर्णाई पर भरोसा नहीं है, इनको एक विदेश का एक पेपर, एक मैगजीन का रिपोर्टर ने दी कुछ लिख देगा, तो उस पर इनको भरोसा है। तो ये तो इनकी मानसिक्ता है, इनके आप समझ सकते हैं। तो इनकी मानसिक्ता है, तो इनको एक मैगजीन का रिपोर्टर ने दी कुछ लिख देखें। शर्मा जी उसका जवाब क्यों नहीं दे रहे हैं। अनुराग बदोरिया कुछ पूछ रहे आपसे। अनुराग बदोरिया कुछ रहे हैं। अनुराग बदोरिया की बदोरिया कुछ रहे हैं। आप बताई जिनको आप कहते हैं। चक्की पीशिंग करके आपने मंत्री बनाईंग तो मंत्री बनाईंग खा गयते हैं। आप हजारों कोड़ों के घोटा लगी बात कर रहे थे। और उसी सदनी के अंदर ख़़ए हैं। आपके पार्टी तोड़ के आप नहीं पाटी करा के मंतिय पर ने वापस वही काम कर रहे हैं पाक साब कैसे हो जा रहे हैं जो नेता बिशेप्टी में आप अरे रुपीट टेले कास्ट रुप जाएगे ना मैं कहारी हूँ उस सवाल का जबाब मैं ले ले था हूँ करना पड़ेगा और उसका जवाब लेने के लिए मैं आपका भी पूरा साथ देती रहूंगे समझ गें नहीं करना आँ अगरे ऩोड़े आप प्रुटने नहीं बोला और तो सर्व किया बिस्वास है ना भी जब दिदे थोड़ी है कि 25 आदमें के बारे पूछा हो वांने में थे जानी दिन तो मुझे नेले पेशास है ने थे जबते हैं ने अगरे। एक वे शज तो हमें नियाले हम विश्वास है व भोगत ज़ुह कहें ऐडी के मताबिक के जीवाल इस घोटाले की साजिश में शामिये नियाले क्यानलेज नियाले पर विश्वास है देश के सम्मिधान और नियाले पे मुझे पूरा विश्वास है और आपके मुताबिक वो व्यक्तिगत और आज सयोज़त दोनों तोर पर शामिल थे तथ्यों के मुताबिक केज्रिवाल इस घोटाले की साज़िश में शामिल है अब पुरी बात हो जाए पुरी बात हो जाए कई बार सर्वोच नयाले से भी समा सर्वोच सुन लिजे कई बार सर्वोच नयाले में भी आप जब यही है सर्वोच समान करा है कर दो कि तरफ से जो कहा जा रहा है वह मार जाएगा तो आप से कह रहा हूं रूबिका जी हम तो मान रहे हैं लेकिन बीजेपी क्यों नहीं मान रहे हैं गे पचीस नेताओं को शामिल किया जिन पर फश्चार कारोप लगाती थी है वह पाथ साफ होगे जवाब देना 25 नेता गिना रहे हैं लोग को पता ही नी क्या जवाफ किया है यह बताएं जो है तो है उससे चलेगा जब इनके आजीद पवार थे और भरस्ट थे और नहीं थे वो भी इस पस्ट करें आजे यह बताएं इस बात को अजे बात की खुसी है कि अमराग बदोरिया नहीं यह माना कि केजरी वाग भस्टाचारी है ना ने कह रहा है कि आज की तारीक में सवाल यह होगा कि कोट ने जो बात कही है वो तो अमामिस दाफुल को जिक्रट रहे हैं और यह बता रहे हैं कि इनको टॉर्चर किया गया फिर 40 नंबने बदल दीए यह उस बयान मेयरे केज्रीवाल को इंक्लूब कर दिया और इसी लिए अज अलगे sold शेक मनु सिंग भी और देश के बड़े वकीलों से ज्यादा जानकार हो गए हैं इनको वकील बनाना चाहिए अर्विन केजरिवाल जी को सब को हटा कर इनको वकील बना देना चाहिए क्योंकि यही कुछ अब शायद बचा पाएं पाटी को परिशाद होते हैं रविश्वात तो इतनी अब अब अधरता ठीक नहीं है एक बात मैं भी बोल दूँ बीच में देश की बात यह विक्तमंत्रियों कैमरा कहती है कि हम सारे ब्रश्टों को अप्ती पार्टी में बिल्कुल साही करें है आप लोग डीरेल करने की कोशिश करें सुन ली रहे हैं सुकून से सुना गया अब इसको सुन लीजे आप रुबिका जी इसका सीधा सा मतलब हुआ और चुकि मैं जानता हूँ अनुवाग भदोरिया भी बहुत तयारी से आते हैं रविश व्यास्तों भी अपने तहीं कितरा भी भरष्टा चार कारोप लगा हो अरविण जी को बचाते हैं आज दोनों बचा नहीं पा रहे हैं इसका सीधा सा मतलब हुआ जो अरविण केजरीवाल जो उनकी पार्टी को संजय सिंग की जमानत से एक्स ऑक्सीजन मिली थी जन्जीवनी मिली थी मित प्राय होती पार्टी को वो सारा का सारा खतम हो गया इस पार्टी के सारे प्रोपगेंडा की प्राण वायू निकल गई और आज जो नियायाले ने बताया है इसके बाद तो आम आदमी पार्टी के कारकरता जो बचारे केंडल लाइट और थाली- ताली कर रहे तो उनमें अब वो साहस भी नहीं बचेगा जो लोग ये कह रहे थे अब उनको साब दिखेगा कि इसके बाद दुर्गेश पार्टक और रागव चड़्डा तक ये जान जा सकती है जिस तरह से इनके पीए विभवकुमार को बुलाये गया है और जिस तरह से एक के बार एक कडिया जुड़ती हुई दिख रही है उसमें आने वाले दिनों के लिए आम आद्मी पार्टी के लिए बहुत गंभीर संकत दिख रहा है और शायद यहीं बजा है कि आम आद्मी पार्टी का पूरा अभियान अब जेल में जो केजरीवाल है उसको वोट से जो आप दुकर है यहीं पूरी पार्टी जेल में जाने को है यह यह आशंका जताई जा रहे है तरफ से अनुराग जी 20 सेकंड देखे हर्श्वर्दन जी पत्रकार है पत्रकार की जिम्मेदारी होती है ठीक है वह हाई कोट की बात बता रहे अच्छी बात है लेकिन आप ब है तिर दो लाइने जिनके उपर भषटा चार के मामले थे वो भारती जनता पार्टी में आगए मेरी नजर में आज भी भ्रष्टा चारी है नंबर एक नंबर दो ये प्रफुल पटेल के मामले में मामला दरजी ही सर्वोच चिने आले के हस्तक्षेप से हुआ था सर्वोच चिने आले को सी बी आइने रिपोर्ट सोपी है मैं नेशनल टेलिवीजन चै के हूँ या आदमी पार्टी के हूँ जो ब्रष्टाचारी हैं उनको किसी भी प्रसलाखों के पीछे होना चाहिए इसमें कोई दो राए नहीं होनी चाहिए इसमें कोई हिफिन मत होना ही नहीं चाहिए फिलाल दीजे इजासत कल होगी आप से मुलाकात लेकिन आठ बज़े देश नहीं जुकने देंगे मैं आपके सामने हो जाओंगी हाजर आप देखते रहें ये न्यूज एटी निल्ट बीजेपी ने केजरिवाल पर निशाना साधा है सुनिये माननी उच्चे नियायले ने श्री केजरिवाल के संदर्ब में जो निर्णे दिया है उससे तथ्यों के कठोर धरातल पर आम आदमी पार्टी का अहंकार चकना चूर हो गया है स्वगोशित कटर इमानदार का किरदार धारदार तथ्यों के साथ पूरी तरह तार तार हो गया है इस हमानी बात नहीं है देखे जिस प्रकार से उन्होंने जमानत के लिए नहीं ये बात हम ऐसे नहीं कह रहे है उन्होंने तो सीधे सीधे अपनी अभिरक्षा को ही यानि अपनी हिरासत को ही चुनावती दी थी अहंकार ये था कि मुझे छूट नहीं चाहिए मुझे दूसरे को गलस साबित करना इसलिए मैंने कहा कि वो अहंकार चूर चूर हो गया है क्योंकि मानी न्यायले ने जो अभी मीडिया में प्राप्त सूचना उसके अनुसार यह बिंदुसपष्ट का आए कोट क्लारिफाइज देट पेटीशन इस फोर डिसाइडिंग दा अरेस्ट इस इलिगल क्योंकि उन्होंने तो सीधे यह कहा था कि आरेस्ट ही इलिगल है यानि वो जमानत मांगी नहीं रहे थे और इतनी बड़े अहंकार के साथ वो आगे बढ़ने का प्रयास कर रहे थे और इन सारे सवालों का जवाब देने के लिए कि बताईए कोट ने जो कहा वो सच है माहौल जो बनाया जारा वो सच है हमारे साथ खास मेहमान शामिल हो गए है सबसे पहले आपको स्क्रीन पर मैं मुलाकात करवा देना चाहती हूँ अनुराक भदोरिया जो के हमारे साथ समाजवादी पार्टी के राश्य उप्रवक्ता जुड़ चुके है केके शर्वा साब अपसे कुछी देर में भारतियर जनता पार्टी के राश्य उप्रवक्ता जुड़ने वाले हैं हमारे साथ इस वक्त रभी जी आपको दिखाई दे रहा हैं जो के राजनितिक विशलेशक हैं और इनफाक्ट जब आमात्मी बनी थी आमात्मी पार्टी का गठन हुआ था वो गठन करने वाले फाउंडिंग मेंबर्स में से एक नाम आप रभी जी का ले सकते हैं हमारे साथ हर्श्वद्न ट्रिपाटी जी भी जूट चुके आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है रभी जी शुर्वात आपसे कर रही हूं कोट क्या कह रहा है जो बाते कही जा रही है वो मजाक नहीं है आप जितना माहौल बना लीजिए कोट की टिपड़ी ये बताती है कि दाल म मैनेजमेंट के लिए बहुत अच्छा है क्योंकि जो बाते इसमें कही गई है वो जो भाजपा का एजेंडा है कमसे कम उसको पूरी तरह से कंफर्म करती है जैसा मैं आपको इस जज्जमेंट के बारे में भी बता दू कि इस जज्जमेंट की मुझे तो कमसे कम पूरी अप सबब् anticipation कि आपको कैसे पता था कि आ सय यह सारी बाते लिखी जाएंगे और आपको आप कैसे कह सकते किस बिना मैयिआ जो वह हैं लाइन मैनेजमेंट के लीए ठीक है अब एक बात मुझे बताएबा ने कहा कि जो अप्रूवर का कानून है वो सो साल पुराना है बिल्कुल ठीक यह आप राजितिक काड़ों से कह रहे हैं वकर सच्चा ही यह है कि मोदी जी का प्रचार कर रहे हैं लेकिन कोड जो कहा है उससे आप क्यों बज रहे हैं कोड जो टिपणी करता है उससे तो आप इधर उदर नहीं कर सकते वो ना भावनाव से चलता है राजनीती से चलता है इसी बात का जिक्राज किया है केके शर्वा जी आप अभी जुड़े नहीं थी उससे पहले रवी जी ने कहा कि यह जो असल ब्रश्टा चारी है वो तो गोटाले बाज जूटों की पार्टी है और इनका तो इतिहास ही रहा है केजरी वाल का क्या इतिहास रहा है केजरी वाल का इतिहास ही रहा है कि मैं कभी पार्टी नहीं बनाऊंगा पार्टी बना लिया बच्चों की कसम खा के कहता हूं किसी कभी कावेसियों से हाथ नहीं म और वही काम आज बी कर रहे हैं यही अभी कहते थे कि न्याले का आप लग जाए का अरुप लग जाये तो इस्तिपाल देना चीह यहां न्याले जो है पराइवा फेसी एक कहरे हैं कि आपकी गरतारी सही है आप एक तरह के। आरुपी क्वश्ट होरा है छिसके कोई सबसे बड़ी बात नाले ने कहा कि इनों ने जो अपनी गिरतारी को गलत बता रहे थे गिरतारी बिल्कुल गलत नहीं है क्लियर रहेंगा साब सब्दों में कहा कि गुवाट के चुनाओं में मनी ट्रेल दिख रहा है अभी कुछ देर पहले सौरभ भार्दुआज में प्रेस कॉन्फरेंस की कहा एक खुटी कौडी जो है वो अब तक हासल नहीं कर पाई है ना इडी ना सीबी आई हमार साथ यहां अनुराग बदोरिया भी है केके शल्बाजी यह पर तो इडी नहीं स्पस्टता की हुई है इडी ने कहा है क्यों की वो पैसा जो है खर्च कर दिया गया चुनाओं में और उस गवाह ने उहां पर जाकर पोर्ट में बयान दिया है रभी जी कुछ यहां पर नहीं से पहले आपी जी कलफित बाते कर रहे हैं यह कौनसी आप अप berries कोते आफेह श्रह्या हना भी ठीजाetyung में दो सक्रेंडया और अच् yardım है एंट फिल्किशम और कर हो गिया श्रुक्त है और चाह से गयाकिने कुछी बाट कन गया गया तो और सु कि आप घर में बैट करके कितने भी बना लीजिए रवीजी प्लीज चोड़ उपर रसीना की कैसे हो सकती है एडी के तक्तियों के मुताबिक केज्रीवाल इस गोटाले की साज़श में शामिल है किसी और नहीं कहा है रवी जी मेरी बात सुनिए रवी जी मेरी बात सुनिए कोट ने क्या का मैं शब्दुशा पढ़के सुना रही हूं एडी के तक्तियों के मुताबिक केज्रीवाल इस गोटाले की साज़श में शामिल है एडी के मुताबिक वो व्यक्तिगर और आज सयोजा दोनों के तौर पर शामिल है तो एडी क्या काम करेगा ने तो एडी क्या काम करेगा मचल कहेगा मैडम यह तो ट्रायल जब सबूत सामने आएंगे तो पता चलेगा कि एडी जूर बोल रहा ता के मुताबिक का मतलब क्या होता है अरे तो एडी के तथ्यों के मुताबिक अर्वित के जिवाल इस घोटाले की साज़िश में शामिल है यह लाइन की लिखने की क्या जरूतिया आप सा कहना है कोट ने जो एडी ने कहा वो कोट ने सब्दशा उसमें लिख दिया कोट का कोई सुझबूज है के नहीं है कोई भी उसको कुछ भी बोलेगा वो लिख देगा गजब करते हैं आप कल तक तो बड़े खुश हो रहे थे क्या आप देखिए वो सिंग साब को जो है आजाद कर रहा है और यह साफ तोर पर कह रहा है कि एडिके तत्यों के मुताब के जो टाले की साज़श में साज़श में है आप इस ऑब्जवेशन को क्यों साइड लाइन कर रहे हैं क्या वजाए अब अनुराग भधोरिया जी की बाड़ी है अनुराग जी देखे सवाल तो तब हुठता है अगर पत्रकार की रिपोर्ट की अनुसार एक समाचार पेपर की रिपोर्ट की अनुसार देखा जाए तो 25 नेता ऐसे हैं जिनको भारती जनता पार्टी के अपूजिसन लीडर हैं। जिनको भारती जनता पार्टी ने अपने साथ लिया, और तेज पर केसों पर बिराम लग दिया। तेज पचीज निता थे ना। पूरा लिस्ट है तो मैं जानना चाहता हूँ भष्ठचार के खिलाप इतनी तेज आबाज भारती जनता पार्टी के तो उन पचीस नेताओं में तेज नेताओं के केसिस में विराम क्यों लग गया ये भी तो जाननी की जरूरत है आखिर ऐसा कौन सा फर्मूला भारती जनता कि मकान को हरपने का काम के यह आरोप तो लगाते थे उसके बाद आदर्स घुटालक आरोप लगाते लगाते आपने उनको आदर्स मंत्रियां MP बना दिया राजस्वास से यह कौन सा फर्मूला भी जनता जानना चाहती है जिस पर सुमेंदू अधिकारी पर आप आरोप दस नाव आपको गिना दिया है और उसके बाद उनके ऊपर चल रहे केसिस को रोग दिया समझ में आ गया ना सर आदे संटेज में समझ में आ गया के कि शर्मा जी चवाब दीजिए करने आये इस विसे सब्सक्राइब नहीं पहले अपने चल रहे हैं अपर अब कौन से मैं पूछ रही को इस पूछ रहा है कि शर्मा जी जवाब दीजिए ना सट करें तो देके अब जो है आज जो वोक्त शाइब तो दे नहीं पा रहे हैं जो नियाले ने ने आज ने जो के की आ हूं मैं कहरा और दोन को सब्सक्राम लगा जो ने अब के साथ आ गए ये अब तो ये पाम धो धो दिये ये जाना चाहिए आपने चाहता है कि सारे सारे व्रस्ट नेता उंको जॉइन कर दिया और उसके बाद उनके ओपर केस रोग दिये यही सवाल है इसी पर जवाब पूछ रही हूं अब रुक जाईगी ना यह जवाब दे रही ही तरहें पूछ रहें ने जवाब दे ने जाए ने आज ने आले पर क्यों आपकी बोलती बंद रहे हैं बताइए पहले बताइए पाटियां तोड़ते हैं आपका काम पाटी तोड़ना मुखमंत्री बनाना और सरकार अपकी बोलती बंद हो रही है कियो नहीं बोल पा रहे हैं बोली हाई कोड़ ही कोई बंद नी हो रही है देश है रहे सुनतो लीजिया आप अरे याब आप चिला रही है सुनना नहीं चा हो एक अट वाड़ने को डीषय मुआ कि रेंड़स देशा में लोग मांते हैं ऐक आप निक्त परी चुट देवाले ह पर विश्वास है उच्छ नियालाई से इनको जस्टिस मिल जाएगा दिल्ली हाई कोट की ठिपड़ी पर-पर हम कुछ नहीं बोलेंगे के किशनमा जी यही आज से चार मेना पहले यह ठारा पार्टियां मिलके सुप्रीम कोट गई थी और यह सारे मामने लेके गए थे और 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 सी बियाई को हम किसी कीमत पे नहीं रोकेंगे उनकी कारवाई को और कोई गलती और सी ब्रस्टाचार भी करें वह आपकी जाच ना मूं तो यह तो मैं सुप्रीम कोट अकोट कर रहा हूं लेकिन आज यह क्यों नहीं बोल पाएंगे इसका कारण है क्योंकि यह सारे ब्रस्टाचारी राम लीला माइदान पे खड़े थे अभी एक सब्ता पहले और इसी केज़ी ब्रस्ट केज़ी वाल का बचाव करने के लिए ब्रस्टाचारी के सदक्ष्ण में कड़े थे ब्रस्टाचारी जो आपके साथ मिल जाते हैं वो ब्रस्टाचारी चक्की पीसिंग पीसिंग जो करते हैं आपके साथ आते ही वो बिल्कुल पीस वाली मुद्रा में चले जाते हैं तो जवाब नहीं है उनके पासमें जवाब नहीं है जवाद मैं छाममहरा के नहीं लोह ड़ोड़ाने नहीं है नहीं लिए हटी सारे मामने लेकर गए हैं और क्या जवाब दिया है सुप्रिम कोड्पमे हुआ तो इसलिया मैं कह रहा हूं कि उसका माम ला कुछ नहीं है और यह मंदार की पासी जो है सब्सक्राइब करें तो यह प्रभुक सत्ता में किस लिए हैं तो यह कह देना सब नियालेस होगा फिर क्योंगा सब्सक्राइब करेंगी हम कुछ नहीं करेंगी तो आप कुछ भी कह सकते पूरा देश आज देख रहा है कि कोड की तरफ से क्या कहा गया है मैं बार बार उसे रुपीट नहीं करूंगी आप लोग पतली गली से निकलने की कोशिश कर रहे हैं लेकिन वो आज नहीं हो पाएगा वो नहीं हो पाएगा आप मुझे बताईए हाई कोर्ट से जो बड़ा जटका लगा है उस बड़े जटके पर आप बोलने से क्यों पत्रा रहे हैं क्या का आप रहे हैं आप अश्वर्दन त्रिपाटी भी हमारे साथ बने हुए यह नौटंकी करने से कुछ नहीं होगा सर नौटंकी करने से आपको कुछ आपको जनता देख रही हैं आप उस मोहाने पर खरे हैं जहां पर विश्वास जीतना है मत कीजिए को बहुत महिंवा पड़ेगा आपने देश की जनता को मजाग बनागे रखा हुआ है हाईगोट की तिपड़ी आज आज आपको मजाक लगरे हैं हाई-चंत्र पाटी जी यह बेस तरीका है कि आप आरोफ लगा और भाग जाओ हाई-कोट ने जो टिपड़ी के सर यह यह मह नियाले ने कहा कि राजनीत से नियाय नहीं वता है अदालते नहीं चलती हैं कानून राजनीत इससे प्रभावित नहीं होता है अगर यह नियाय ले को कहना पड़ा है तो इसका सीधा सा मतलब है कि पिछले कुछ दिनों से विपक्षी पार्टियों ने जिस तरह से रामलीला मैदान में एक रश्टाचार के आरोपी के पक्ष में खड़े होकर और वहां से संदेश देने की कोशिश की कि दरसल जो भी एजंसियां कर रही है और उजो नियायले में ले जा रही है उसके ब शब्दशा वो कह रहे हैं कि जो कुछ हमारे पास प्रमाड है और जाहिर है ED का ही प्रमाड होगा कोई हर्श्वर्धन त्रिपाठी या रवी श्रिवास्तो या अनुराग भदोरिया तो लेके जाएंगे नहीं ED लेकर जाती है ज्यांच एजंसी का काम ही यही है उन प्रमा है अधालत के आदेश को हेड्लाइन मेनेजमेंट बता रहे हैं और क्या नयायाले किसी हेड्लाइन मेनेजमेंट के लिए अपने फैसले सुनाता है मुझे लगता है कि चुकि आम तोर पर ऐसे निर्णे ओपर कोई कुछ बोलते नहीं है लेकिन अर्वीन जी तो लगाता है लग रहा है हाई कोट हाई कोट के टुपड़ी हो है यह चैनल की हैडलाइन के लिए है अगर आपके खिलाफ कोई सुना दे तो आपको आपने सब की कोट्री बना दी है आपको लगता है कि आपके हिसाब से चले तो बढ़िया रवी जी और आपके हिसाब से ना चले हाई कोट की नए नई वो इजन्डा आपका दिखाई दे रहा है रवी जी आपको अच्छारी दिख रही है कि एडी के तत्थ ये बताते है कि अर्विंद केट्रिवाल की सनलिप्तिता है यह क्या है यह मुझे इस पर बताईए आप मुझे इस पर बताईए ना उससे बड़ी अदालते बहुत अच्छी बात है लेकिन हाई कोड की तरफ से जो कहा गया है आईटोर की तरफ से जो कहा गया है एडी के तथ बताते हैं कि अर्विंद केज्रिवाल की सनलिप्तिता है इसके क्या माने होते है जूट है यह बेबुनियाद बात है तत्त सही नहीं है अचा ठीक है एडी के तत्त गलत है नॉइडा के चैनल गलत है गिरफतारी गलत है यह ना सर बेल नहीं मिली गलत है सब गलत है हम बचारे पासूम हम ही सच्चे हैं हम ही सही है आपका यह विट्टिम कार्ट्स है तक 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 हो रहा है आपने देश को जन्ता को बेवकूफ समझ लखाएं क्या इस देश में चुनाव के लेके यह ना सिर्व देश में आपकी भार को सिस्साइज किया जा रहा है एडी को आपको भारत के बता देना है C.D.R. को आपको बखवास बता देना है आपको मीडिया के उपर भी किसी तरीके से अक्षिप लगाने से अपने आपको रोकना नहीं है सब बरबाद है, सब खराब है, अरविन केटरीवाल जिन्दाबाद है जो खराब है वो उसे खराब कहा जाएगा इनकी मानसिक्ता को रुपिका जी समझना पूरेगा इनको भारत की नेले पर वरोसा नहीं है लेकिन अमेरिका का एक बयान पर भरोसा है इनको भारत के बड़े उच्चे नेले से और सुप्रीम कोर्ट के निर्णाई पर भरोसा नहीं है इनको एक विदेश का एक पेपर, एक मैगजीन का रिपोर्टर ने दी कुछ लिख देगा तो उस पर इनको भरोसा है तो ये तो इनकी महांसिकता है आप समझ सकते है भारत की तास बने लोगा घचeral को चाह्त क है एं तंद गोटाने बाद है जो भारत की तरह खुख्ला कर रहे है सबसे बड़ी पंचायत जंता के सामने भी खड़े हैं अभी भी अनुराग भदोरिया के सवाल का जवाब आप नहीं दे पाए हैं ना अनुराग भदोरिया जो आपसे सवाल पूछ रहे हैं, ये सवाल तो मैं रभी जी से पूछ लूगा, अनुराग भदोरिया जो सवाल पूछ रहे हैं, शर्मा जी उसका जवाब क्यों नहीं दे रहे हैं, अनुराग भदोरिया कुछ पूछ रहे हैं आपसे, क्या जवाब चा आप दोनों के एक सेंटेंस को नहीं सुन पा रही हूं तो जनता खत्र भूली जाएए या अप राधी है आप शर्मा जी रुख जाए अनुराग बदोरिया की जवाब देदू देखिए मैं बार बार इंसे पूछ रहा हूं कि ये बताईए कि आपका बाकादा बाकाद आप तो नाम सहीद पेपर में आया है आप बताईए जिनको आप कहते चक्की पीसिंग चक्क आप अब क सब्सक्राब है लुक सब्सक्राइए बार बार कीजिए लेकिन रुख पीस चाहिए और को तो रुक जाएगे ना मैं मैं कहार हूं यहाँ उस सवाल का जवाब चाहिए बार बार कीजिए लेकिन रुक नुटेए ना रुख जाहिए ना시 temos पार जवाब मिलेगा नहीं तब रुप जाएए रिपीट करते रहेगा ठीक है और उसका जवाब लेने के लिए मैं आपका भी पूरा साथ देती रहूंगे समझ के साथ हैं आपका साथ स 개인 की आपका सथी के साथ कर दि बीजै तो जिए अदम के बारे पूंतर में ठ्रीम में तो मझे मझे नहीं नेया ने ने घूँद्धे पो कि गोटा अले की साज़िश में शामिल है न्यायलए पर विश्वास है जनता को आप के सम्मिधान और न्याले पे मुझे पूरा विश्वास है और आपके मुताबिक वह व्यक्तिगत और आप सेयोजद दोनों तौर पर शामिल थे तत्थों के मुताबिक केज्रिवाल इस घोटाले की साजिश में शामिल है अब पुरी बात हो जाए कोड पर विश्वास है पु आप से कह रहा हूं रूबिका जी हम तो मान रहे हैं लेकिन बीजेपी क्यों नहीं मार रहे हैं पचीस नेताओं को शामिल किया जिन पर फश्टाचार कारोप लगाती थी तिया वो पाथ साथ होगे अब उसका जब जवाब देना पचीस नेता गिना रहे हैं लोग पता ही निए जवाब देना अब आप बदाए अब बदाए अजीद पवार को जो है वहां पर समाप्त किया यह बताए जो है तो है तो है उससे चलेगा और जब इनके आजीद पवार थे अब भरस थे या नहीं थे वो भी इस पस्ट करें आजे यह बताए इस बात को मैं इसमें करहें हैं अब दाए तो आप पर सेथे खुशी है कि अमराग भदोरिया ने ये माना कि केज़री वाग भृस्टाचारी है नहांने कह रहा है लेकर तो ये तर्म पर पहुंचाओं से पहले वरिश पत्रकार भी हमारे साथ मौझूद है त्रपाथी जी आज की तारीक में सवाल ये होगा कि कोट ने जो बात कही है वो तो एडी के तथ्यों पर कही है रवी जी कह रहे हैं कि हमें तो एडी पर ही बरोसा नहीं है फिर वो मंगुंटा जी का जिक्र कर रहे हैं वो तमाम दूसरे अप्रूवर्स का जिक्र कर रहे हैं और ये बता रहे हैं कि इनको टॉर्चर किया गया फिर इन्हों ने अपने बयान जो है वो बदल दिये या उस ब बड़े वकीलों से ज्यादा जानकार हो गए हैं, इनको वकील बनाना चाहिए, अर्विन केजरिवाल दी को सब को हटा कर इनको वकील बना देना चाहिए, क्योंकि यही कुछ आप शायद बचा पाएं, पार्टी को कुछ बचा पाएं, बीच में ने कोलते हैं, रविश्वा तो इतनी अब अदरता ठीक नहीं है, आप इस तरह से, एक बात मैं भी बोलू बीच में, देश्वी बात ये विक्तमंत्री ओं कैमरा कहती है, यह हम सारे ब्रश्टों को अप्ती पार्टी ने चाहिए, आप इस तरह करने के तयार हैं, रविजी यह बात कही है, रविजी य को 864 करोड के मामले में अपने कर दिया, आप लोग बीरेल करने की कोशिश कर रहें, सुकून से सुनिये ना, आप में भी बड़े आरोप लगाए, सुकून से सुना गया, अब इसको सुन लीजे आप, हर्ष्वास्टा जी, इसका सीधा सा मतलब हुआ, और चुकि मैं जानत हूँ, अनुवाग भदोरिया भी बहुत तैयारी से आते हैं, रविश व्यास्तों भी अपने तहीं, कितरा भी भ्रष्टा चार का आरोप लगा हो, अरविन जी को बचाते हैं, आज दोनों बचा नहीं पा रहे हैं, इसका सीधा सा मतलब हुआ, जो अरविन केजरीवाल, ज संजय सिंग की जमानत से एक्स ऑक्सीजन मिली थी, संजीवनी मिली थी, मृत प्राय होती प्राटी को, वो सारा का सारा खतम हो गया, इस पार्टी के सारे प्रोपगेंडा की प्राणवायू निकल गई, और आज जो नियायाले ने बताया है, इसके बाद तो आहम आदमी पा प्राटक और रागव चड्डा तक ये जान जा सकती है, जिस तरह से इनके पी ए विभवकुमार को बुलाये गया है, और जिस तरह से एक के बार एक कडिया जुड़ती हुई दिख रही है, उसमें आने वाले दिनों के लिए आम आदमी पार्टी के लिए बहुत गंभीर सं पार्टी की तरह से अनुराग जी, बी सेकेंड देखे, देखे, हर्षबर्दन जी पत्रकार है, पत्रकार की जिम्मेदारी होती है, ठीक है, वो हाई कोट की बात बता रहे है, अच्छी बात है, लेकिन आप बार बार पूछ रहा हूँ, बीजेपी के बारे में दो शवत ब पार्टी में आगया, ये तिर्फ दो लाईने, जिनके उपर भरष्टाचार के मामले थे, वो भारती जंता पार्टी में आ गया है, मेरी नजर में वो आज भी भरष्टाचारी है, नमबर 1, नमबर दो यह प्रफुल पटेल के मामले में मामला दरजी ही सर्वोच चिनेआले के हस्तक्षेप से हुआ था सर्वोच चिनेआले को CBIN रिपोर्ट सोंपी है मैं नेशनल टेलिवीजन चैनल पर कह रहा हूं सरवोट चिनयाले को रिपोर्ट खाईज करनी चाहिए और नए सिरे से ज्यादा मजबूती से जाच करानी चाहिए जो भी ब्रश्टा चाहिए उनकी जगाए जो भी ब्रश्टा चाहिए चाहिए वो शर्मा जी के पार्टी के हो या आम आदमी पार्टी के हो जो ब्रश्टा चारी हैं उनको किसी भी कीमत पर सलाखों के पीछे होना चाहिए इसमें कोई दोराए नहीं होनी चाहिए इसमें कोई हिफिन मत होना ही नहीं चाहिए फिलाल दीजिए अजाज़त कल होगी आपसे मुलाकात लेकिन आट बजे रहेए टीने ही है कि लिंज करते हूए हाइक से कम 15 पर तब कीडियार में ही रहना पड़ेगा हराकि सूत्मों के मताबिक केजरिवाल इस हाई कोट के फैस्टे को कल ही सुप्रीन कोट पे चुनौती दे सकते हैं लेकिन हाई कोट के जटके के बाद बीजे पीने केजरिवाल पर निशाना साधा है सुनिए मानिये उच्चे नियायले ने श्री केजरिवाल के संदर्ब में जो निर्णे दिया है उससे तथ्यों के कठोर धरातल पर आमादमी पार्टी का अहंकार चकना चूर हो गया है स्वगोशित, कटर इमानदार, कक्रदार, ठारदार तथ्यों के साथ पूरी तरह तार तार हो गया है इस हमानने बात नहीं है देखे जिस प्रकार से उन्होंने जमानत के लिए नहीं ये बात हम ऐसे नहीं कह रहे है उन्होंने तो सीधे सीधे अपनी अभिरक्षा को ही यानि अपनी हिरासत को ही चुनावती दी थी अहंकार ये था कि मुझे छूट नहीं चाहिए मुझे दूसरे को गलस साबित करना इसलिए मैंने कहा कि वो अहंकार चूर चूर हो गया है क्योंकि मानी न्यायले ने जो अभी मीडिया में प्राप्त सूचना उसके अनुसार यह बिंदुस पश्ट का आए कोर्ट क्लारिफाइज देट देट पेटीशन इस फूर डिसाइडिंग अरेस्ट इस इलीगल क्योंकि उन्होंने तो सीधे यह कहा था कि अरेस्ट ही इलीगल है यानि वो जमानत मांगी नहीं रहे थे और इतनी बड़े अहंकार के साथ वो आगे बढ़ने का प्रयास कर रहे थे और इन सारे सवालों का जवाब देने के लिए कि बताईए कोट ने जो कहा वो सच है माहौल जो बनाया जा रहा वो सच है हमारे साथ खास महमान शामिल हो गए है सबसे पहले आपको स्क्रिन पर मैं मुलाकात करवा देना चाहती हूँ अनुराग भदोरिया जो के हमारे साथ समाजवादी पार्टी के राश्य उप्रवक्ता जुड़ चुके है केके शर्मा साथ अपसे कुछी देर में भारतिया जनता पार्टी के राश्य उप्रवक्ता जुड़ने वाले है हमारे साथ इस वक्त रभी जी आपको दिखाई दे रहा है जो के राजनितिक विशलेशक हैं और इन फाक्ट जब आम आत्मी बनी थी आम आत्मी पार्टी का गठन हुआ था वो गठन करने वाले फाउंडिंग मेंबर्ज में से एक नाम आप रभी जी का ले सकते हैं हमारे सत्वरिश पत्रकार हर्श्वधन ट्रिपाटी जी भी जूट चुके आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है रभी जी शुरुवात आपसे कर रही हूं कोट क्या कह रहा है जो बाते कहीं जा रही ह है कि जो आज हाई कोर्ट का जो भी यह निरिने है और है यह आपके लिए हैड्लाइन मैनेजमेंट के लिए बहुत अच्छा है क्योंकि जो बाते इसमें कहीं गई है वह जो भाजपा का एजेंडा है कमसे कम उसको पूरी तरह से कंफर्म करती है जैसा मैं आपको इस कोई बेल तो मांगी नहीं थी उन्होंने जो कहा था कि मेरा यह रिमांड इनलीगल है और उसके वक्ष में उन्होंने तैत्तमी रखे थे अब हम कोर्ट का संबान करते हैं पर मान यह जज्ज साहिवा ने जो बाते उसके लिखी है आपको कैसे पता था कि यह सारी बाते तो यह ठीक है कोट ने हेडलाइन बनाने के लिए यह टिपडी की है मैं कोट पर कोई टिपडी नहीं कर रहा हूं रूबिका जी यह जो बाते कहीं गई है वह हैं तो अलग है अब इक बाएक ना ने कहा रभी जी यह बाते जुट्पकर का कानुन है वह सो साल पुराना है बिल्कुल ठीक मुगर सो साल पहले Electoral Bonds नहीं थे सो साल पहले Electoral Bond दे करके Approver नहीं बनता था आज बनता है अब उठ लिवन ने ये बात तो नहीं मानी है उनोंने का ये आप राजितीक कार्ड़ों से कह रहे हैं प्रचार कर रहे हैं लेकिन कोड ने जो कहा है उससे आप क्यों बच रहे हैं कोड जो डिपणी करता है उससे तो आप इधर उदर नहीं कर सकते वो ना भावनाव से चलता है ना राजनीती से चलता है इसी बात का जिकराज किया है केके शर्वा जी आप अभी जुड़े नहीं थी उससे पहले रवी जी ने कहा कि यह जो असल ब्रश्टा चारी है वो तो आप लोगों के लिए क्यांपेइन कर रहे हैं कोड की टिपणी तो इनको पता थी क्या आने वाली है अज देखें ये तो जूठों की पार्टी है रुबिकाजी और आज तो बिल्कुल इस्पस्थ हो गया कि ये घोटाले बाज जूठों की पार्टी है और इनका तो इतिहास ही रहा है केजरी वाल का क्या इतिहास रहा है केजरी वाल का इतिहास ही रहा है कि मैं कभी पार्टी नहीं बनाऊंगा पार्टी बना लिया बच्चों की कसम खाके कहता हूं किसी कभी कागरेसियों से हाथ नहीं मिला हुआ उनके साथ संजोता कर लिया बंगला नहीं लूँगा सिकूर लग जाए तो इस्थिपा देना चाहिए यहां न्याले जो है प्राइमा फेसी एक कह रही है कि आपकी गिरपतारी सही है आप एक तरह के आरोपी दोसी सावित हो रहे हैं इसके बाजुद आप देखी कोई नेतिकता नहीं और उस पे भी इनके जो है प्रवत्ता बैट के उने इरक्तारी बिल्कुल गलत नहीं है क्लियर रहेंगा साब सब्दों में कहा कि गवार्ट के चुनाओं में मनी ट्रेल दिख रहा है लेकिन वह अब कुछ देर पहले सौरभ भार्द्वाज में प्रेस कॉन्फरेंस की कहा एक गुटी कौडी जो है वह आप तक हासल नहीं कर प जुदी है एडी ने कहा है क्योंकि वह पैसा जो है खर्च कर दिया गया है चुनाओं में और उस गवाहन ने उहां पर जाकर कोड में बैयान दिया है लेरे लेक्से बैक्रेंस पहले शब्सक्थP कॉण्यार पर लुदिया गया तिस अन्रवार्ण कंगे आफ बाते कर रहे ह सब्सक्राइब करें कि अदर यह आप घर में बैट करके कितने भी बना लीजिए प्लीज जोड़ उपर शसीना किसे हो सकती हुआ किसी और ने नहीं कहा है सुनिये रवी जी मेरी बात सुनिये रवी जी मेरी बात सुनिये कोट ने क्या का मैं शब्दुशा पढ़के सुना रही हूँ इडी के तथ्यों के मुताबिक के जीवाल इस घोटाले की साज़श में शामिल है इडी के मुताबिक वो व्यक्तिय और आग स्योज़ा दोनों के तौर पर शामिल है तो एडी क्या काम करेगा तो एडी क्या काम करेगा एडी के तथ्यों के मताबिक का मतलब क्या होता है अरे तो एडी के तथ्यों के मुताबिक का मतलब इस घोटाले की साज़श में शामिल है कोट कोई भी उसको कुछ भी बोलेगा वो लिख देगा गजब करते हैं तक तो आप बड़े खुश हो रहे थे कि आप देखिए जहाए वो सिंग साब को जो है आजाद कर दिया गया है हमारी जीत हुई और आज कोट जब आपको सुना रहा है और यह साफ तोर पर कह रहा है कि इडी के तत्यों के मुताबिक केज्रिवाल इस घोटाले की साज़श में शामिल है आप कहा रहे हैं कोट ने लिख दिया अनुराग बदोरिया जी बताईए आप भी यही मानते हैं यह रुख जाईए अब अब अनुराग बदोरिया जी की बारी बारी है अनुराग जी देखे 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 सवाल तो तब उठता है जब एक अगर पत्रकार की रिपोर्ट के अनुसार एक समाचार पेपर की रिपोर्ट के अनुसार देखा जाए तो पचीस नेता ऐसे हैं जिनको भारती जनता पार्टी अपोजिशन लीडर है जिनको भारती जनता पार्टी ने अपने साथ लिया और तेज पे केसों पे बिराम लग पॉर्चिकी में यान्वा ड़ूद है अपर विट्रेंग चाहर घ्लत कर दnd पर के विए 12 आटव में जिमbalanced आधाइंगीז यह पे बिद्वाऔों के मालपने का कापका शरते हैं यह च्किनाटे च्वाद करने ने जहां सकतिक एंडकेमे इनको बना दिया राइस सभासे यह कौन सा फर्मूला यह फर्मूला भी जनता जानना चाती है और जंता में फर्मूला जानना चाती कि जिसमें नहीं कहते थे पकचिस में से दस नाव आपको गिला दिया है, रहे, आप ही का सवाल ले रहे, अप क्यारा रस्टाचारी नेत्याओं को इन्होंने अपने पार्टी में शामिल कर लिया, और उसके बाद उनके उपर चल रहे, कैसिस को रोग दिया, समझ में आ गया ना सर, आधे सेंटेस में ह केके शर्मा जी जवाब दिए आपके आप बचा रही हैं समझ में ना समझ बन रही है तो आपने सिंदे कुरू बना है वही तो पूछ रही हूं कौन सा फॉर्मूला है केके शर्मा जी जवाब दीजे ना देखे रुबिका जी यह जो है आज भदोरिया जी इस बात का जवाब तो दे नहीं पा रहे हैं कि जो न्याले ने आज निर्ने दिया है जो न्याले का निर्ने है उच्छ रहा है कुछ मैं कहा रहा हूँ जिन नेताओं पर के साथ आ गए यह जाना चाहता हुए यह जाना चाहता है कि जो नेताओं कि सारे सारे भरष्ट नेताओं को जॉइन कर दिया जॉइन करवा दिया और उसके बाद उनके ओपर केस रोग दिये यही सवाल है ना इसी पर जवाब पूछ रही हूं अब रुख जाईगी ना यह जवाब दे रही ही तर अचरे ने आज नियाले ने आज को डिए लिए ना उसली पूल कुछना आँक मियाप से हाई कोड पर क्यों आपकी बोलती बंद ने क्यूं नहीं बोल पार रहे बताएए अ पहले बताएं आपको में आपको आपको आपकी बोलती बंद हो रही है उससे पाल गषत चलता है लिखेए लिखेए मिद्ष कि बढ़ी किस पर आई हैं अर्विन के जिवाल पर आई है दिल्ली हाई कोट की ठिपड़ी पर पर हम कुछ नहीं बोलेंगे के किशन माजी यही आज से चार मेना पहले यह थारा पार्टियां मिलके सुप्रीम कोट गई थी और यह सारे मामले लेके गए थे और और सीवियाई को हम किसी कीमत में रोकेंगे उनकी कारवाई को और कोई गलती एडी और सीवियाई की नहीं है और आपको विशेशादिकार नहीं मिलेगा कि आप एदी बरस्टाचार भी करें आपकी जाचना हो तो यह तो मैं सुप्रीम कोट कोट कर रहा हूं लेकिन आज यह क सवाल पूच रहे हैं कि वह ब्रस्टाचारी जो आपके साथ मिल जाते हैं वह बिल्कुल पीस वाली मुद्रा में चले जाते हैं वह जवाब नहीं है उनके पास में जवाब नहीं है जवाब बागवाई करो प्राब करो प्रूपर कोई काम नहीं है सब कुछ नियाले से होगा तो यह प्रभुक सत्ता में किस लिए हैं तो यह कह देना सब नियाले सोगा फिर क्यों होगा करें हम कुछ नहीं करें हैं तो आप कुछ भी कह सकते पूरा देश आज देख रहा है कि कोड की तरफ से क्या कहा गया है मैं बार बार उसे रुपीट नहीं करूंगी आप लोग पतली गली से निकलने की कोशिश कर रहे हैं लेकिन वो आज नहीं हो पाएगा आप मुझे बताईए हाई कोड से जो बड़ा जटका लगा है उस बड़े जटके पर आप बोलने से क्यों पत्रा रहे हैं क्या काप रहे ह हाईश्वार्दन त्रिपाटी भी हमारे साथ बने हुआ है ये नौटंकी करने से कुछ नहीं होगा सर नौटंकी करने से आपको कुछ आपको जनता देख रही है आप उस मोहाने पर खड़े हैं जहां पर विश्वास जीतना है मत कीजिए मजाग ये मजाग आपको बहुत पड़ेगा आपने द्रिश की जनता को मजाग बना के रखा हुआ हाई कोट की टिपणी आज आपको लग रही है ये ये बेस तरीका है कि आप आरोप लगा और भाग जाओ हाई कोट ने जो टिपणी के सर ये महस टिपणी सोचके और कहकर मुझे आगे बढ़ जाना कि राजनीती से नियाय नहीं होता है अदालतें नहीं चलती हैं कानून राजनीती से प्रभावित नहीं होता है अगर ये नियायले को कहना पड़ा है तो इसका सीधा सा मतलब है कि पिछले कुछ दिनों से विपक्षी पार्टियों ने जिस तरह से रामलीला मैदान में एक पक्ष में खड़े होकर और वहां से संदेश देने की कोशिश की कि दरसल जो भी एजेंसियां कर रही है और उजो नियायले में ले जा रही है उसके बावजूर पॉलिटिकली मोटिवेटेड एजेंडा उनके खिलाब चलाये जा रहा है वो पुरी तरह से धोस्त हुगा नंबरे नंबर दो ये जिस तरह से नियायले ने कहा है नियायले की वर्डिंग से जो आपने भी पढ़के सुनाई शब्दशा वो कह रहे हैं कि भई जो कुछ हमारे पास प्रमाण है और जाहिर है एडी का ही प्रमाण होगा कोई हर्श्वर्धन त्रिपाठी या रभी श्रिवास्तो या अनुराग भदोरिया तो लेके जाएंगे नहीं एडी लेकर जाती है ज्यांच एजनसी का काम ही यह है उन प्रमाणों के आधार पर अर्विंड केजर किवाल सीधे सीधे इसमें सनलिप्त पाए जा रहे हैं यह इतना बड़ा बयान है और इसको आम आदमी पार्टी के प्रवक्तार अभी श्रिवास्तों कह रहे हैं कि हेडलाइन मेनेजमेंट है अदालत के आदेश को हेडलाइन मेनेजमेंट बता रहे हैं और क्या नयायाले क किसी headline management के लिए अपने फैसले सुनाता है मुझे लगता है कि चुकि आम तौर पर ऐसे निर्णे उपर कोई कुछ बोलते नहीं है लेकिन अर्वीन जी तो लगाता हमाफिया मांते रहें कुछ कोड का नहीं है यह तो राइडा के चैनलों के लिए अगर आपके खिलाफ कोई सुना दे तो आपको आपने सब की कोट्री बना दी है आपको लगता है कि आपके हिसाब से चले तो बढ़िया रवी जी और आपके हिसाब हाइडा के चैनलों के चैनलों काम करने वाली कंचारी दिख रही आपको वह जो कह रही है कि एडी के तथ यह बताते हैं कि अर्विन केड्रिवाल की सनलिप्तिता है यह क्या है यह क्या है यह बताईए ना उससे बड़ी अदालत है बहुत अच्छी बात है लेकिन हाइकोड की तरफ से जो कहा गया है इडी के तथ बताते हैं कि अर्विन केड्रिवाल की इसमें सनलिप्तिता है इसके क्या माने होते है जूट है यह बेबुनियाद बात है आचा ठीक है इडी के तथ गलत है लॉइडा के चैनल गलत है टिप्पनी गलत है गिरफतारी गलत है सब गलत है हम बचारे मासूम हम ही सच्चे है हम ही सही है आपका यह विक्टिम कार्ट्स है अपने देश को जन्ता को बेवकूफ समझ रखाया क्या इस देश में चुनाव के लेके है ना सिर्भ देश में इस चुनाव पर आपको खड़ में सब बर्बाद है सब खराब है अर्विन केड्रिवाल जिन्दाबाद है आज और अस्ट्रेलिया उनके गुनगान गाते रहे हैं यह पर निश्पक्स चुनाब नहीं हो रहा है के के शर्मा जी। इनकी मांसिक्ता है। इनके आप समझ सकते हैं। भारत की तरह खुगला कर रहे है। देश की सबसे बड़ी पंचायत जंता के सामने भी खड़े हैं। अभी भी अनुराग भदोरिया के सवाल का जवाब आप नहीं दे पाए हैं ना वो अनुराग भदोरिया जो आप से सवाल पूछ रहे हैं यह सवाल तो मैं रभी जी से पूछ लूगे अनुराग भदोरिया जो सवाल पूछ रहे हैं शर्मा जी उसका जवाब क्यों नहीं दे अब दोनों के एक सेंटेंस को मैं अब तर नहीं सुनता हूँ मैं आप दोनों के एक सेंटेंस को नहीं सुन पा रही हूँ तो जनता खुत भूली जाहिए अब अपराधी है अब शर्मा जी रुप जाहिए अनुराग भधोरिया की बार जबाब देखिए मैं बार-बार इनसे पूछ रहा हूं कि ये बताईए कि आपका बाकादा बाकाद तो नाम सहीद पेपर में आया है आप बताई जिनको आप कहते हैं चक्की पीसिंग पीसिंग करके आपने मंत्री बनाएं तो मंत्री बनाएं खा गया थे आप हजारत कोड़ों के घोटा लेगी बात कर रहे थे उसी सदनी के अंदर खड़े हो वही डिप्टी सी है आपकी प कर रहे हैं आपकी तो रुकती नहीं रुक जाहिए अब रुक जाहिए अब रुक जाहिए रिपीट करते रहिएगा ठीके और तो कि उसका जवाब लेंे के लिए में आप का भी पुरा साथ देती रहूँगे समझेए आप साब पूछते रही है मिगीं आप कैसा चाहिए कमे सब्स parfois अरे तो सर्व अरे हमने आले पर की विस्मास है तोड़ी है कि 25 आखे बारे पूच्छाहा порज क्ों कब कि दे को मकिना के तो हुआने को में तो कशा yhte कर दो का। सव हुष्वास है तो नियाले नियाले प्र विश्वास है अनु SUV आह major की की तरफ leaning पूरी बात हो जाए पूरी बात हो जाए कई बार सर्वोच नियाले से भी सर्वोच नियाले से भी सुन लिजाए कई बार सर्वो नियाले में भी सर्वोच नियाले से भी सर्वोच नियाले से लिजाएंगा तो फिर आप बैसे सम्मान करेंगे तो आप से कह रहा हूं रूबिका जी रूबिका जी हम तो मान रहे हैं लेकिन बीजेपी क्यों नहीं मान रहे हैं पच्छीस नेताओं को शामिल किया जिन पर फश्चार का रोप लगाती थी है वह पाथ साफ हो गए जब जवाब दे रहे हैं वेरी गुड यह सवाल पूछना करना है तो आप पर शामिल करना है सब्सक्राइब करें लेकि आज मुझे एक बाग की खुसी है कि अम्राग मदोरिया ने यह माना कि केजरी वाग भस्टाचारी है नाने कह रहा है लेकिन तक्राइब है कि आप 25 नेताओं में तुमारे साथ मौजूद है त्रपाथी जी आज की तारीक में सवाल ये होगा कि कोट ने जो बात कही है वो तो एडी के तफ्थों पर कही है रवी जी कह रहे हैं कि हमें तो एडी पर ही बरोसा नहीं है फिर वो मंगुंटा जी का जिक्र कर रहे हैं वो तमाम दूसरे अप्रूवर्स का जिक्र कर रहे हैं और ये बता रहे हैं कि इनको टॉर्चर किया गया फिर इन्हों ने अपने बयान जो है वो बदल दिये या उस उस बयान में अर्विन केज्रिवाल को इंक्लूड कर दिया और इसलिए अर्विन केज्रिवाल सराकों के पीछे है। विद्रमंत्रियों केमरा ती है कि हम सारे ब्रश्टों को अप्ति पार्टी में चादर करने के तयार है। कर रहे हैं कि आप लोग डीरेल करने की कोशिश कर रहे हैं सुकून से सुना गया अब इसको सुन लीजे आप अरविन जी को बचाते हैं आज दोनों बचा नहीं पा रहे हैं इसका सीधा सा मतलब हुआ जो अरविन केजरीवाल जो उनकी पार्टी को संजय सिंग की जमानत से एक्स ऑक्सीजन मिली थी संजीवनी मिली थी मृत प्राय होती पार्टी को वो सारा कसारा खतम हो गया इस पार्टी के सारे प्रोपगेंडा की प्राणवायू निकल गई और आ की कह रहे थे उनको साब दिखेगा कि इसके बाद दुर्गेश पाठक और रागो चड़्डा तक ये जान जा सकती है जिस तरह से इनके पीए विभवकुमार को बुलाये गया है और जिस तरह से एक के बार एक कडिया जुड़ती हुई दिख रही है उसमें आने वाले दिन जाने को है ये ये आशंका जताई जा रहे है हर्षबर्दन त्रपाठी की तरफ से अनुराग जी 20 सेकेंड देखे देखे हर्षबर्दन जी पत्रकार है पत्रकार की जिम्मेदारी होती है ठीक है वो हाई कोड की बात बता रहे अच्छी बात है लेकिन आप बार बार समनी बाहो वही आप दोनद तरफ बात करो कि ओपी गरते जो 25 लोग को लिया गया दूसरी बात हमें नियाई पाल का विश्वास है बात सब उचनीयाले में नियाय मिलेगा नियाय तो मिलना है ये मानके चलिए ले लेगा मुझे पूरा विश्वास है इस देश के अंदर मे सिर्थ दो लाइने जिनके उपर भरष्टाचार के मामले थे वो भारती जनता पार्टी में आ गया है मेरी नजर में आज भी भरष्टाचारी है नमबर एक नमबर दो ये प्रफुल पटेल के मामले में मामला दर्जी ही सर्वोच चिने आले के हस्तक्षेप से हुआ था सर्वोच चिने आले को सीबिया ने रिपोर्ट सोपी है मैं नेशनल टेलिविजन चैनल पर कह रहा हूं सर्वोच चिने आले को रिपोर्ट खाईज करनी चाहिए और नए सिरे से ज्यादा मजबूती से जाच करानी चाहिए जो भी ब्रश्टा चाहिए उनकी जगाए जो भी ब्रश्टा चाहिए चाहिए वो शर्मा जी के पार्टी के हो भदोरिया जी के पार्टी के हो या आम आदमी पार्टी के हो जो ब्रश्टा चारी हैं उनको किसी भी गीमत पर सलाखों के पीछे होना चाहिए इसमें कोई दो राय नहीं होनी चाह होएगी इसमें कोई हिफिन मठ होना ही नहीं चाहिए फिल् Thom dj अजाजत कल होगी आपसे मुलाकात लेकिन आट बजे देश नहीं जुकने देंगे मैं आपके सामने हो जाओंगी हाजर आप देखते रहे हैं न्यूज एटी निल्ड़ करते हुए हाई कोट में याचिका लगाई थी और इस याचिका में अर्विन केजिवाल की गिरफतारी को अवैर बताया गया था हाई कोट में जैसे ही केजिवाल की आचिका को खारिश किया उसके बाद ये साफ हो गया कि अब कम से कम 15 अपरेल तग केजिवाल को तिहार में ही रहना पड़ेगा हारा कि सूत्मों के मताबिक केजिवाल इस हाई कोट के फैस्टे को कल ही सुपरीम कोट में चुनाती दे सकते हैं लेकिन हाई कोट के जटके के बाद बीजे पीने केजिवाल पर निशाना साधा है सुनिए मानिय उच्चे नियायले ने श्री केजिवाल के संदर्ब में जो निर्णे दिया है उससे तथ्यों के कठोर धरातल पर आमाद्मी पार्टी का अहंकार चकना चूर हो गया है स्वगोशित कटर इमानदार का किरदार धारदार तथ्यों के साथ पूरी तरह तार-तार हो गया है इस सामानने बात नहीं है देखे जिस प्रकार से उन्होंने जमानत करिये नहीं यह बात हम ऐसे नहीं कह रहे है उन्होंने तो सीधे सीधे अपनी अभिरक्षा को ही यानी अपनी हिरासत को ही चुनवती दी थी अहंकर ये था कि मुझे छूट नहीं चाहिए मुझे दूसरे को गलस साबित करना इसलिए मैंने कहा कि वो अहंकर चूर चूर हो गया है क्योंकि मानी न्यायले ने जो अभी मीडिया में प्राप्त सूचना उसके अनुसार यह बिंदुस्पष्ट का आए कोट क्लारिफाइज that the petition is for deciding the arrest is illegal क्योंकि उन्होंने तो सीधे यह कहा था कि arrest ही illegal है यानि वो जमानत मांगी नहीं रहे थे और इतनी बड़े अहंकार के साथ वो आगे बढ़ने का प्रयास कर रहे थे और इन सारे सवालों का जवाब देने के लिए कि बताईए कोट ने जो कहा वो सच है माहौल जो बनाया जारा वो सच है हमारे साथ खास मेहमान शामल हो गए है सबसे पहले आपको स्क्रीन पर मैं मुलाखात करवा देना चाहती हूँ अनुराग भदोरिया जो के हमारे साथ समाजवादी पार्टी के राश्य उप्रवक्ता जुड़ चुके है केके शर्वा साब अपसे कुछी देर में भारतीय जनता पार्टी के राश्य उप्रवक्ता जुड़ने वाले हैं हमारे साथ इस वक्त रभी जी आपको दिखाई दे रहे हैं जो के राश्य नितिक विशलेशक है और इन फाक्ट जब आम आत्मी बनी थी आम आत्मी पार्टी का गठन हुआ था वो गठन करने वाले फाउंडिंग मेंबर्स में से एक नाम आप रभी जी का ले सकते हैं हमारे साथ वरिश पत्रकार हर्श्वधन त्रिपार्टी जी भी जूट चुके आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है रभी जी शुरुवात आप से कर रही हूँ कोट क्या कह रहा है जो बाते कही जा रही है वो मजाक नहीं है आप जितना माहौल बना लीजिए कोट की टिपड़ी ये बताती है कि दाल में कुछ काला है इनफेक दाल पूरी काली है ने ने रुबिका जी नमस्कार पहली बात तो ये कि जो आज हाई कोट का जो भी ये दिनने है ओर्डर है ये आपके लिए हेडलाइन मैनेजमेंट के लिए बहुत अच्छा है क्योंकि जो बाते इसमें कही गई है वो सर जो भाजपा का एजेंडा है कम से कम उसको पूरी तरह से कंफर्म करती है जैसा मैं आपको इस जजमेंट के बारे में भी बता दू कि इस जजमेंट की मुझे तो कम से कम पूरी अपेक्षा थी कि इस तरह की बाते इसमें कही जाएगी और अर्विल केजरिवाल ने कोई बेल तो बांगी नहीं थी उन्होंने जो कहा था कि मेरा ये रिमांड इनलीगल है और उसके वक्ष में उन्होंने तयत्तमी रखे थे अब हम कोट का सम्मान करते हैं पर माननीए जजसाहिवा ने जो जो बाते उसमें लिखी है आपको कैसे पता था कि ये सारी बाते लिखी जाएगी और आपको कैसे कह सकते किस बिना पर कह सकते है हेडलाइन मैनेजमेंट के लिए तो ये ठीक है कोट ने हेडलाइन बनाने के लिए ये टिपड़ी की है मैं कोट पर कोई टिपड़ी नहीं कर रहा हूं रुबिका जी बेरा ये कहना है कि ये जो बाते कही गई है वो headline management के लिए ठीक है सर ये headline नहीं अच्छा वो अलग है अब एक बात मुझे बता मानिय जस्ताइबा ने कहा कि जो approval का कानून है वो 100 साल पुराना है बिल्कुल ठीक मगर 100 साल पहले electoral bonds नहीं थे 100 साल पहले electoral bond दे करके approval नहीं बनता था आज बनता है अब उजस्ताब तो उन्होंने ये बात तो नहीं मानी है उन्होंने का ये आप राजितिक काड़ों से कह रहे हैं बगर सच्चाई यही है कि शरचंद रेडियों चाहें सी अरविंदों चाहें मगुंटा रेडियों वो आज बाज़पा के मगुंटा रेडियों मिदवार है ये कि शर्वा जी भी अमारे साथ जुड़ार कर रहे है हाँ आप ये कह रहे हैं कि ये मोधी जी का प्रचार कर रहे हैं लेकिन कोड ने जो कहा है उससे आप क्यों बच रहे हैं कोड जो टिपणी करता है उससे तो आप इधर उदर नहीं कर सकते वो ना भावनाव से चलता है ना राजनीती से चलता है इसी बात का जिकराज किया है केके शर्वा जी आप अभी जुड़े नहीं थी उससे पहले रवी जी ने कहा कि ये जो असल ब्रश्टा चारी है वो तो आप लोगों के लिए कैम्पेइन कर रहे है कोड की टिपणी तो इनको पता थी क्या आने वाली है ये तो जूटों की पार्टी है रुबिका जी और आज तो विल्कुल इस्पस्थ हो गया कि ये घोटाले बाज और जूटों की पार्टी है और इनका तो इतिहास ही रहा है केजरी वाल का क्या इतिहास रहा है केजरी वाल का इतिहास ही रहा है कि मैं कभी पार्टी नहीं बनाऊंगा पार्टी बना लिया बच्चों की कसम खाके कहता हूँ किसी कभी कावेशियों से हाथ नहीं मिला हुआ उनके साथ समझवता कर लिया बंग्रा नहीं लूँगा सिकूर्टी नहीं लूँगा मैं और देखिए बड़े-बड़े सीसमहल बना ली यह हमेशा से निरंतर जनता को जूट बोलना और वही कामाज भी कर रहे हैं यही अभी क कि आरोपी दोसी सावित हो रहे हैं इसके बावजुद आप देखिए कोई में दिखता नहीं और उस पर भी इनके जो है प्रवत्ता बैट के उनेता बैट के जो है जूट बोलते हैं और इतनी बड़ी-बड़ी बात हैं ने क्या नहीं आज इस पस्ट किया सबसे बड़ी ब अब कुछ देर पहले सौरभ भार्दवाज में प्रेस कॉन्फरेंस की कहा एक पूटी-कौडी जो है वो अब तक हासल नहीं कर पाई है ना इडी ना सीबी आई हमारे साथ यहां अनुराग बदोरिया भी है केके शल्माजी पर तो इडी नहीं इस पस्टता की हुई है इड रभी जी कुछ यह ना चाने लिगों से पहले है रभी जी तीस से के में जबाब दीजें को अनुराग बदोरिया थीस से क्या कपोल कल्पित बाते कर रहे हैं यह कौन सी आप यहां पर अफवा उड़ा रहे हैं बैटके और यह कौन देगा पैसा प्रोट में आपकी धज्य प्रोट में अपर हो गया आप इसके अदर यह आप घर में बैट करके कितने भी बना लीजिये किसी और ने नहीं कहा है सुनिये पहले रवी जी मेरी बात सुनिये रवी जी मेरी बात सुनिये कोट ने क्या का मैं शब्दुशा पढ़के सुना रही हूं के अधियों के मुताबिक के ज्रीवाल इस घोटाले की साज़िश में शामिल है इडी के मुताबिक वो व्यक्तिय और अध स्योज़त दोनों के तोर पर शामिल है करेंगे तो पत्यों के मतलब क्या होता है अरे तो आपको क्यों बताएंगे वो तो खोट को बताएंगे ना सब्सक्राइब करेंगे यह लाइन की लिखने की जरूति आपको कहना है अरे जो इडी ने कहा वह कोट ने शब्दुशा उसमें लिख दिया अरे किसे लिख दिया कोट का कोई सुझबूज है के नहीं है कोट ने कोई भी उसको कुछ भी बोलेगा वो लिख देगा घजब करते हैं आप कल तक तो बड़े खुश हो रहे थे कि आप देखिए वो सिंग साब को जो है आजाद कर दिया गया है हमारी जीत हुए और आज कोट जब आपको सुना रहा है और यह साफ तोर पर कह रहा है क अनुराग भदोरिया जी की बारी है अनुराग जी देखे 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 सवाल तो तब उठता है जब एक अगर पत्रकार की रिपोर्ट के अनुसारा एक समाचार पेपर की रिपोर्ट के अनुसार देखा जाए तो पचीस नेता ऐसे हैं जिनको भारती जनता पार्टी अपोजिशन लीडर है जिनको भारती जनता पार्टी ने अपने साथ लिया और तेज पे केसों पे बिराम लग दिया तेज पचीस नेता थे ना जिनका न जानना चाहता हूं भष्टचार के खिलाप इतनी तेज आवाज भार्ति जनता पार्टी के ए तो न पचीस नेताओं में तेज नेता के केसिस में विराम लग गया यह भी तो जानने की जरूरत है आखिर ऐसा कौन सा फर्मूला भार्ते जनता पार्टी के पास है जो भार्ति यजनता पार्टी पहले चक्की पिसिंग कि बात करती है बात में फिर मंतरी बनाईंग पर आजाती है यह वी तो जानना चाती है जिनको आप कहते थे नहीं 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 जो सेनीक है हमारे उनकी विद्वाओं के मकान को हरपने का काम के यह आरोप तो लगाते थे उसके बाद आपने उनको आदर्स मंत्रियां एंपी बना दिया राजस्वा से यह कौन सा फर्मुला यह फर्मुला भी जनता जानना चाहती है जिस पर सुमें दू अधिकारी पर आप आरोप लगा रहे तो उसके बाद आपने उसको अपना लीडर ऑपोजीशन बना दिया यह जानना चाह करते जी शिवशना को आप आप कहते हैं महराश्ट में बिदासरों में कड़े होगे डिप्टी सीम इनके क्या क्या नहीं कहते थे शिवशना को एगर बाद दस नाव आपको बदोरियों की आरे आप ही का सवाल ले रहे हैं मैं समझ गई आपकर रस्ताचारी नेत्याओं को इनों ने अपने पाटी में शामिल कर दिया और उसके बाद उनके उपर जब रहे केसिस को रोग दिया समझ में आ गया लगा आहां के शामिए आपके आपको आपनी समझ में नहीं है कोई बचा नहीं हुँ सर्व की ना समझ बर रही हैं आपने कौन सा पूछ रही तो मैं पूछ रही हूं कौन सा फॉर्मूला है केके शर्मा जी जवाब दीजे ना देखे रुबिका जी यह जो है आज भदोरिया जी इस बात का जवाब तो दे नहीं पा रहे हैं कि जो न्याले ने आज ने दिया है जो न्याले का निर्णे में उस्पे इस पर जवाब पूछ रही हूं हाइक पर क्यों आपकी बोलती बन रहे हैं बताएं बहुता है पाटियां तोड़ते हैं आपका काम पाटी तोड़ना मुखमत्री बनाना और सरकार ने अपकी बोलती बन हो रही है क्यों नहीं बोल पा रहे हैं बोलिए हाई कोट में हाई कोट पर कोई बंद नहीं हो रही है देश देखिए हाई कोट की तिफपणी आई है पारगास चलता है लिखिये लिखिये या बोलिए हाई कोट की तिफपणी आई है सक्क तिफपणी किस पर आई है अर्वित के जिवाल पर आई है अरे सुन तो लीजे आप अरे आव आप चिला रही हैं सुनना नहीं चाहते हैं तो देश समय बाख कर रहे हैं नहीं देश समय बाख कर रहे हैं यह कुछ नहीं पर इसे इंको जस्टिस नहीं जाएगा कुछ नहीं बोलेंगे के कि नहीं एक मैं देखें रुपिका जी कहना चाहता हूं उसका भी जवाब देता हूं यही आज से चार मेना पहले यह थारा पार्टियां मिलके सुप्रीम कोड गई थी और यह सारे मामने लेके गए थे और एडी और सीवी आई को गलट ठहराने की को सुप्रीम कोड पूरे दिन भर सुनवाई किया सारे मामनों का चाठ है लोग लेके रहे थे सुप्रीम कोड पूरी तहां से खारिज करते हुए कहा कि इसमें एडी और सीवी आई को हम किसी कीमत में नहीं रोकेंगे उनकी कारवाई को और कोई गलती एडी और सीवी आई की है और आपको विशेसाधिकार नहीं मिलेगा कि आप इदी ब्रस्टाचार भी करें आपकी जाच नहीं तो यह तो मैं सुप्रीम कोड कोड कर रहा हूं लेकिन आज यह क्यों नहीं बोल पाएंगे इसका करण है क्योंकि यह सारे ब्रस्टाचारी राम लीला मायदान पे खड पहले और इसी केजिरी ब्रस्ट केजिवाल का बचाव करने के लिए ब्रस्टाचारियों के सदक्ष्रण में कड़े थे जब्रस्टाचारी जो आपके साथ आते ही वह बिल्कुल पीस वाली मुद्रा में चले जाते हैं को जवाब नहीं है उनके पास में जवाब नहीं है मैं जवाब मांग रहा हूँ इदर दर बाग रहे है इसलिए मैं कह रहा हूँ कुछ नहीं दरना है और यह मुद्पार की पार्टी जो है कि अधर करो नहीं है तो यह करके नहीं किस लिए हैं तो यह कह देना सब नहाले सोगा फिर क्योंगा इस नहीं करेंगी हम कुछ नहीं करेंगी है तो आप कुछ भी कह सकते हैं पूरा देश आज देख रहा है कि कोड की तरफ से क्या कहा गया है मैं बार बार उसे रिपीट नहीं करूंगी आप लोग पतली गली से निकल करने की कोशिश कर रहे हैं लेकिन वो आज नहीं हो पाएगा वह नहीं हो पाएगा आप मुझे बताइए हाई कोर्ट से जो बड़ा जटका लगा है उस बड़े जटके पर आप बोलने से क्यों पत्रा रहे हैं क्या काप रहे हैं आप हर्षवर्दंत्रिपाटी भी हमारे साथ बने हुआ है ये नौटंकी करने से कुछ नहीं होगा सर नौटंकी करने से आपको कुछ आपको जनता देख रहे हैं आप उस मोहाने पर खड़े हैं जहां पर हिश्वास जीता हैं मत कीजिए ये मजाख आपको बहुत नहींवा पर लगा है कि आप आरोप लगा और भाग जाओ हाई कोट ने जो टिपणी के सर यह महें चुपणी सोच के और कहकर मुझे आगे बढ़ जाना चाहिए यह किसी को भी प्रुपिका जी मुझे लगता है कि जो नियायले ने कहा उसी से मुझे शुरू करना चाहिए नियायले ने कहा ति राजनीती से नियाय नहीं होता है अदालतें नहीं चलती हैं कानून राजनीती से प्रभावित नहीं होता है अगर ये नियायले को कहना पड़ा है तो इसका सीधा सा मतलब है कि पिछले कुछ दिनों से विपक्षी पार्टियों ने जिस तरह से रामलीला मैदान में एक प्रष्टाचार के आरोपी के पक्ष में खड़े होकर और वहां से संदेश देने की कोशिश की कि दरसल जो भी नियायले ने कहा है नियायले की वर्डिंग से जो आपने भी पढ़के सुनाई शब्दशा वो कह रहे हैं कि भई जो कुछ हमारे पास प्रमाड है और जाहिर है एडी का ही प्रमाड होगा कोई हर्श्वर्धन त्रिपाठी या रवी श्रिवास्तो या अनुराग भदवरिया तो लेके जाएंगे नहीं एडी लेकर जाती है ज्यांच एजनसी का काम ही ही है उन प्रमाडों के आधार पर अर्विन केजरिवाल सीधे सीधे इसमें सनलिप्त पाए जा रहे हैं ये इतना बड़ा बयान है और इसको आम आदमी पार्टी के प्रवक्तार अभी श्रिवास्तो कह रहे हैं कि हेड्लाइ के आदेश को हेड्लाइन मैनेजमेंट बता रहे हैं और क्या नयायाले किसी हेड्लाइन मैनेजमेंट के लिए अपने फैसले सुनाता है मुझे लगता है कि चुकि आम तौर पर ऐसे निर्णे ओपर कोई कुछ बोलते नहीं है लेकिन अर्वीन जी तो लगाता है माफिया मा है हाई कोट हाई कोट के टुपड़ी हो है यह चैनल की हैडलाइन के लिए है अगर आपकी गाये तो सब बढ़िया और आपके खिलाफ कोई सुना दे तो आपको आपने सब की कोट्री बना दी है आपको लगता है कि आपके हिसाब से चले तो बढ़िया रभी जी और आपके हिसाब से ना चले हाई कोट की नहीं नहीं वो एजंडा आपका दिखाई दे रहा है रभी जी आपको एजंडा दिखाई दे रहा है क्या मतलब नॉइडा के चैनल है इसके माने क्या है सर हाई को काम करने वाली कंचारी दिख रही है आपको वो जो कह रही है कि एडी के तथ यह बताते हैं कि अर्विंद केड्रिवाल की सनलिप्तता है यह क्या है यह बताइए बड़े आराम से आपने यह तो कह लिया कि यह तो अरे हैडलाइन मैनेजमेंट किया है यह है अब जारी है ने और बताइए आप मुझे इस पर बताइए ना उससे बड़ी अदालत है बहुत अच्छी बात है लेकिन हाई कोड की तरफ से जो कहा गया है एडी के तथ बताते हैं के अर्विंद केड्रिवाल की इसमें सनलिप्तत है इसके क्या माने होते हैं जूट है यह बेबुनियाद बात है और राइड़ी के तथ गलत है नौइडा के चैनल गलत है गिरफतारी गलत है यह नहीं मिली गलत है यह विज़स्ट है हम ही सच्चे हैं हम ही सही है आपका यह विक्टिम कार्श है तक तक कब तक है आपने देश के चंता को बेवकूफ समझ रखाएं क्या इस देश में चुनाव के लेके यह ना सिर्फ देश में इस चुनाव पर आपकी बारत को सब्सक्राइब हो जाना है सब बरबाद है सब खराब है अर्वन केड्रीवाल जिन्दाबाद है जो खराब है वो उसे खराब कहा जाएगा अब जिनको जिन्दाबाद करना चाहिए अमेरिका कह रहा है आज यह उस्ट्रेलिया उनके गुंगान गाते रहे हैं यहां पर जय हिंग हो रहा है के के शर्मा जी कि देखे यह इनकी मानसिक्ता को रुपका जी समझना पूरेगा इनको भारत की नेले पर वरोसा नहीं है लेकिन अमेरिका का एक ब्यान पर भरोसा है इनको भारत के बड़े उच्छे नेले से और सुप्रीम कोर्ट के निर्णाई पर भरोसा नहीं है इनको एक विदेश का एक पेपर एक मैगजीन का रिपोर्टर ने दी कुछ लिग देगा तो उस पर इनको भरोसा है तो यह तो फिर सुनाइड है अब जो है देश की सबसे बड़ी पंचायत जंता के सामने भी खड़े हैं और कुछी में वह दोर्या की सवाल का जवाब आप नहीं दे पाए हैं ना अनुराग भदोरिया जो आपसे सवाल पूछ रहे हैं ये सवाल तो मैं अभी जी से पूछ लूगा अनुराग बदोरिया नो वहाल पूछ रहा है शर्मा जी उसका जवाब क्यों नहीं दे रहे हैं आनुराग भदोरिया कुछ पूछ रहे हैं आपसे ट्ं़ लाट की अरू अब थो अ मत्री बनिंग वाला था वोगे दे बात कहलैं मंत्री बनिंग पहले मंत्री पर देना चाहीत है दो अट्टिस को मैं आपको नहीं सुन पा रही हूं तो जनता फो तो भूली जाहिए आप शर्माजी रूप जाहिए अनुराग भधोरिया की बाद आप देदू, देखिए, मैं बार-बार इनसे पूछ रहा हूँ, बताइए कि आपका बाकादा, बाकादा अब तो नाम सहीद पेपर में आया है, आप बताइए जिनको आप कहते हैं, चक्की पीसिंग, चक्की पीसिंग, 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 करके आपने मंत्री कर रहे हैं तो अपने वापस वही काम कर रहे हैं तो नेताओं को आपक सब कैसे हो जा रहे हैं आप रिपी टेलिकास्ट रूप जाएगी ना मैं कह रही हूं उस सवाल का जवाब मैं ले ले देखिए करना पड़ेगा और उसका जवाब लेने के लिए मैं आपका भी पूरा साथ देती रहूंगे समझ के आप सवाल पूछते रहे हैं मैं आपका साथ के साथ हैं आपका आपका आज आप सत्ति के साथ हैं मुझे मालूम है सत्ति के साथ कभी कभी आप बोते हैं लेकिन आज हैं ऐसा है प्रतित हो रहा है सत्ति हाई कोट ने नहीं बोला आज बोला की नहीं बोला आफ मैं आपके अरे तो सर्व अरे हम न्याम पे कि यह दोड़ी है जनता को आपने का नियायले पर विश्वास है नियायले की तरफ से क्या पाजिया एडी के तत्त्यों के मुताबिक के जीवार इस घोटाले की साजिश में शामिल है न्यायले पर विश्वास है देश के सम्मिधान और न्यायले पर मुझे पूरा विश्वास है और आपके भी जाती है वो व्यक्तिगत और आज सयोज़त दोनों तोर पर शामिल थे तत्थियों के मुताबिक केज्रिवाल इस घोटाले की साज़िश में शामिल है अब पुरी कि दूसरा आएगा तो फिर आप क्या करेंगे अभी बोलिए आप क्यों नेर बोलिए अरे में कोट के साब है कोट का आज कोट के सम्मान कर रहा है कोट की तरफ से जो कहा जा रहा है वो माना जाएगा हम तो आप से कह रहा हूं रूबिका जी हम तो मान रहे हैं लेकिन बीजेपी क्यों नहीं मान रहे हैं पचीस नेताओं को शामिल किया जिन पर फश्टाचार कारोप लगा ती तिया वह पाथ साफ होगे बताए जवाब देना 25 नेता गिना रहे हैं लोग पर पता ही जिए जो है समाप्त किया यह बताए याभी जो है तो पर से चलेगा और जब इनके आजित पवार थे और भरस्थ थे और नहीं थे वोगी इस परस्ट करें आजे यह बताएं इस बात को मैं इसमें कह रहा है हूं पर प्रभू आप लगा रहे हैं जो है जुठा पर से अफ्तन क्रियक करना है तो आप पर से तन क्रियक करना है कि अम्राग मदोरिया ने यह माना कि केजरी वाग भस्ताचारी है ना ने कह रहा है लेको तो यह तक्रिकार भी अमारे साथ मौझूद है त्रपाथी जी आज की तारीक में सवाल ये होगा कि कोट ने जो बात कही है वो तो एडी के तफ्थो पर कही है रवी जी कह रहा है कि हमें तो एडी पर ही बरोसा नहीं है फिर वो मंगुंटा जी का जिक्र कर रहे हैं वो तमाम दूसरे अप्रूवर्स का जिक्र कर रहे हैं औ जिन्हों ने अपने बयान जो है वो बदल दिये या उस बयान में अर्विन केजरिवाल को इंक्लूब कर दिया और इसलिए अर्विन केजरिवाल सराकों के पीछे है तुपिका जी देखे पहली टिपड़ी मरे धुरी रह गई चूकि रवी जी बीच में पूत पड़े अब अब शेक मनु सिंग भी और देश के बड़े वकीलों से ज्यादा जानकार हो गए हैं इनको वकील बनाना चाहिए अर्विन केजरिवाल जी को सब को हटा कर इनको वकील बना देना चाहिए तो कि यही कुछ अब शायद बचा पाएं पार्टी को परिशाद होते हैं बीच में कोलते हैं रविश्वा तो इतनी अब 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 अधरता ठीक नहीं है एक बात मैं भी बोल दूँ बीच में देश की बात यह विक्तमंत्रियों कैमरा कहती है कि हम सारे ब्रश्टों को बिल्कुल सही कर रहे हैं बिल्कुल सही कर रहे हैं कि आप लोग डिरेल करने की कोशिश कर रहे हैं सुन जी रहे हैं सुकून से सुनिये ना आपने भी बड़े बड़े आरोप लगा है सुकून से सुना गया अब इसको सुन लीजे आप हर्श्वर्द रूविक्ता जी इसका सीधा सा मतलब हुआ और चुकि मैं जानता हूँ अनुवाग भदोरिया भी बहुत तयारी से आते हैं रविश्यास्तो भी अपने तहीं कितरा भी भष्टा चार कारोप लगा हो अरविन जी को बचाते हैं आज दोनों बचा नहीं पा रहे हैं इसका सीधा सा मतलब हुआ जो अरविन केजरीवाल जो उनकी पार्टी को संजय सिंग की जमानत से एक्स ऑक्सीजन मिली थी संजीवनी मिली थी मृत प्राय होती पार्टी को वो सारा कसारा खतम हो गया इस पार्टी के सारे प्रोपगेंडा की प्राणवायू निकल गई और आज जो नियायाले ने बताया है इसके बाद तो आम आदमी पार्टी के कारकरता जो बचारे केंडल लाइट और थाली ताल कर रहे तो उनमें अब वो साहस भी नहीं बचेगा जो लोग ये कह रहे थे अब उनको साफ दिखेगा कि इसके बाद दुर्गेश पार्टक और रागव चड़्डा तक ये जान जा सकती है जिस तरह से इनके पीए विभाव कुमार को बुलाये गया है और जिस तरह से एक क कडिया जुड़ती हुई दिख रही है उसमें आने वाले दिनों के लिए आम आद्मी पार्टी के लिए बहुत गंभीर संकत दिख रहा है और शायद यही वजा है कि आम आद्मी पार्टी का पूरा अभियान अब जेल में जो केजरीवाल है उसको वोट से जवाब दो करें पूरी पार्टी जेल में जाने को है यह आशंग का जताही जा रही हर्शवर्दंत्रपार्टी की तरफ से अनुराग जी 20 सेकेंड देखे हर्शवर्दन जी पत्रकार की जिम्मेदारी होती है ठीक है वो हाई कोट की बात बता रहे है अच्छी बात है लेकिन आथ हम बार- सिर्थ दो लाइने जिनके उपर भश्टा चार के मामले थे वो भारती जनता पार्टी में आगये मेरी नजर में आज भी भ्रष्टाचारी है नमबर एक नमबर दो ये प्रफुल पटेल के मामले में मामला दरजी ही सर्वोच चिने आले के हस्तक्षेप से हुआ था सर्वोच चिने आले को रिपोर्ट खाईज करनी चाहिए और नए सीरे से ज्यादा मजबूती से जाच करानी चाहिए जो भी ब्रष्टाचारी चाहिए उनको किसी भी गीमत पर सलाखों के पीछे होना चाहिए दीजे इजाज़त कल होगी आपसे मुलाकात लेकिन आट बजे देश नहीं जुकने देंगे मैं आपके सामने हो जाओंगी हाजर आप देखते रहिए न्यूज एटी निल्ड़ चलेंज करते हुए हाई कोट में याचिका लगाई थी और इस याचिका में अर्विन केजिवाल की गिरफतारी को अवैर बताया गया था हाई कोट ने जैसे ही केजरिवाल की आचिका को खारिश किया उसके बाद ये साफ हो गया कि आप कम से कम 15 अपरेल तर केजरिवाल को तिहार में ही रहना पड़ेगा हराकि सूत्रों के मतावर केजरिवाल इस हाई कोट के फैसले को कल ही सुपरीन कोट पर चुनौती दे सकते हैं लेकिन हाई कोट के जटके के बाद बीजे पीने केजरिवाल पर निशाना साधा है सुनिए माननी ये उच्छे नियायले ने श्री केजरिवाल के संदर्ब में जो निर्णे दिया है उससे तथ्यों के कठोर धरातल पर आम आदमी पार्टी का अहंकार चकना चूर हो गया है स्वगोशित कटर इमानदार का किरदार धारदार तथ्यों के साथ पूरी तरह तार तार हो गया है इस हमाननी बात नहीं है देखे जिस प्रकार से उन्होंने जमानत के लिए नहीं ये बात हम ऐसे नहीं कह रहे है उन्होंने तो सीधे सीधे अपनी अभिरक्षा को ही यानि अपनी हिरासत को ही चुनावती दी थी अहंकार ये था कि मुझे छूट नहीं चाहिए मुझे दूसरे को गलस साबित करना इसलिए मैंने कहा कि वो अहंकार चूर चूर हो गया है क्योंकि मानी न्यायले ने जो अभी मीडिया में प्राप्त सूचना उसके अनुसार यह बिंदुसपष्ट का आए कोर्ट क्लारिफाइज देट देट पेटीशन इस फूर डिसाइडिंग अरेस्ट इस इलिगल क्योंकि उन्होंने तो सीधे यह कहा था कि अरेस्ट ही इलिगल है यानि वो जमानत मांगी नहीं रहे थे और इतनी बड़े अहंकार के साथ वो आगे बढ़ने का प्रयास कर रहे थे और इन सारे सवालों का जवाब देने के लिए कि बताईए कोट ने जो कहा वो सच है माहौल जो बनाया जा रहा वो सच है हमारे साथ खास महमान शामल हो गए है सबसे पहले आपको स्क्रिन पर मैं मुलाकात करवा देना चाहती हूँ अनुराक भदोरिया जो के हमारे साथ समाजवादी पार्टी के राश्य उप्रवक्ता जुड़ चुके है केके शर्मा साथ अपसे कुछी देर में भारतिया जनता पार्टी के राश्य उप्रवक्ता जुड़ने वाले हैं हमारे साथ इस वक्त रभी जी आपको दिखाई दे रहा हैं जो के राजनितिक विशलेशक है और इनफाक जब आम आत्मी बनी थी आम आत्मी पार्टी का गठन हुआ था वो गठन करने वाले फाउंडिंग मेंबर्स में से एक नाम आप रभी जी का ले सकते हैं हमारे साथ वर कुछ काला है इनफेक्ट डाल पूरी काली है ने रुबिका जी नमस्कार पहली बात तो यह कि जो आज हाई कोर्ट का जो भी यह निरिने है और है यह आपके लिए हैडलाइन मैनेजमेंट के लिए बहुत अच्छा है क्योंकि जो बाते इसमें कहीं गई है वह सर जो मैनेजमेंट की मुझे तो कम से कम पूरी अपेक्षा थी कि इस तरह की बाते इसमें कहीं जाएगी और अर्विल केजरिवाल ने कोई बेल तो बांगी नहीं थी उन्होंने जो कहा था कि मेरा यह रिमांड इनलीगल है और उसके पक्ष में उन्होंने तैत्तमी रखे थे कोट ने हेड्लाइन बनाने के लिए यह टिपड़ी की है मैं कोट पर कोई टिपड़ी नहीं कर रहा हूं रूबिका जी यह जो बाते कहीं गई है वह हेड्लाइन मैनेजमेंट के लिए ठीक है अब एक बात मुझे बढ़ा ने कहा कि जो अप्रूर का कानून है वह सो साल पहले पो इलेक्टरल बांड दे करके अप्रूर नहीं बनता था आज बनता है अब उन्होंने यह बात तो नहीं मानी है उन्होंने का यह आप राजितिक कार्डों से कह रहे हैं वह सच्चाई यह है कि शरचंद रेडियों चाहें सी अर्विंद हो चाहें मगुंटा रेडि जो टिपणी करता है उससे तो आप इधर उदर नहीं कर सकते वह ना भावनाव से चलता है राजनीती से चलता है इसी बात का जिक्राज किया है केके शर्वा जी आप अभी जुड़े नहीं थी उससे पहले रवी जी ने कहा कि यह जो असल ब्रश्टा चारिए वो तो आप लोगो के लिए क्यामपेइन कर रहे हैं घोट की टिपणी तो इनको पता थी क्या आने वाली है तो अब देखें ये तो जूटों की पार्टी है रूभिका जी और आज तो बिल्कुल इसपस्थ हो गया कि ये घोटाले बाज जूटों की पार्टी है और इनका तो इतिहास ह ही रहा है केजरी वाल का क्या इतिहास रहा है केजरी वाल का इतिहास ही रहा है कि मैं कभी पार्टी नहीं बनाऊंगा पार्टी बना लिया बच्चों की कसम खाके कहता हूं किसी कभी कावरेसियों से हाथ नहीं मिला हुआ उनके साथ संजोता कर लिया बंगला नहीं और वही काम आज भी कर रहे हैं यही अभी कहते थे कि न्याले का और किसी पर आरोप लग जाए तो इस्थिपा देना चाहिए यहां न्याले जो है प्राइमा फेशी एक कह रही है कि आपकी गिरिपतारी सही है आप एक तरह के आरोपी दोसी सावित हो रहे हैं इसके बाजुद आप देखी कोई नेतिकता नहीं और उस पर भी इनके प्रावत्ता बैट के और नेता बैट के जो है जूट बोलते हैं और इत्ती बड़ी-बड़ी बाते कहें न्याले ने क्या नहीं आज इस पस्ट किया सब सब्सक्राइब कहा कि गुवाज के चुनाओं में मनी ट्रेल दिख रहा है लेकिन वह अब इस पस्तता से कहा अभी कुछ देर पहले सौरभ भार्द्वाज में प्रेस कॉन्फरेंस की कहा एक गुटी-कौडी जो है वह आप तक हासल नहीं कर पाई है ना इडी ना सी बी क्योंकि वह पैसा जो है खर्च कर दिया गया है चुनाओं में और उस गवाह ने उहां पर जाकर कोट में बयान दिया है तो यह कौन सी आप यह आपर अपवा उडा रहे हैं कर देगिया पैसा सब्सक्राइब करें तो आप घर में बैट करके कितने भी बना लीजिए सब्सक्राइब करें तक्यों के मुताबिक केज्रिवाल इस गोटाले की साज़िश में शामिल है सब्सक्राइब का मतलब क्या होता है अरे तो आपको क्यों बताएंगे वो तो खोट को बताएंगे ना सब्सक्राइब के मुताबिक केज्रिवाल इस गोटाले की साज़िश में शामिल है यह लाइन की लिखने की जरूति आपको सब्सक्राइब करते हैं कल तक तो बड़े खुश हो रहे थे कि आप देखिए जहां वह सिंग्स आपको जो है आज जीत हुए और आज को जब आपको सुना रहा है और यह साफ तोर पर कहना है कि एडी के तत्यों के मुताबिक केज्रिवाल इस गोटाले की साज़िश में अपर यह कोट ने लिख दिया अनुराग बदोरिया जी अब भी यहीं मांते हैं ओके रवी जी रुख जाईए अब अब यह चोटा मोटा शोटा मोटा जोटा अनुराग बदोरिया जज्मेंट नहीं होता और वेशन कोई अब अनुराग भधोरियाजी की बारी है देखे देखे सवाल तो तब उठता है जब एक अगर पत्रकार की रिपोर्ट के अनुसार एक समाचार पेपर की रिपोर्ट के अनुसार देखा जाए तो 25 नियता ऐसे हैं जिनको भारती जनता पार्टी opposition leader है जिनको भारती जनता party ने अपने साथ लिया और तेज पर केसों पर हिराम लग गया, तेज 25 नेता थे न करना की ज़रूट है अखिर ऐसा कौन सा फर्मूला भारती जन्ता पार्टी के पास है जो भारती जन्ता पार्टी पहले चक्की पिसिंग